इस टेक्नोलोजी के युग ने हमारे तैनिक जीवन के लगभग सारे काम बहुत ही आसान बना दिये हैं चाहे काम बड़ा हो या फिर छोटा हर काम के लिए कुछ न कुछ scientific devices मिल ही जाती है गणीद के फिल्ड में एक ऐसी ही device है calculator हम सभी calculator के उप्योग से बहुत अच्छे से परिचित हैं और आज हमें छोटे से छोटे हिसाब के लिए भी calculator की याद आती है calculator के उप्योग को देखते हुए आज computer और mobile में भी इसकी सुविधा दी जाने लगी है तो फिर tally प्राइम इस मामले में पीछे कैसे रह सकता है tally ने भी हमें calculator की सुविधा दी है ताकि अगर हमें calculator की आवश्यक्ता पड़े तो अलग से किसी calculator का उप्योग ना करते हुए हम tally पर दिये हुए calculator का उप्योग कर सकते है tally का जो calculator है उसके मदद से हम जोड़, घटाव, गुणा, भाग यानि addition, subtraction, multiplication, division इत्यादी calculation तो करी सकते हैं इसके अलावा भी इसमें हमें बहुत सारे features मिलते हैं जिनके बारे में हम आज इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं तो चलिए, tally प्राइम में दिये हुए calculator के use को समझ लेते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं आगे समझने के लिए पहले हम payment voucher open कर लेते हैं ध्यान रखें, tally में आप कहीं भी काम कर रहे हों जैसे balance sheet पर हों, या किसी party का laser देख रहे हों, या GST report पर हों सभी जगह पर आप calculator का उप्योग कर सकते हैं अब tally में calculator open करने के लिए हम control के साथ N की press करेंगे ये देखें नीचे calculator open हो गया है अब इसमें जो भी calculation करना हो, वो आप कर सकते हैं जैसे हमारे office में तीन electricity bills आते हैं इस महिने एक bill 2,946 रुपीज का है दूसरा 1,687 रुपीज का है और तीसरा 1,100 रुपीज का है अब हम ये देखना चाहते हैं कि तीनों को मिला कर total कितना bill आया है तो यहां हम keyboard की सहता से पहले bill का amount टाइप करेंगे अब plus का निशान टाइप करेंगे फिर दूसरे bill का amount टाइप करेंगे फिर से plus का निशान टाइप करेंगे और अब तीसरे बिल का amount type करके enter press कर देंगे ये देखिए तीनों का total आ गया है कहने का मतलब ये है कि calculator की तरह ही हम keyboard की सहायता से इस calculator का उप्योग कर सकते हैं अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जोडने के लिए plus का निशान लगाएं घटानी के लिए minus का गुणा करने के लिए star का निशान और भाग देने के लिए slash का निशान लगाएं और आखिर में result के लिए enter press कर दें अमाली जीए हम इन तीनों बिल्स का amount इकठा ही voucher में डालने वाले हैं तो हमें voucher पर जाना होगा पर देखिए जब हम calculator पर काम करते हैं तो केवल calculator active रहता है और tally inactive हो जाता है यहाँ पर आप देख सकते हैं tally अभी inactive है तो इसका color जो है black and white जैसा हो गया है अब voucher पर जाने के लिए पहले हमें tally को active करना होगा उसके दो तरीके हैं पहला तो यह कि tally को active करने के लिए voucher में कहीं पर भी mouse से click कर दें यह देखिए हमने click किया और tally active हो गया है पर अब calculator inactive हो गया है पर हम असानी से calculate किया हुआ amount देख कर voucher बना सकते हैं अब यदि वापस आपको calculator पर कुछ काम करना हो तो उसे active करने के लिए उस पर mouse से click करना होगा दूसरा तरीका समझने के लिए हम फिर से voucher को activate कर रहे हैं अब चूंकि हमने voucher activate कर लिया है इसलिए calculator active नहीं है अब यदि आप बिना mouse की मदद से इसे चालू करना चाहते हैं तो उसके लिए control और N keys को press करें ये देखिए calculator चलू हो गया है अब यदि आप कोई नई calculation करना चाहते हैं तो कर सकते हैं परमान लिए जी हम पहले ही वाले amount में 11 रुपे और जोडना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें backspace key से पहले वाले amount पर जाना होगा और फिर and key press करेंगे और अब plus का निशान लगा कर वो amount type करेंगे जो हम इसमें जोडना चाहते हैं और फिर enter press कर देंगे ये देखिए result आ गया है अब हम बिना mouse की साहता से tally में जाना चाहते हैं यानि tally को activate करना चाहते हैं तो एक बार skip की press करें ये देखिए tally active हो गया है यहाँ पर हम debit में electricity expenses का ledger select करेंगे यहाँ तीनों बिजली के बिल का इकठा amount पाँच हजार 733 रुपे type कर देंगे credit में cash select करेंगे यहाँ narration type कर देंगे अब इस voucher को accept कर लेंगे अब इस calculator को बंद करने के लिए या तो आप यहाँ दिखाई पड़ रहे cross के निशान पर क्लिक करें या फिर दो बार control के साथ and press करें यह देखिए calculator बंद हो गया है चलिए अब हम आपको calculator के कुछ खास features बता देते हैं पहले feature को हमें कुदारन की मदद से समझने की कोशिश करते हैं माल लेजिए हमारे office का एक महीने का किराया 16,750 रुपए है और हमें चार महीने का rent एक साथ देना है तो हम payment voucher में entry करते हुए ही total rent की calculation कर लेंगे उसके लिए पहले हम debit में rent paid सेलेक करेंगे अब amount वाली box में जाकर alter और c keys को press करेंगे यह देखिए calculator open हो गया है अब चार महीने का rent calculate करने के लिए एक महीने का rent type करेंगे फिर multiplication के लिए star का sign यहाँ पर type करेंगे 4 type करेंगे और enter press कर देंगे यह देखिए चार महीने का rent calculate हो गया है और वो अपने आप debit वाले कॉलम में भी आ गया है तो इस उदारन के माधिम से हमने यह देखा कि यदि हमारा cursor amount वाले box में है और हम alter के साथ c press करके calculator open करते हैं तो calculation करने पर हमारा जो भी result आता है वो अपने आप amount वाले box में आ जाता है अब अन्य feature समझने के लिए control के साथ N key को press करेंगे टाली के इस calculator को हम assistant की तरह भी उप्योग कर सकते हैं इसमें हम किसी भी ledger, group, stock item, stock group, closing stock, stock value, receivable, payable इत्यादी जान सकते हैं जैसे हमें cash का balance जानना है तो हम cash type करेंगे और enterprise कर देंगे यह देखिए cash का closing balance आ गया है इसी तरह यदि हम किसी customer का balance देखना चाहते हैं कि उससे हमें कितनी रुपे लेना बाकी है तो उसका नाम type करेंगे जैसे हमने type किया अशोक traders और enterprise किया तो यह देखिए अशोक traders का closing balance आ गया है अब यदि हम अपने bank account का balance चेक करना चाहते हैं तो bank का नाम type करेंगे और enterprise करेंगे यह देखिए bank का closing balance आ गया है इसी तरह अगर हमें यह जानना है कि अभी हमारे पास stock में कोई item कितनी quantity में है जैसे कि हम जानना चाहते हैं कि इस company में हमारे पास कितने printer है तो यहाँ पर हम type करेंगे printer और enterprise कर देंगे यह देखिए result आ गया है कि अभी हमारे पास 34 printer stock में है एक महत्पुन बाध्यान रखें आप जो भी नाम यहाँ type करें वही नाम आपकी company में होना चाहिए यानि उसकी spelling में कोई mistake नहीं होनी चाहिए यदि आप गलत spelling type करेंगे तो result नहीं आएगा जैसे हमने monitor की गलत spelling type कर दी और enterprise किया तो देखिए एक message आ रहा है could not understand word monitor इसका मतलब है कि tally के calculator को ये वाला शब्द समझ नहीं आया है हम वापस monitor की सही spelling type करके enterprise करेंगे ये देखिए अब result आ गया है मान लिजी अब हम ये देखना चाहते हैं कि अभी हमारे पास जो cool stock है उसकी value क्या है तो हमने यहाँ type किया stock value और enterprise किया ये देखिए total stock की value आ रही है आएए अब हम इसे stock summary से check कर लेते हैं ये देखिए दोनों जगए एक ही amount आ रहा है मतलब calculator जो result दे रहा है वो सही है तो इस प्रकार हमने समझा कि हमें किसी का closing balance चेक करना है तो tally में अलग-अलग report open करने की आवश्यक्ता नहीं है बस calculator में हमें उनका नाम type करना है और enterprise करना है इतने में ही result हमारे सामने आ जाएगा अब हम आपको बताते हैं कि इस calculator में अभी हमने जो भी calculation की है यदि उन्हें delete करना चाहें तो उसका कोई option नहीं है फिर भी यदि आप इन्हें हटाना चाहते हैं तो इसका एक ही तरीका है कि आप tally को बंद करके फिर से चालू कर लें यानी restart कर लें ऐसा करते ही यहाँ पर दिखाई पड़ रही सारी calculations हट जाएंगी आखिर में आपको एक बात और बता दें कि इस calculator का उपियोग आप tally के licensed version और educational version दोनों में कर सकते हैं बैंक reconciliation statement यानी बैंक समाधान विवरण जिसे हम short में BRS भी कहते हैं अकाउंटिंग का एक बहुत ही महत्पुन हिस्सा है इसके बगेर हम अपने bank account की सही स्थिती नहीं जान सकते आज के समय में अधिकतर लेंदेन यानी transactions बैंक के माध्यम से किये जाते हैं इन transactions को record करने के लिए व्यापारी अपने यहां यानी अपनी books में bank का खाता खुलता है और bank से संबंधित सभी transactions की entry उसी खाते में करता है इसी तरह bank भी अपने यहां पर ग्राहक का खाता खुलता है और उस खाते में ग्राहक से संबंधित सारे transactions record करता है bank ग्राहकों को एक निश्यत अवधी के बाद इन transactions के विवरंड की एक copy statement के रूप में देता है और यह निश्यत अवधी prior एक महिने की होती है ताकि ग्राहक अपने transactions की जाज कर सके और इसी statement को हम bank statement कहते हैं यदि bank में हमारा saving account है तो bank हमें bank statement की जगह पर past book प्रदान करता है जिसमें हमें अपनी जरूरत के अनुसार समय समय पर bank से entries करवानी पड़ती है हमारी books में bank के खाते का balance और bank द्वारा दिये गए bank statement का balance हमेशा मिलना चाहिए क्योंकि दोनों में entry करने का अधार एक ही transaction होता है पर practically ऐसा नहीं होता है prior bank statement का balance और हमारे आंके bank खाते का balance समान नहीं होता यानि दोनों के balance में अंतर पाया जाता है हलांकि दोनों ही books में यानि हमारी books में और bank की books में balance अपनी अपनी जग़़ पर सही होते है पर फिर भी ये अंतर आ जाता है और इसी अंतर को दूर करने के लिए एक statement बनाया जाता है जिसे bank reconciliation statement कहते है और इस statement को बनाने की process को bank reconciliation कहते है यहाँ पर हम आपको बता दें कि Tally ने bank reconciliation करने के दो options दिये है पहला है manual bank reconciliation और दूसरा auto bank reconciliation इस वीडियो में हम आपको manual bank reconciliation के बारे में बता रहे हैं क्योंकि यदि आपको इसका basic knowledge नहीं होगा तो आप auto bank reconciliation भी नहीं कर पाएंगे चलिए अब हम बात करते हैं bank reconciliation के फाइदों के बारे में इसका सबसे पहला फाइदा है गलतियों का पता चलना हमारे याँ bank संबंधे transaction की entry करने में यदि कोई गलती हुई हो तो bank reconciliation करने से उसका पता चल जाता है जिससे कि हम उन्हें ठीक कर सकते हैं जैसे मान लीजिए हमने bank में किसी customer द्वारा दिया गया 10,000 रुपए का चेक जमा किया पर गलती से हमारे यहाँ books में हमने उसकी entry 1000 रुपए की कर दी तो bank reconciliation करते समय हमें इस तरह की गलतियों का पता चल जाता है और हम उन्हें ठीक कर लेते हैं दूसरा फाइदा है fraud यानि धोखा दड़ी की जानकारी मिलना अगर कभी हमारे cashier या accountant द्वारा कोई fraud किया जाता है तो उसकी जानकारी भी हमें bank reconciliation करते समय मिल जाती है तीसरा फाइदा है हमारे हिसाब में लेखा यानि accounting करने का आधार बैंक द्वारा कई entries हमारे खाते में कर दी जाती हैं ब्याज की entry, check book charges, check return charges, इत्यादी की entry पर इनकी सूचना हमें समय पर नहीं मिल पाती है पर जब हमें bank से statement प्राप्त होता है और हम bank reconciliation करते हैं तो ऐसी entries की जानकारी हमें मिल जाती है और ये entries हम अपनी books में भी कर लेते हैं जिससे हमारी books में जो bank का खाता है वो भी bank का सही balance बताए चौधा फाइदा है bank द्वारा की गई गलत entry की जानकारी मिलना कभी-कभी ऐसा भी होता है कि bank द्वारा हमारे account में गलत entries कर दी जाती हैं जब हम bank reconciliation करते हैं तो हमें पता चलता है कि bank statement में bank द्वारा कौन सी entries गलत कर दी गई हैं जिनने की हम bank में जाकर के फिर ठीक करवा सकते हैं ये तो हमने जाना कि bank reconciliation करने के क्या फाइदे होते हैं अब हम ये देखते हैं कि bank reconciliation कैसे करते हैं आप इस topic को अच्छे से समझ पाएं उसके लिए हमने bank reconciliation के नाम से tally में पहले से ही एक company बना ली है साथ ही इसमें सभी ज़रूरी lasers बना कर उसमें कुछ transactions भी record कर दिये हैं अब व्यवसाई को सुचारू रूप से चलाने के लिए हमने दो banks में current accounts open किये हुए हैं जिसमें मुख्य रूप से हम अपने अधिकतर लेंदेन state bank of India के द्वारा करते हैं तो आईए पहले हम state bank of India की ledger report open कर लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने अप्रेल माह की SBI की ledger report open हो गई है हम इसी period के statement को reconcile करना चाहते हैं इसलिए आगे बढ़ रहे हैं आपको जिस period का reconciliation करना हो आप F2 की को press करके period change कर सकते हैं यह देखे इस period में हमने SBI के through जितने भी transactions किये हैं वो सभी यहाँ पर दिखाई पढ़ रहे हैं आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर हम F12 press करके कुछ configuration कर लेते हैं यहाँ running balance को हम yes कर रहे हैं यह देखे सबसे उपर opening balance में कोई amount नहीं है क्योंकि हमने bank में नया खाता 1 April को ही open किया है यहाँ नीचे दिखाई दे रहा है कि April महा में हमने कुल कितना amount अपने यहाँ bank खाते में debit किया है और कुल कितना amount bank खाते में credit किया है और अब हमारे bank खाते में कितना closing balance है अब bank ने हमको जो April महा का bank statement दिया है उसे भी देख लेते हैं यह देखिए bank ने उनके यहाँ हमारे खाते में जो भी transactions record किये हैं वो सब भी इसमें दिखाई पड़ रहे हैं यहाँ पर हम आपको बता दें कि यह ज़रूरी नहीं है कि सभी बैंकों के bank statement में इसी तरह की narration हो अलग-अलग banks की narration अलग-अलग हो सकती हैं अब हमें इन दोनों को मिलाना है यानि अपने इस bank के ledger को इस bank statement से मिलाना है यानि reconcile करना है इसके लिए हमें tally में bank reconciliation screen पर जाना होगा bank reconciliation screen पर जाने के तीन तरीके हैं पहला यदि हमने bank का ledger open किया हुआ है तो यहाँ reconcile पर क्लिक करें या फिर इसके लिए shortcut है alter के साथ R key को प्रेस करें यह देखिए bank reconciliation screen आ गई है दूसरा तरीका है यदि आप tally में कहीं भी कोई काम कर रहे हैं तो इसके लिए alter के साथ G press करें और type करें bank reconciliation और फिर enter press कर दें अब यहाँ से आप bank select कर सकते हैं तीसरा तरीका है यदि आप gateway of tally पर है तो utilities heading के अंतरगत दिखाई दे रहे banking के लिए N प्रेस करें अब bank reconciliation के लिए B प्रेस करें अब यहाँ से bank select कर लें यह देखें अभी हम bank reconciliation screen पर हैं और यह screen हमारे ledger की तरह ही दिखाई देती है पर इसमें कुछ और details भी आ गई हैं जैसे transaction type, instrument number, instrument date, bank date, इत्यादी अब आगे बढ़ने से पहले हम इस bank reconciliation से bank statement की कुछ entries को मिलाते हुए एक महत्पुन बात समझा देते हैं कि हमारे यहाँ bank leisure में जो entries होती है वही entries bank statement में ठीक उसके विपरीत होती है यानि जो amount हमारे यहाँ debit होता है वो bank में credit होगा और जो हमारे यहाँ credit है वो bank में debit होगा आएए देखते हैं कैसे हमने bank में 3,4,000 रुपए नकट deposit किये थे जिसे हमने अपने यहाँ bank के खाते में debit किया है आएए अब हम इसको bank statement में देख लेते हैं यह देखे हमने जो रुपया bank में deposit किया है वो statement के credit side में आ रहा है दूसरा हमें customer B से 10,000 रुपए का एक check प्राप्त हुआ है जिसका number है 874521 इसको हमने अपने यहाँ bank खाते में debit किया है और यह देखिए यही check number 874521 जो की 10,000 रुपए का था bank statement में credit हुआ है इसी तरह हमने अपने supplier A को 25,000 रुपए का payment check से किया जिसका check number 121112 है इसको हमने अपने यहाँ bank खाते में credit किया है जबकि bank statement में 25,000 रुपए का यही check जिसका number 121112 है debit हुआ है तो इस तरह से हमने यह समझा कि हमारे यहाँ bank leisure में जो entries होती है वही entries bank statement में ठीक उसके विपरीथ होती है आईए अब सबसे पहले समझते हैं कि bank reconciliation की process क्या है इसमें हमें bank reconciliation screen के साथ bank statement को रखना होगा और फिर इनमें जो entries हैं उन्हें एक दूसरे से match करना होगा यानि उनका मिलान करना होगा अब जो entries match हो जाएंगी उन्हें छोड़कर बाकी के जो entries हैं जो match नहीं होंगी उनमें ये समझना होगा कि वो entries match क्यों नहीं हो रही है कोशिश करने पर कुछ और entries match हो जाएंगी और हो सकता है कि कुछ entries ऐसी भी रह जाएं जो की match नहीं होगा पस उन्हें के आधार पर हमारा BRS तयार होगा इस reconciliation के काम को हम दो तरीकों से कर सकते हैं इस वीडियो में हम आपको पहला तरीका बता रहे हैं इसमें हम bank reconciliation screen के debit और credit दोनों और के transactions को bank statement से match करते हुए reconciliation का काम करेंगे और दूसरा जो तरीका है वो हम आपको आगे की वीडियो में बताएंगे चलिए शुरू करते हैं reconciliation का काम यह देखिए हमने एक अप्रेल को तीन लाग चार हजार रुपए bank में नकट जमा किये थे जो कि हमारे यहां debit में दिखाई दे रहे हैं इसे हम bank statement में देख लेते हैं, ये देखिए, bank में 1 अप्रेल को 3,4,000 रुपए हमने जमा किये, जो की bank ने अपने यहाँ पर credit किये हैं, इसका मतलब ये कि bank reconciliation और bank statement दोनों में ये entry match हो रही है, अब हम फिर से आ जाते हैं bank reconciliation screen पर, यहाँ instrument date के पास में हमें bank date का option दिखाई दे रहा है, हम bank statement में इस entry की date जो की 1 अप्रेल है, वो यहाँ पर type कर देंगे, पर date type करने से पहले हम आपको बता दें कि bank reconciliation screen में आप नीचे ये जो options देख रहे हैं, वो क्या हैं, ये देखिए, ये हमारा bank का ledger है, इसमें आप जो closing balance देख रहे हैं, वो यहाँ पर balance as per company books के नाम से दिखाई दे रहा है, amounts not reflected in bank के नाम से जो debit और credit amount दिखाई पड़ रहा है, वो इन सभी vouchers की debit और credit का total amount है, जिनके bank date अभी हमने नहीं डाली है, जैसे जैसे bank statement को देख कर हम bank reconciliation screen पर bank date डालते जाएंगे, यानि कि transactions को match करके reconcile करते जाएंगे, amount not reflected in bank heading के अंदर जो amount है, वो अपने आप कम होता जाएगा, इसके नीचे आप balance as per bank लिखा देख रहे हैं, इसका मतलब है कि bank के अनुसार हमारे खाते में अभी इतना balance है, पर यदि हम bank statement का balance और ये balance देखें, तो ये दोनों अलग अलगा रहे हैं, जबकि नाम के हिसाब से दोनों ये कि होना चाहिए, तो यहाँ पर हम आपको बता दें कि जैसे जैसे bank statement से bank reconciliation के transactions मैच करके हम bank date डालते जाएंगे, उतना amount balance as per bank में भी कम या ज्यादा होता जाएगा, और आखिर में ये balance bank statement के balance से मैच हो जाएगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, और यहाँ bank date में एक अप्रेल टाइप करके enterprise करेंगे, ये देखिए 2022 अपने आप आगया है, और यहाँ भी amounts में आप देख सकते हैं changes आ गये हैं, अब हम वापस bank statement पर चलते हैं और अभी हमने जो entry bank reconciliation से मैच कर ली है, यहाँ पर उसकी पहँचान के लिए एक निशान लगा देते हैं, अब अगली entry देखते हैं, इसमें हमने supplier A को 20,000 रुपे का जो चेक दिया था, जिसका नमबर 121,000 था, उसकी payment entry हमने अपने यहाँ bank account में एक अपरेल को credit में की है, अब इसे bank statement में देख लेते हैं, यह देखिए, हमारे द्वारा दिया गया 20,000 रुपे का चेक, जिसका नमबर 121,000 था, बैंक में 3 अपरेल को पास हुआ है, जो कि bank statement में debit में दिखाई पड़ रहा है, तो अब हम bank reconciliation पर चलते हैं, और अब यहाँ पर bank date डाल देंगे, यह देखिए, यहाँ bank statement में भी यह entry match हो गई है, इसकी पहचान के लिए एक निशान लगा देते हैं, इसी तरह हम सावधानी से पूरी details जैसे particulars, transaction type, instrument number, instrument date और amount इत्यादी सभी को ध्यान में रखते हुए, bank reconciliation के साथ, bank statement की जितनी भी entries match हो सकती है, वो match कर लेंगे, यह देखिए, हमने जो जो entries match हो सकती थी, उन्हें match कर लिया है, अब bank reconciliation screen पर और bank statement दोनों में ही कुछ ऐसी entries बची हैं, जो एक दूसरे से match नहीं हुई है, इस पार्ट में हम उन entries पर काम कर रहे हैं, जो हमारे यहां के bank account में हैं, पर bank statement में नहीं है, और अगली वीडियो में हम उन entries पर काम करेंगे, जो bank statement में तो हैं, पर हमारे यहां bank account में नहीं है, तो चलिए, आगे बढ़ते हैं और bank reconciliation screen में, जिन entries के आगे bank date नहीं डली है, यानि जो match नहीं हुई है, उनके बारे में समझ लेते हैं, यह देखिए, 30 अपरेल को हमने supplier C को 20,000 रुपए का check दिया, जिसका नमबर 121116 है, इसके अलवा 30 अपरेल को हमें customer E से 12,000 रुपए का एक payment चेक से प्राप्त हुआ था, जिसका नमबर 365421 है, इस चेक को हमने उसी दिन bank में clearing के लिए लगा दिया था, अब हम bank statement देख लेते हैं, देखिए, इसमें 26 अपरेल के बाद की कोई entry नहीं है, इसका मतलब ये है, कि अभी ये चेक bank में clear नहीं हुए है, तो यहाँ पर अभी हमने देखा कि bank reconciliation में कुछ entries ऐसी हैं, जो bank statement में नहीं है, तो आईए अब समझ लेते हैं कि इस तरह की entries के ना होने के पीछे क्या कारण हो सकते हैं, पहला कारण तो ये है कि हमने जो चेक जारी किये हैं, वे पार्टियों द्वारा भुखतान के लिए bank में अभी प्रस्तुत नहीं किये गए हैं, या फिर bank में under process हैं, इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि जब हम किसी supplier या किसी party को चेक देते हैं, तो उसी समय payment voucher में entry करके party को debit कर देते हैं और bank के ledger को credit कर देते हैं, पर bank तब तक हमारा खाता debit नहीं करता है जब तक कि वो party bank से भुखतान प्राप्त नहीं कर लेती, चेक काटने से लेकर भुखतान प्राप्त करनी तक में थोड़ा समय तो लगता ही है, और उसका result ये होता है कि हमारी books में bank खाते में entry होने के कारण हमारे यहां bank का balance कम हो जाता है, पर bank में entry नहीं होने के कारण bank statement में balance पहले की तरह ही रहता है, तो दोनों जगर balance में अंतर आने का एक मुख्य कारण ये है, इसे हम bank reconciliation screen पर चल कर और अच्छे से समझ लेते हैं, यहां पर आप देख सकते हैं कि हमने एक तारिक को supplier A को payment किया, पर यहां हम bank date देखेंगे तो यहां पर नजर आ रहा है कि bank में उसकी entry तीन तारिक को हुई है, इसका मतलब यह है कि supplier A को जो भुक्तान मिला है वो तीन तारिक को मिला है, यानि हमारे द्वारा और bank के द्वारा की गई entry में दो दिन का अंतर आ गया है, ठीक ऐसा ही इस entry में भी हुआ है, इसमें हमने तीस तारिक को supplier C को bank से payment किया है, और इसी दिन अपनी बुक्स में entry कर ली है, पर जब हम bank statement में देखते हैं तो यहाँ पर उसकी entry नहीं है, क्योंकि यह जो check है वो या तो under process है, या फिर party ने भुक्तान के लिए अभी bank में present ही नहीं किया है, कहने का मतलब यह है कि party ने अभी इस चेक को bank में लगाया ही नहीं है, दूसरा कारण है collection या clearing है तू bank में जमा किये गए चेक या draft आदी का collection या clear ना होना, जिस प्रकार से हम payment के लिए check issue करते हैं, ठीक उसी तरह से जब हमें check या draft से कोई भुक्तान प्राप्त होता है, तो उसे हम collection या clearing के लिए bank में जमा कर देते हैं, और check या draft को bank में जमा करने के तुरंत बाद, हम अपने यहाँ receipt voucher में entry करके, संबधित party को credit कर लेते हैं और bank खाते को debit कर देते हैं, पर bank उस समय तक हमारे खाते को credit नहीं करता है, जब तक कि उसे उन check या draft की राशी प्राप्त ना हो जाएं, ध्यान रखें, check या draft जमा करने के बाद, उसके collection में या clearing में थोड़ा समय तो लगता ही है, जिसका परिणाम ये होता है कि हमारे या बैंक खाते का balance दुरंत बढ़ जाता है, पर bank statement का balance पहले की तरह ही बना रहता है, चलिए अब इसको भी हम bank reconciliation screen पर और अच्छे तरीके से समझ लेते हैं, ये देखे हमने 30 अपरेल को customer E से, चेक नमबर 365421 से ये 12,000 रुपए का payment receive किया है, जैसे हमने clearing के लिए चेक बैंक में जमा किया, उसी समय हमने इसकी entry अपनी books में कर ली, पर जब हम bank statement में जाकर देखते हैं, तो इसकी entry अभी यहाँ पर नहीं है, क्योंकि भले हमने चेक बैंक में जमा कर दिया हो, पर जब तक वो clear नहीं होगा, तब तक bank उसकी entry नहीं करेगा, अंतराने का तीसरा कारण ये हो सकता है, कि जब हमें कोई चेक प्राप्त होता है, तो हम उसकी entry अपनी books में, बैंक खाते में तो कर लेते हैं, और वो चेक हमने किसी करमचारी को बैंक में जमा करने के लिए दे दिया, पर वो करमचारी चेक जमा करना ही भूल गया, या ऐसे ही किसी कारण से बैंक में वो चेक जमा नहीं हो पाता है, तो उसका परिणाम ये होता है, कि हमारी books में तो bank खाते का balance बढ़ जाता है पर bank statement का जो balance है वो पहले की तरह ही बना रहता है और बहुत दिन तक जब bank में वो payment नहीं आता है तब हम ढूनते हैं तो पता चलता है कि हमने check जमा करने की bank slip तो भरी थी या फिर हमने वो check किसी को जमा करने के लिए दे दिया पर जिसे दिया वो उस check को bank में जमा करना ही भूल गया तो दोस्तो अभी हमने देखा कि हमारी books में bank account में जो entries हैं वो किन कारणों से bank statement में नहीं है अब आगे काम करने के पहले हमें इनको save करना होगा और यदि हम इनको save नहीं करते हैं तो अभी हमने bank statement से ये जो reconciliation किया है यानि ये जो bank date डाली है वो सब चली जाएंगी इसलिए पहले हम इनको save कर लेते हैं आईए अब वापस bank reconciliation पर चलते हैं ये देखिए हमने जिन जिन entries का मिलान कर लिया था वो reconcile होकर यहां से चली गई है अब यहाँ पर केवल वो entries बची हैं जो pending है यानि जिनका मिलान bank statement से नहीं हो पाया है चलिए अब bank statement पर चलते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी entries match हो गई है यानि जिनका मिलान हो गया है उनके सामने हमने यह निशान लगा दिये है अब देखते हैं कि इन में ऐसी कौन सी entries है जो match नहीं हुई है तो इसमें सबसे पहले हम debit entries को देख लेते हैं यह देखिए इसमें एक यह 13,000 रुपए की एक 250 रुपए की एक 1000 रुपए की और एक यह 300 रुपए की entry है इसी तरह हमें credit में भी एक entry एक लाख रुपए की दिखाई दे रही है जिसके सामने निशान नहीं है अब यह सबी वो entries हैं जो यहां bank statement में तो हैं पर हमारी books के bank account में नहीं है तो चली अब समझ लेते हैं कि इसके पीछे कौन-कौन से कारण हो सकते हैं पहले हम इन debit entries के बारे में समझ लेते हैं इसका पहला कारण है check dishonor होना जब हमें कोई check प्राप्त होता है तो हम उसे bank में जमा करके उसकी entry अपनी books में कर लेते हैं जिससे हमारी books में bank का balance बढ़ जाता है और इसी तरह bank भी अपने यहां उसकी entry करके हमारा balance बढ़ा देता है पर मान लीजिए कि वो check dishonor हो जाता है यानि कि bounce हो जाता है तो इस condition में bank उस check के amount को हमारे खाते में वापस debit कर देता है साथ ही check return होने की कुछ penalty भी हमारे खाते में लगा देता है पर उस समय हमें इसका पता नहीं चल पाता है जिसका प्रभाव ये होता है कि हमारी books में तो bank का balance ज्यादा रहता है पर bank में हमारा balance कम हो जाता है जब हम bank reconciliation करते हैं तब हमें इस बारे में पता चलता है ये देखे ठीक ऐसा ही हमारे साथ हुआ है हमें अपने customer E से जो check प्राप्थ हुआ था वो bounce हो गया है तो अब हमें भी इस check return की entry अपने या books में करनी होगी तो चलिए पहले हम ये entry कर लेते हैं इसके लिए हम यहाँ दिखाई दे रहे create voucher पर click करेंगे या फिर इसके लिए shortcut key alter और J प्रेस करेंगे ये देखिए payment voucher open हो गया है अब हम app 7 प्रेस करके journal voucher पर चलते हैं और उसी date में ये entry कर लेते हैं जिस date में bank ने ये entry की है अब इसे save कर लेते हैं ये देखिए voucher save करते ही हम वापस bank reconciliation screen पर आ गए हैं और अभी हमने जो entry की थी वो यहाँ पर दिखाई पड़ रही है अब हम यहाँ पर bank date डाल देंगे और यहाँ star का निशान लगा देंगे अब हम समझ लेते हैं दूसरा कारण दूसरा कारण है bank द्वारा debit किये गए charges और interest bank ग्राहक को जो अनेक प्रकार की सेवाएं देता है उसके लिए वो कई तरह के bank charges वसूलता है जैसे यदि हमारा कोई check return हो गया है तो उसके charges जब हम कोई check book issue करवाते हैं तो उसके लिए भी हमें कुछ charge देना होता है bank अपने यहाँ हमारा जो account maintain करते हैं उसके लिए भी वे book keeping charges लेते हैं हम bank से जो RTGS, NEFT या IMPS करते हैं उस पर भी bank निश्यत दर से हमसे कुछ charges लेते हैं इस तरह के कुछ अने charges भी हो सकते हैं इन सभी की entries हम bank charges या bank expenses के नाम से leisure बना कर उसमें करते हैं इसके अलावा कई बार हम bank से loan लेते हैं या overdraft लेते हैं तो bank उस पर हमसे interest लेता है जिसकी entry हम bank interest paid के नाम से leisure बना कर उसमें करते हैं इस तरह से जो भी charges या interest bank को हमसे लेना होता है bank उने तुरंथ हमारे खाते में debit कर देता है जिसके परिनाम सुरूप bank में हमारा balance कम हो जाता है पर हमें इसकी सूचना समय पर नहीं मिलती सूचना न मिलने के कारण हम अपने यहां bank खाते में इनकी entry नहीं कर पाते हैं जिससे हमारी books में bank का balance पहले की तरह ही बना रहता है इस तरह की entries की जानकारी हमें तब मिलती है जब हम bank reconciliation करते हैं और जैसा कि आप यहां bank statement में भी देख सकते हैं bank ने check return charges और check book charges हमारे खाते में debit कर दिये हैं पर चुकि हमें इसके बारे में पता नहीं चला इसलिए हमने ये दोनों entries अपने यहां bank खाते में नहीं की हैं अब हमें इन bank charges के बारे में पता पढ़ गया है तो हम इनकी entries अपने यहां कर लेते हैं उसके लिए alt और j keys को press करेंगे पर देखे voucher open होने से पहले हमने अभी जो reconciliation किया है उसे save करने के लिए पुछा जा रहा है हम yes के लिए enterprise करेंगे ये देखे रिकंसिलियेशन save होते ही जो entry अभी हमने match की थी वो यहां से चली गई है और journal voucher भी open हो गया है आप ये entries payment या journal दोनों में से किसी भी voucher में कर सकते हैं हम journal voucher में एक एक करके इन entries को कर लेते हैं हमने ये entry कर ली है अब यहां पर bank date डाल देंगे और यहां star लगा देंगे इसे तरह अब हम दूसरी entry भी कर लेंगे चली अब आगे बढ़ते हैं और अंतर आने का तीसरा कारण देख लेते हैं कई बार हम bank को instruction दे देते हैं कि आप हमारी EMI, LIC premium, electricity bill इत्यादी का payment प्रती मा या quarterly या जैसे भी हमारी ज़रूरत हो सीधे हमारे bank account से कर दें और bank भी ऐसा ही करता है वो समय समय पर हमारे account से इनका payment कर देता है तो हम इस तरह के instruction तो दे देते हैं पर bank द्वारा किये गए इन payments की entry करना भूल जाते हैं और फिर जब हम bank statement देखते हैं तब जाकर हमें इनका ध्यानाता है ठीक ऐसा ही यहां भी हुआ है यहां पर आप देख सकते हैं कि bank ने हमारे LIC premium का payment 14 अपरिल को कर दिया था पर हमें अब bank reconciliation करते समय इसका पता चला है तो आईए अब इसकी entry payment voucher में कर लेते हैं अब बात करते हैं credit entries के बारे में यह credit entries bank statement में तो हैं पर हमारे यहां bank books में नहीं है तो आईए इस तरह की credit entries के हमारी books में नहीं होने के कारणों को समझ लेते हैं पहला कारण है ग्राहक द्वारा सीधे हमारे bank खाते में बक्तान करना आज की समय में सभी banks internet banking की सुविधा दे रहे हैं साथ ही कई तरह के payment platforms भी है इनके साथ ही UPI payment system भी है जिसकी सहायता से कोई भी व्यक्ति कहीं से भी किसी भी खाते में पैसे जमा कर सकता है अब बान लीजिए internet banking की सहायता से हमारे किसी ग्राहक दें कहीं से भी cash, check, NFT त्यादी में से किसी भी तरह से हमारे खाते में रुपए जमा कर दिये हैं और किसी कारण से वो हमें सुचित करना भूल गया है तो ऐसी इस्थिती में bank में तो इसकी entry हो जाती है पर जानकरी के अभाव में हम इसकी entry अपनी books में नहीं कर पाते हैं जिसकी वज़े से bank में तो हमारा balance बढ़ जाता है पर हमारी books के bank खाते में जो balance है वो पहले की तरह ही बना रहता है जैसे कि हम यहाँ bank statement में देख सकते हैं कि बारत आरे को NEFT के थू किसी ने हमारे bank खाते में एक लाख रुपए जमा किये अब इसकी entry यहाँ bank statement में तो है पर इसकी सूचना हमें जिसने bank में रुपए जमा किये हैं उसने भी नहीं दी और नहीं bank ने दी इसी वज़े से हमारी books के bank खाते में इसकी entry नहीं है हम bank reconciliation करके अपना और bank का balance तो match करना चाहते हैं पर हमें यह पता नहीं है कि यह amount हमारे खाते में किस ने जमा किया है तो इस amount की entry हम bank suspense account बना कर लेंगे दरसल होता यह है कि इस तरह के जितने भी transactions होते हैं जिसमें हमने पैसा receive किया है पर यदि हमें इस बात की जानकरी नहीं होती है कि वो पैसा कहां से आया है किस party ने दिया है या किस व्यक्ति ने दिया है तो उन सभी को हम suspense account में डाल देते हैं और चुंकि यहाँ पर जो transaction हुआ है वो bank के through हुआ है इसलिए हम इसे bank suspense account में डाल देंगे तो देख लेते हैं कि इसकी entry किस प्रकार हो इसके लिए हम वापस टली पर आ गए हैं अब create voucher के लिए alter और j keys को press करेंगे अब चुंकि हमें 1,00,00 रुपए प्राप्त हुए हैं तो इसकी entry के लिए हम receipt voucher open कर लेंगे अब यहाँ पर सबसे पहले हम date change करेंगे अब हमें उस party को credit करना है जिससे हमें ये रकम प्राप्त हुई है पर हमें नहीं पता कि किस party से हमें ये payment मिला है इसलिए अभी हम इस payment को bank suspense account के नाम से जमा कर लेंगे अब चुंकि ये account बना हुआ नहीं है इसलिए alter और c keys को press करके पहले हम ये account create कर लेंगे name में हमने type किया bank suspense account अब यहाँ पर हम suspense account group select करेंगे और अब इसे control A से accept कर लेंगे credit में हम एक लाख रुपए type कर देंगे debit हो जाएगा state bank of India narration type कर देंगे अभी हमने ये जो entry bank suspense account के नाम से की है वो bank statement और हमारी books के bank खाते को match करने के लिए की है पर जब बाद में हम ये पता चल जाएगा कि ये रुपए किस पार्टी ने दिया है तब हम इस voucher को edit करके bank suspense account की जगव उस पार्टी का नाम डाल देंगे अभी हम इस entry को accept कर लेते हैं credit entries में अंतर आने का दूसरा कारण है clearing हे तू check या draft bank में जमा करने के बाद अपने यहां bank खाते में debit करना भूल जाना कभी कभी ऐसा होता है कि जब हमें कोई check या draft प्राप्त होता है तो हम उसे जल्दी जल्दी में clearing के लिए bank में तो जमा कर देते हैं पर उसके entry अपने यहां करना भूल जाते हैं यानि अपनी books में bank खाते को debit नहीं करते बना रहता है तीसरा कारण है bank द्वारा दिया गया ब्याज कई बार हम अपनी company के accounts के बजाए tally में अपने personal accounts भी maintain करते हैं उसमें हमारे bank में saving account भी होते हैं जिन पर हमें ब्याज मिलता है पर जानकारी के अभाव में हम उस ब्याज के entry अपने यहां bank खाते में नहीं कर पाते इसके कारण हमारी books में bank खाते का balance तो पहले की तरह बना रहता है पर bank past book का जो balance से वो बढ़ जाता है और फिर जब हम bank reconciliation करते हैं तो हमें इस तरह के ब्याज की जानकारी मिलती है जिसके entry हम bank interest received खाता बना कर कर लेते हैं हमने यह जो bank reconciliation बनाया है अब उसे control और एक इस को प्रेस करके save कर लेते हैं वापस हम state bank of india चुन लेंगे यह देखिए जो जो entries match हो गई थी वो यहाँ से चली गई है और अब यहाँ पर सिर्फ वो ही entries नजर आ रही है जो pending है यानि जो bank statement में नहीं है यह देखिए अब हमारे bank statement में कोई भी ऐसा transaction नहीं है जो match ना हुआ हो आएए अब हम इस bank statement के balance को अपने bank reconciliation screen में दिखाई पढ़ रहे balance as per bank से मिला लेते हैं यह देखिए दोनों ही जगह पर amount एक समान आ रहा है और यहीं हम चाहते थे चलिए अब आगे बढ़ते हैं और इने भी समझ लेते हैं bank में हमारा balance एक लाग पचपन हजार साथो पचास रुपए है जो कि अभी हमने statement से भी confirm कर लिया है अब हमने supplier C को जो 20,000 रुपए का check दिया है वो एक दो दिन में clear हो जाएगा तब इस check का amount हमारे bank account से कम हो जाएगा तो समझने के लिए इसको अभी हम इसमें से कम कर देते हैं और इसी तरह customer E का 12,000 रुपए का जो check हमने bank में clearing हेतु लगाया है उसका amount भी एक दो दिन में हमारे bank account में आ जाएगा तो समझने के लिए उसको हम अभी इसमें जोड़ देते हैं जैसे ही अगले महिने ये दोनों entries bank में होंगी हमारी books का balance यानि balance as per company books और bank statement का balance match हो जाएगा मतलब अब हमारा bank reconciliation पूरा हो गया है चलिए अब हम इसका print preview देख लेते हैं ये देखिए यहाँ पर bank के नाम के साथ reconciliation statement लिखा है इस statement को ही हम bank reconciliation statement यानि BRS कहते हैं हम escape की press करके वापस print screen पर आ गए हैं अब यदि हमें कुछ configuration करना हो तो उसके लिए C press करेंगे यहाँ पर आप जिन options को yes या no करना चाहें वो कर सकते हैं हम print preview में reconciled transactions भी देखना चाहते हैं तो उसके लिए include reconciled transactions option पर जाकर enter press करेंगे यह देखिए option yes हो गया है इसे save कर लेंगे अब फिर save print preview देख लेते हैं यह देखिए हमने जो entries reconcile कर ली थी वो भी अब यहाँ पर दिखाई पड़ रही है तो इस तरह से अभी हमने अपने SBI के current account का reconciliation किया है अगर आपके दूसरे bankों में भी accounts हैं तो उनका भी reconciliation आप इसी तरह से कर सकते हैं अब आखिर में एक खास बात का ध्यान रखें अब जब भी आप अगली बार bank reconciliation करने जाएं तो एक नियम बना लें कि reconciliation करने से पहले bank suspense account खोल कर देखें कि bank से संबंधित कोई entry suspense account में तो नहीं पड़ी हुई है और यदि उसमें कोई entry है तो पता करें कि वो किसकी है और फिर उसे edit करके सही नाम से save करें इसके पहले के तीन भागों में हम आपको brs बनाना सिखा चुके हैं जो कि हमारे सामने दिखाई पढ़ रहा है अब हम यहां पर right side में दिखाई दे रहे options के उपयोग को एक एक करके समझ लेते हैं सबसे पहले आप यहां देख सकते हैं period change करने का option है F2 दूसरा है company यदि आप tally में open की हुई किसी दूसरी company में direct bank reconciliation open करना चाहते हैं तो इस option की साहता से ये काम कर सकते हैं इसकी shortcut की है F3 यहां से आप दूसरी company सेलेक कर सकते हैं अगला है bank यदि आपकी company में एक से ज्यादा bank accounts हैं तो आप इस option से दूसरे bank के लिए bank reconciliation screen open कर सकते हैं इसकी shortcut की है F4 यहां से आप दूसरी bank सेलेक कर सकते हैं चलिए अब आगे बढ़ते हैं और अगले option को समझ लेते हैं अभी हम bank reconciliation screen पर हैं देखिए यहां पर अभी केवल वो ही transactions दिखाई दे रहे हैं जिने हमने reconcile नहीं किया हैं यानि जो transactions reconcile हो चुके हैं वो यहां से चले गए हैं यानि यहां पर दिखाई नहीं दे रहे हैं अब यदि हम उन्हें भी देखना चाहते हैं तो हमें basis of values के लिए control के साथ B प्रेस करना होगा यह देखिए ऐसा करते ही हमें list of configurations दिखाई दे रही हैं इसमें हमें 3 options दिखाई दे रहे हैं इसमें से पहले और तीसरे option type of voucher entries और include all unreconciled transactions till date के बारे में आगे समझेंगे अभी हम include reconcile transactions option पर जाकर एंटरप्रेस कर रहे हैं यह देखिए इस पर एंटरप्रेस करते ही यह yes हो गया है अब हम इस screen को save कर लेते हैं यह देखिए अब हमें screen पर वो सभी transactions भी दिखाई पड़ रहे हैं जिनने हम reconcile कर चुके हैं इन्हें वापस हटाने के लिए control के साथ भी प्रेस करेंगे और अब इस option को no कर देंगे यह देखिए reconciled transactions यहां से चले गए हैं अगला option है exception reports इसका shortcut है control के साथ j key जब हमने अपनी books में कोई optional voucher use किये होते हैं तो वो यहां दिखाई पड़ते हैं हमने कोई optional voucher use नहीं किया है इसी तरह जब हम कोई post stated voucher की entry करते हैं तो वो यहां दिखाई पड़ती है हमने इस तरह की कोई entry नहीं की है इसलिए यहां पर कुछ भी दिखाई नहीं पड़ रहा है अब हम आगे बढ़ रहे हैं अगले option की तरफ जो है opening BRS opening BRS का मतलब है BRS का प्रारंभिक्षेश जब कोई financial year समाप्त होता है और हम अगले financial year में पहुँच जाते हैं तब पिछले year के जो transactions reconcile नहीं हो पाते हैं यानि कि unreconciled रह जाते हैं वो अगले साल के लिए opening BRS होते हैं आपने जब से bank में खाता खोला है यदि तभी से आप tally में bank reconciliation करते आ रहे हैं तो आप एक company में कितने भी वर्ष कारे करें उसमें opening BRS की कोई समस्या नहीं आती इसी तरह मालेजिये tally में आपकी company में कही सालों का data है और आप शुरू से ही bank reconciliation कर रहे हैं तो आप company data को split करते हैं यानि किसी company के हर वर्ष का हिसाब अलग-अलग करते हैं जैसे कि हमारी एक company में हमारा 2021-22 और 2022-23 का इकठा data है और अब हम दोनों वर्ष की company का data अलग-अलग करते हैं तो ये process split company कहलाती है ऐसे में भी हमें opening BRS की कोई समस्या नहीं आती पर जब आप पहले manual accounting कर रहे होते हैं और बाद में tally में accounting शुरू करते हैं तो अपने manual accounting का जो BRS रहता है उसके सभी unreconciled transactions की details opening BRS के रूप में tally में डालना होती है माल लीजिए हमारी एक company है खुशी Electronics जसमें हम वर्ष 2021-22 तक manual accounting करते थे और वर्ष 2022-23 से tally में accounting शुरू कर रहे हैं तो हमने 31 March 2022 को जो manual balance sheet और उसका जो manual BRS बनाया होगा वो भी इस company में लाना होगा तभी हम आगे काम कर पाएंगे यहाँ पर आपको manual BRS समझने में आसानी हो इसलिए पिछली वीडियो में हमने जो BRS बनाया था उसी format में हम आपको पिछले साल का manual BRS बता रहे हैं यह देखें इसमें यह clear हो रहा है कि 28 March 2022 को हमने supplier A को 5000 रुपे का एक चेक दिया था और 31 March 2022 को हमें अपने customer E से 10,000 रुपे का चेक प्राप्त हुआ था हमारी books में, bank account में 80,000 रुपे थे और balance as per bank यानि bank statement में 75,000 रुपे थे हमने आपको वीडियो नंबर 42 में बताया था कि manual accounting से computer accounting पर कैसे जाते हैं उसी तरह यहाँ हमने अपनी company बना कर सभी opening balance इसमें डाल दिये हैं तो आईए अब इसमें 1 April 2022 का opening trial balance देख लेते हैं यह देखिए पिछले वर्ष की balance sheet के सभी balance इस opening trial balance में दिखाई पढ़ रहे हैं जिसमें मुख्य रूप से पिछले साल का हमारी books में जो bank का balance 80,000 रुपए था वो भी इस वर्ष में यहाँ पर दिखाई पढ़ रहा है आईए अब हम अपने manual BRS के आधार पर अपनी company में opening BRS डाल देते हैं इसके लिए पहले हमें bank reconciliation screen पर जाना होगा ओपनिंग BRS डालने के लिए या तो यहाँ पर click करें या फिर इसकी shortcut key alter के साथ H प्रेस कर दें यह देखिए ओपनिंग bank allocations की screen आ रही है इसमें यहाँ पर unreconciled details for State Bank of India लिखा हुआ दिखाई दे रहा है अब जैसा के आप यहाँ देख सकते हैं effective date of reconciliation 1 April 2022 है यानि हमारा जो current financial year है जिसमें अब हम काम कर रहे हैं वो 1 April 2022 से शुरू हो रहा है तो जाहिर है जो unreconciled details होंगी वो पिछले financial year की होंगी और जैसा के आप देख रहे हैं unreconciled transactions क्रमशह 28 और 31 March 2022 के हैं हमने 28 March 2022 को supplier A को 5000 रुपे का एक check दिया था जो की पिछले financial year में हमारी बैंक में present नहीं हुआ तो यहां date में आएगा 28 March 2022 particulars में type करेंगे supplier A nature of transaction में हम deposit और withdrawal में से withdrawal चुनेंगे क्योंकि हमने supplier A को check दिया है तो जाहिर है वो जब check लगाएगा तो हमारे bank account में से पैसा withdraw होगा इसलिए यहां पर आएगा withdrawal transaction type में check आएगा क्योंकि हमने check दिया था अब आगे बढ़ेंगे remark में हम यहां लिख देंगे check issue to supplier A अब यहां पर हम जो amount 5000 रुपे था उसे credit कर देंगे यहां instrument number में हम check number type कर देंगे instrument date में देखे हमने date में 28 March टाइप किया था इसलिए वो तारीक यहां भी आ रही है इसी तरह से हमें customer E से 31 March को 10,000 रुपे का एक check प्राप्थ हुआ था जो हमने उसी दिन bank में clearing हेतु दे दिया था पर वो पिछले financial year में clear नहीं हो पाया था इसलिए इसे भी हम यहां पर opening BRS में ले रहे हैं यहां date में आएगा 31 March 2022 particulars में आ जाएगा customer E nature of transaction हो जाएगा deposit क्योंकि हमने जो check receive किया है उसे हम हमारे bank account में deposit करेंगे transaction type हो जाएगा check आगे बढ़ेंगे remarks में हम लिख देंगे check received from customer E अब यहां पर 10,000 रुपए debit हो जाएगे enterprise करके आगे बढ़ेंगे यहां पर check number डाल देंगे और यहां वोटेट डालेंगे जिस तारीक का वो चेक था जैसे कि party के चेक पर तारीक 30 मार्च है ध्यान रखें हमने clearing हेतु check पैंक में 31 मार्च को लगाया था इसलिए date में हमने 31 मार्च टाइप किया है और यहां check की date हम 30 मार्च 2022 टाइप कर रहे हैं और enterprise करके आगे बढ़ रहे हैं इसी तरह से यदि हमारे पिछले साल के कुछ और unreconciled transactions होते तो उनकी detail भी हम यहां पर डाल देते हमारे पास और कोई unreconciled transactions नहीं है इसलिए हम इस screen को accept कर रहे हैं अब आप यहां पर देख सकते हैं कि हमारी books में bank का जो balance 80,000 रुपए है वो यहां दिखाई पड़ रहा है साथ ही हमने supplier A को जो 5000 रुपए का check दिया था उसका amount credit में दिखाई पड़ रहा है और customer E से हमने जो 10,000 रुपए का check प्राप्त किया था उसका amount debit में दिखाई पड़ रहा है इस तरह ये दोनों opening BRS के रूप में यहां पर दिखाई दे रहे हैं और चुकि ये पिछले साल के unreconciled transactions हैं इसलिए ये 1 April 2022 से पहले की तारिख में यहां पर आ रहे हैं तो ये तो था opening BRS option का उप्योग आईए अब आपको बता देते हैं कि यदि आप किसी कारण से ये opening BRS डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं उसके लिए हमें फिर से opening BRS पर जाना होगा अब यहां पर right side में delete all option है इसकी साहता से अभी हमने जो भी opening BRS डाला है उसे delete कर सकते हैं हम इसके लिए इसका shortcut alter के साथ J की press करेंगे ऐसा करते ही tally हम से पूछ रहा है क्या सभी opening BRS को delete कर दें यदि हम yes कर देंगे तो अभी हमने जो opening BRS डाला था वो यहां से delete हो जाएगा पर हम इसे delete नहीं करना चाहते हैं इसलिए no कर रहे हैं अब हम अप्रेल मा में कुछ transactions record कर लेते हैं इसी तरह से हमने कुछ और transactions भी record कर लिए हैं आईए अब फिर से bank reconciliation देख लेते हैं यह देखिए यह अप्रेल की bank reconciliation screen है जिस पर हमें opening BRS भी दिखाई पड़ रहा है और इस मा के transactions भी दिखाई पड़ रहे हैं दोस्तों आपको ध्यान होगा कि video नंबर 101 जो की bank reconciliation का दूसरा पार्ट है उसमें हमने आपको बताया था कि reconciliation दो तरीकों से किया जा सकता है जिसमें से पहले तरीके में हम bank reconciliation screen के debit और credit दोनों और के transactions को bank statement से match करते हुए reconciliation का काम करना पिछली वीडियो में सीख चुके हैं आईए अब दूसरा तरीका देख लेते हैं उसके लिए हमें basis of values पर जाना होगा जिसके लिए हम control के साथ B key को प्रेस करेंगे हमने ये पहला option type of voucher entries छोड़ दिया था चलिए इसको समझ लेते हैं अभी तक हम जो bank reconciliation screen देखते आए हैं उसमें debit और credit तोनु तरफ के transactions दिखाई पड़ते हैं वो screen by default all vouchers select होने से आती है अब यदि हम यहां credit entries only select कर लेते हैं तो यह देखिए bank reconciliation screen पर हमें सिर्फ credit entries ही दिखाई दे रही है यानि debit entries hide हो गई हैं अब हम इन credit entries को bank statement की debit entries से match कर सकते हैं और बाद में इसी तरह हम debit entries only को select करके bank statement की credit entries से match कर सकते हैं इस तरह से entries match करना आसान हो जाता है और इसमें गलती की भी संभावना बहुत कम रहती है बस एक बाद का ध्यान रखें कि किसी भी site की entries match करने के बाद bank reconciliation screen को save जरूर कर लें उसके बाद ही दूसरी site की entries match करें हम वापस all vouchers select कर रहे हैं अब इसी के साथ का एक और option include all unreconciled transactions till date जो हमने पहले छोड़ दिया था उसे भी समझ लेते हैं यह देखिए यहाँ पर period में अभी opening BRS और April के सभी unreconciled transactions दिखाई पड़ रहे हैं पर यदि हम सिर्फ किसी निश्यत period के ही unreconciled transactions देखना चाहते हैं जासे कि यहाँ पर हम 20 अप्रेल से 30 अप्रेल का period ले रहे हैं यह देखिए अभी कोई change नहीं हुआ है select किये गए period और उसके पहले के period के सभी unreconciled transactions अभी भी दिखाई पड़ रहे हैं पर यदि हम basis of values पर जाकर यहाँ दिखाई दे रहे include all unreconciled transactions till date option को no कर देते हैं तो देखिए ऐसा करते ही यहाँ सिर्फ उसी period के unreconciled transactions दिखाई पड़ रहे हैं जो period हमने select किया था अब हम इसे वापस yes कर देते हैं इसके बाद यहाँ पर अगला option है create voucher इसका उपयोग हम आपको सिखा चुके हैं इसके बाद अगला option है set bank date इसे समझने के पहले हम आपको बता दें कि अभी यहाँ पर bank date पुरी तरह से blank है अब हम set bank date के लिए इसका shortcut alter के साथ s key को press कर रहे हैं ऐसा करते ही set bank date की screen आ गई है इसमें आप देख सकते हैं तीन options दिखाई दे रहे हैं instrument date, new date और voucher date instrument date यदि हम इस option को select कर लेते हैं तो सभी transactions में bank date में उन transactions में जो भी instrument date है वो अपने आप आ जाएगी यह देखिए यहां जो instrument date थी वो ही bank date में आ गई है दूसरा है new date माल लिजे यहां screen पर जितनी भी entries हैं उनमें bank date में यदि same date डालनी है यानि सारे transactions में एक ही bank date डालनी है तो हम इस option का उप्योग कर सकते हैं हम इस पर enterprise कर रहे हैं ऐसा करते ही tally हमसे date पूछ रहा है इसमें हम वो date type कर देंगे जो हम सभी transactions में डालना चाहते हैं जैसे यहां पर हम type कर रहे हैं 30 April यह देखिए सभी transactions में 30 April bank date आ गई है हम इने save नहीं करना चाहते हैं इसलिए यहां से बाहर निकल के फिर से आते हैं तीसरा है voucher date यदि हम इसे select करते हैं तो देखिए opening BRS को छोड़कर सारे transaction में जो voucher date है वही bank date में भी आ गई है और ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि opening BRS के voucher इस साल के नहीं है हम इसको भी save नहीं करना चाहते हैं इसलिए फिर यहां से बाहर जाएंगे और वापस आएंगे हमारे हिसाब से इन तीनों options से बहतर है कि आप bank date में bank statement के हिसाब से manually date type करें हां कुछ खास परिस्थितियों में आप इन तीनों options का उप्योग कर सकते हैं इसके बाद यहां आप नीचे की तरफ देख सकते हैं एक और option है configuration का इसकी shortcut key है F12 F12 key press करने पर यह configuration वाली window आ जाएगी इसमें आप जिस भी option का उप्योग करना चाहें उसे yes कर सकते हैं यहां हम आपको एक बात बता दें कि माली जी आप bank reconciliation screen पर है और किसी voucher को alter करना चाहते हैं तो उसके लिए उस transaction पर जाकर control के साथ enter की press करें यह देखिए voucher alteration screen open हो गई है आप यहां से correction कर सकते हैं आज के अध्याय में हम voucher यानी bill या invoice पर जो numbers होते हैं उनके बारे में बताने जा रहे हैं वैसे तो यह topic बहुत ही सरल लगता है क्योंकि voucher बनाते समय टैली हमें अपने आप ही voucher के numbers देता है और voucher save होने के बाद फिर से voucher का नया number हमारे सामने आ जाता है पर टैली प्राइम ने हमें voucher के numbering को अपने हिसाब से modify करने यानी अपनी सुविधा के हिसाब से voucher पर number डालने का option दिया है यहाँ पर हम आपको एक बात बता दें कि इसका उपयोग आप किसी भी voucher पर कर सकते हैं वैसे इसका मुख्य रूप से उपयोग sales voucher और receipt voucher में होता है यहाँ पर हम आपको sales voucher पर इनका उपयोग बता रहे हैं यहाँ हमने अपनी कमपनी Happy Traders open की हुई है और अभी हम Gateway of Tally पर हैं इस कमपनी में अभी तक हमने जितने भी sales voucher बनाए हैं उन्हें देखने के लिए डे बुक पर चलते हैं यहाँ पर हम पूरे साल का period सेलेक कर लेंगे यह देखिए यहाँ पर सभी तरह के vouchers दिखाई दे रहे हैं हम केवल sales के vouchers ही दिखना चाहते हैं तो F4 की प्रेस करेंगे और यहाँ से sales सिलेक कर लेंगे यह देखिए ऐसा करते ही अभी तक हमने जितने भी sales voucher record किये हैं वो सभी दिखाई दे रहे हैं इसमें आप voucher number वाले कॉलम में एक, दो, तीन से लेकर आठ तक जितने भी numbers देख रहे हैं यह सभी voucher number अपने आप ही generate हुए हैं अब जब हम अगला sales invoice बनाएंगे तो उसका number 9 भी अपने आप ही आजाएगा चलिए हम इसे sales voucher creation screen पर चलकर देख लेते हैं यह देखिए, यहाँ voucher number 9 अपने आप आ रहा है अब यदि हम ये invoice बना लेंगे, तो इसके बाद 10 भी अपने आप ही आ जाएगा और यह सलसिला आगे भी इसी तरह चलता रहेगा यानि कि आप एक बात तो समझे गए हुँगे कि टेली में अभी voucher numbering का काम automatically हो रहा है पर कई बार आपने किसी party का bill देखा होगा तो उसमें इस तरह की numbering दिखाई देती है इसमें आगे की और short में company का नाम होता है और पीछे की और वो invoice जिस financial year में बना होता है वो लिखा होता है यदि आप भी अपने bill या किसी अनि वाउचर में इसी तरह की numbering करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं? आईए देखते हैं इसके लिए हमें उस voucher type को alter करना होगा जिसमें हम इस तरह की numbering करना चाहते हैं हम cells voucher में इस तरह की numbering करना चाहते हैं तो alter के साथ G प्रेस करेंगे और यहां alter master पर जाकर enter प्रेस करेंगे यहां voucher type पर जाएंगे और फिर यहां सेल्स पर जाकर एंटरप्रेस कर रहे हैं यह देखिए वाउचर टाइप अल्टरेशन स्क्रीन आ रही है हम एंटरप्रेस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं मैथड ओफ वाउचर नमबरिंग के आगे पाँच तरह की मैथड दिखाई पढ़ रही है हम इन सभी के बारे में एके करके समझेंगे अभी हम इन में से आटोमेटिक सिलेक कर रहे हैं ध्यान रखें टैली में बाई डिफॉल्ट यही मैथड सिलेक्टड रहती है एंटरप्रेस करेंगे अगला ओप्शन है यूज अडवांस्ट कॉन्फिगरेशन हम वाउचर नमबरिंग से समबंधित एडवांस्ट कॉन्फिगरेशन करना चाहते हैं इसलिए इसे यस करके एंटरप्रेस करेंगे ऐसा करते ही देखिए यहां एक नई स्क्रीन ओपन हो गई है इसमें सबसे पहले स्टार्टिंग नमबर है इसमें by default 1 लिखा हुआ है हमें यहां पर एक ही रखना है पर यदि आप किसी और नमबर से वाउचर की अकाउंटिंग शुरू करना चाहते हैं तो वो नमबर आपको यहां पर टाइप करना होगा जैसे यदि आप पहले manual अकाउंटिंग कर रहे थे और वर्ष के बीच में ही आपने टैली पर अकाउंटिंग शुरू कर दी उधारन के लिए मान लीजिए कि manual अकाउंटिंग करते हुए आपने 1 से 40 नमबर तक sales voucher बना लिये थे और अब आप टैली में sales voucher नमबर 41 से बिलिंग करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर 41 टाइप कर दे ऐसा करने से आपके टैली पर sales voucher का नमबर एक से शुरू न होकर 41 नमबर से शुरू होगा पर यदि मान लीजिए आपने टैली में पहले से ही कुछ sales voucher बनाए हुए हैं जैसे कि अभी हमने 8 vouchers बनाए हुए हैं और अब हम यहाँ पर नमबर 9 डाल देते हैं और इसे सेव कर लेते हैं और अब इसे स्क्रीन को भी सेव कर लेते हैं ताकि sales voucher टाइप भी सेव हो जाए तो देखिए अभी हमने टैली में जो 1 से 8 नमबर तक sales voucher बनाए थे उन सभी के नमबर बदल गए हैं हमारे एक नमबर voucher का नमबर बदल कर 9 हो गया है दो नमबर का voucher 10 हो गया है और इसी तरह से पहले से बने हुए सभी voucher के नमबर्स चेंज हो गए हैं कहने का मतलब यह है कि हमारे sales voucher अब एक की जगह 9 नमबर से शुरू हो रहे हैं क्योंकि यहां पर हमने 9 टाइप कर दिया है अब हम वापस voucher टाइप alteration स्क्रीन पर चलते हैं क्योंकि हम वर्ष के शुरू से ही टैली में अकाउंटिंग कर रहे हैं तो यहां पर हमें किसी प्रकार का बदलाव करने के आवशक्ता नहीं है हम फिर से एक टाइप कर रहे हैं और एंटर प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं अब बात करते हैं इन चारों आप्शिन्स की ये चारों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं तो पहले हम नीचे के इन दो आप्शिन्स को समझ लेते हैं उसके बाद उपर के आप्शिन्स समझ लेंगे आईए पहले समझते हैं प्रिफिक्स किसे कहते हैं हिंदी में प्रिफिक्स का अर्थ होता है उपसर्ग यानी किसी शब्द के पहले लगाया जाने वाला शब्द अब चुकि यहां हम जैसा की इस बिल में दिखाई दे रहा है उसके अनुसार वाउचर नंबर के पहले कुछ शब्द जोड़ना चाहते हैं तो यहां प्रिफिक्स का अर्थ होगा वाउचर नंबर के पहले लगाया जाने वाला शब्द हम प्रिफिक्स के रूप में अपनी कमपनी हैपी ट्रेडर्स का शॉट फॉर्म ह्ट जोड़ना चाहते हैं तो आईए इसके लिए अंटरप्रेस करते हुए प्रिफिक्स डिटेल पर चलते हैं यहाँ पहले अप्लिकेबल फ्रॉम में हमें वो तारिक टाइप करना है जिस तारिक से हम बिलकी नंबरिंग के शुरू में एच्टी लिखना चाहते हैं यदि यहाँ हम एक अप्रेल टाइप कर देंगे तो अभी यह जो एक अप्रेल से वाउचर बने हैं उनके नंबर के आगे भी इस तरह से प्रेफिक्स लिखा हुआ दिखाई पड़ेगा हम आखरी वाउचर जो कि 30 सितंबर को बना था उसके बाद से जो नए वाउचर बनाएंगे उनमें एच्टी लिखना चाहते हैं तो यहां हम एक उक्टोवर टाइप करेंगे और यहां पटिकुलर में एच्टी टाइप करेंगे अब बिल नंबर इस तरह दिखाई पड़ेगा जो कि ठीक नहीं लग रहा है यदि हम इसके बाद स्लेश लगा देंगे तो हमारा बिल नंबर इस तरह दिखाई देगा आप चाहें तो यहां स्लेश की जग़ कोई दूसरा सिंबल भी यूज़ कर सकते हैं हम एंटर करके आगे बढ़ रहे हैं अब हम सफिक्स डिटेल्स वाले कॉलम पर आ गए हैं आईए पहले समझ लेते हैं सफिक्स किसी कहते हैं जिस तरह वाउचर नंबर के पहले जो शब्द लगाते हैं उसे प्रिफिक्स यानि उपसर्ग कहते हैं उसी तरह voucher number के बाद में जो शब्द लगाते हैं उसे suffix यानी प्रत्य कहते हैं हम इस बिल में दिखाए दिये अनुसार अगर कोई suffix जोड़ना चाहते हैं तो उसकी detail हमें इस column में टाइप करनी होगी Applicable from में आप वो तारिख टाइप करें जब से आप suffix देना चाहते हैं हम एक October से ही voucher number में suffix भी add करना चाहते हैं तो यहाँ पर एक October टाइप कर देंगे अब enterprise करेंगे अब हम particulars पर आ गए हैं यहाँ हमें suffix टाइप करना है हम suffix के रूप में financial year को रखना चाहते हैं तो यहाँ हम पहले slash टाइप करेंगे जिससे यह suffix मुख्य invoice number से बिलकुल भी जुड़ा हुआ ना रहे slash के बाद हम 22, 23 टाइप कर देंगे और in changes को save कर लेंगे अब हम sales voucher open कर लेते हैं यह देखिए यहाँ अभी भी voucher number simple format में ही दिखाई दे रहा है क्योंकि voucher की तारीख 30 सितमबर है हम इसकी तारीख बदल कर 1 October कर लेते हैं यह देखिए अब यहाँ पर prefix और suffix दोनों दिखाई पढ़ रहे हैं और उनके बीच में voucher number भी आ रहा है prefix और suffix हमें 30 सितमबर के बजाए 1 October से इसते दिखाई दे रहे हैं क्योंकि applicable from में हमने तारीख 1 October रखी थी यनि की हम 1 October और उसके आगे की डेट में जो भी invoice बनाएंगे उन पर ही prefix और suffix का प्रभाव दिखाई देगा चलिए हम एक एक करके दो voucher बना लेते हैं यह देखे एक October के बाद के invoice नमबर नए format में आ रहे हैं हम वापस voucher type alteration screen पर चलते हैं आईए बात करते हैं इन दोनों की इन्हें समझने के लिए हम कुछ चित्रों का सहारा लेंगे यदि आप width of numerical part में कुछ भी type नहीं करते और prefill with 0 को no रखते हैं तो अभी हमने आपको जिस तरह के voucher number दिखाए थे उसी तरह से दिखाई पड़ेंगे और यदि हम width of numerical part के आगे 4 type कर दें और prefill with 0 को no रखते हैं तो voucher number इस तरह से दिखाई पड़ेंगे यहां दियान रखें आप 4 की जग तीन या पांच या कोई दूसरा अंक भी type कर सकते हैं यहां पर हम जितने number type करेंगे उतनी width of numerical part यानी numerical part के बीच की दूरी उतनी ही कम या ज्यादा हो जाएगी हम width of numerical part के आगे 4 ही रखते हुए प्रिफल with 0 को yes करके इसे save कर लेते हैं यह देखिए सभी invoice number के आगे 6 ने आ गई और total width of numerical part 4 है यहां पर एक और बात ध्यान रखें जैसा कि आप यहां देख रहे हैं हमने width of numerical part और प्रिफल with 0 जो भी setting की थी वो financial year के शुरू से applicable होती है यहां एक और बात का ख्याल रखें टैली, prefix, voucher number और suffix तीनों को मिला कर 16 digits से ज्यादा digit के voucher number अलाव नहीं करता है हम वापस voucher type alteration screen पर जलते हैं आये बात करते हैं restart numbering के बारे में यह देखे अभी यहां जो लिखा है उसका मतलब है कि 1 अप्रेल से bill number 1 से billing शुरू हो और ये सिरीज एक साल तक चलती रहे और अगले साल फिर से एक अप्रेल से bill number 1 से शुरू हो अब हम particulars पर चलते हैं यह देखे यहां कई options आ रहे हैं यहां हम monthly select कर रहे हैं और अब यहां पर जो लिखा है उसका मतलब है कि 1 अप्रेल के बाद से जो भी voucher बनेंगे उनकी शुरुआत हर माँ एक नमबर से होगी यदि हम इस तरह की numbering कर देते हैं तो इससे ये होगा कि हर माँ एक जैसे bill number आएंगे जैसे एप्रेल में भी एक, दो, तीन से बिल नमबर शुरू होंगे और मई में भी एक, दो, तीन से ही शुरुवात होगी और इसी तरह आगे के सभी महिनों में भी इसी तरह की नमबरिंग आएगी हम इसे सेव कर देते हैं और इसका एफेक्ट देख लेते हैं ये देखिए हर माँ बिलिंग एक नमबर से शिरू हो रही है अब इससे तो बड़ा confusion create हो रहा है कि हर माँ में एक जैसे बिल नमबर कैसे हो सकते हैं आईए इसे भी हम ठीक कर देते हैं इसके लिए हम वापस voucher type alteration screen पर आ गए हैं अब हम यहाँ चित्र में बताय अनुसार changes कर लेंगे अब इससे save कर लेंगे और इसका प्रभाव भी देख लेते हैं ये देखिए अब हर महिने का पहला voucher एक नमबर से शुरू तो हो रहा है पर उसके पहले ये भी लिखा है कि ये voucher किस मा का है ध्यान रखें प्राया इस तरह की नमबरिंग ठीक नहीं होती है हम वापस voucher type alteration screen पर चलते हैं अब इन सभी को हटा कर पहले वाली इस्थिती में आ जाते हैं और अब इसे save कर लेते हैं चली अब आगे बढ़ते हैं हमने आपको बताया था कि by default tally इस automatic numbering method को ही उप्योग करता है आईए अब बात करते हैं इसके फायदे और नुकसान की जैसा कि हमने आपको अपनी वीडियो नमबर 37 जो की day book से संबंधित थी उसमें बताया था कि यदि आप पहले से बने vouchers के बीच में कोई नया voucher बना देते हैं या बीच का कोई voucher delete कर देते हैं तो उसके बात के सभी vouchers के number बदल जाते हैं जैसे कि हम 8 number का voucher delete कर रहे हैं ये देखिए जो voucher पहले 9 number का था अब उसका number बदल कर 8 हो गया है और जो 10 का था वो अब 9 हो गया है इसका प्रभाव ये होता है कि हमने अपने customers को print करके जो bill दिये होंगे उन पर पहले वाले number होंगे और हमारे record में बीच में नया voucher बना देने से या बीच का कोई voucher delete कर देने से उसके बात के सभी numbers बदल गए होंगे अब जब हम बदले हुए bill number के साथ GST portal पर bills की details अपलोड करेंगे और हमारा customer bill की detail GST portal पर चेक करेगा तो दोनों में अंतर आएगा जिससे एक नई प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी इसलिए ध्यान रखें कि जब आप automatic numbering वाली method उप्योग कर रहे हूं तो बीच में कोई voucher insert ना करें इसी तरह यदि कोई voucher हटाना चाहते हैं तो voucher को delete करने की जगह voucher को cancel करें इससे पहले वाली वीडियो में हमने happy traders नाम की company में काम किया था और यहां हम एक नई कमपनी ABC traders ले रहे है जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि voucher numbering की 5 methods होती हैं जिसमें से कि पहली method आटोमेटिक पर काम करना हम बता चुके हैं दूसरी method है automatic manual override यह पहली और तीसरी method का combination है पहली method हम पहले ही समझा चुके हैं और इस वाली method को समझने के लिए पहले manual method को समझना ज़रूरी है जो की तीसरी method है इसलिए हम आपको दूसरी method की बज़ाए तीसरी method यानी manual के बारे में पहले समझा रहे हैं और इसके बाद फिर हम दूसरी method समझेंगे तो चलिए शिरू करते हैं यहाँ सबसे पहले हम sales voucher open कर लेते हैं यह देखिए sales voucher open हो गया है चुँकि हमने इस company में अभी तक एक भी sales voucher नहीं बनाया है इसलिए यहाँ पर voucher number में वन आ रहा है अब जैसे जैसे हम sales voucher बनाते जाएंगे voucher number एक के बाद 2, 3, 4 इस तरह से automatically आते जाएंगे अब यदि हम इन voucher number 1, 2, 3 को बदल कर कुछ और करना चाहें तो अभी हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि tally में by default voucher number की automatic method selected होती है पर यदि आप इस पर अपना control रखना चाहते हैं यानि manually कोई साभी voucher number टाइप करना चाहते हैं तो उसके लिए voucher numbering की method को automatic से बदल कर manual करना होगा और ऐसा करने के लिए voucher type alteration screen पर जाना होगा अभी हम gateway of tally पर हैं voucher type alteration screen पर जाने के लिए alter पर जाएं और फिर voucher type पर जाएं यहां से वो voucher type सेलेक करें जिसमें आप alteration करना चाहते हैं हम cells सेलेक कर रहे हैं अब हम enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं यह देखे यहां voucher numbering की 5 methods दिखाई पड़ रही हैं इसमें से हम manual सेलेक कर रहे हैं यह देखे इसे सेलेक करते ही नीचे एक नया option prevent duplicates आ गया है हम इसे yes कर रहे हैं इसे yes करने से क्या होता है यह हम आपको आगे बताएंगे अब हम इसे save कर लेते हैं चलिए अब हम cells voucher पर चलते हैं और कुछ voucher बना कर देख लेते हैं यहां आप देख सकते हैं जब voucher numbering की automatic method selected थी तो यहां पर voucher number अपने आप ही आ रहा था पर अब चुकि हमने manual method ले ली है तो यहां पर voucher number हमको manually type करना होंगे अब चुकि यह हमारा पहला invoice है तो यहां पर हम voucher number 1 type कर रहे हैं अब पूरा voucher बना लेंगे यह देखे हमने पहला voucher create कर लिया है अब दूसरा voucher बनाने के लिए भी यहां हमें अगला voucher number type करना होगा यानि अब सारे voucher के numbers हमें manually ही type करने होंगे हमने one और two number voucher बना लिये हैं अब यदि हम गलती से फिर से दो number type करके आगे पढ़ते हैं तो देखिए एक error आ रही है duplicate voucher number यानि आप इस number का voucher पहले ही बना चुके हैं और यह error इसलिए आ रही है क्योंकि हमने manual method को select करते समय prevent duplicates option को yes किया था यदि हमने इस option को no ही रहने दिया होता और हम पहले से बने हुए voucher number का ही कोई और voucher बनाते तो इस तरह की warning नहीं आती और voucher भी save हो जाता जैसे हमने 5 number का voucher बना लिया है और गलती से फिर से 5 number का voucher बनाने जाएंगे तो वो आसानी से बन जाएगा पर accounting के principle के हिसाब से एक ही number की दो बिल नहीं हो सकती इसी समस्या से बशने के लिए हमें prevent duplicates option को yes रखना चाहिए यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें यदि आपने manual method select कर ली है और prevent duplicates option को enable नहीं किया और कुछ voucher बना लिये है तो उसके बाद यदि आप इस option को enable करना यानि इसको yes करना चाहेंगे तो वो enable नहीं होगा इसलिए manual method select करते ही इस option को ज़रूर enable कर लें चलिए अब आगे बढ़ते हैं और कुछ अनने बातों को समझने के लिए हमने इसके पहले पार्ट में happy traders में जो काम किया था उसे open कर लेते हैं और इसमें voucher type alteration screen पर चलते हैं यह देखिए इसमें हमने automatic method उप्योग की थी और कुछ voucher भी बना लिये थे अब यदि हम इस method को बदल कर manual select करते हैं तो इस तरह का message आएगा इस message का अर्थ यह है कि यदि आप voucher numbering की जो method उसे change करते हैं तो अभी तक जितने भी transactions record हो चुके हैं उन सभी के voucher number पर इसका प्रभाव पड़ेगा हम इस message को ignore करते हुए yes कर लेंगे यह देखिए अब हमारा cursor prevent duplicates option पर नहीं आ रहा है इसका मतलब है अब हम इस option को चालू नहीं कर सकते हम इन changes को save कर लेते हैं और day book पर चलते हैं देखिए इस change का प्रभाव यह हुआ कि हमने इस financial year में जतने भी voucher बनाए थे उन सभी के voucher number हट गए हैं यानि सारे voucher में से voucher number वाली field blank हो गई है यहां एक बात का और ध्यान रखें कि इस तरह के changes करने पर यदि आपने पिछले वर्षों में भी इस company में काम किया होगा तो उनके voucher number भी चले जाएंगे इस problem का हल यह है कि आप अपनी company में एक नया voucher type जैसे कि sales, manual या अन्य किसी नाम से बना ले और उसमें numbering method automatic के स्थान पर manual सिलेक कर ले और फिर उसमें voucher बनाए नया voucher कैसे बनाते हैं यह हम आपको अपनी वीडियो number 91 voucher type and voucher class में बता चुके हैं त्यान रखें यदि आप कोई नई company बनाते हैं और उसमें शुरू से ही manual method रखते हैं तो फिर इस तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी चले बात करते हैं manual voucher numbering का उपयोग करने से होने वाले lab के बारे में इसका फाइदा यह है कि हमने जो vouchers record किये हैं यदि उनमें से बीच के किसी voucher को delete कर देते हैं या बीच में कोई number छूट गया है यानि खाली है और आप उस पर नया voucher बना देते हैं तो अन्य किसी voucher के numbers पर इसका कोई effect नहीं पड़ता है इस method का एक disadvantage भी है वो यह कि vouchers बनाते समय यदि हम बीच का कोई voucher number skip कर देते हैं तो tally की तरफ से हमें किसी भी प्रकार की कोई warning नहीं मिलती है जैसे हमने एक, दो, तीन, चार number तक voucher बनाए और उसके बाद सीधे 11 number टाइप कर दिया तो tally पीच के numbers छोड़कर 11 number का voucher बना देगा और आपको कोई warning भी नहीं मिलेगी तो ये तो थी तीसरी method अब बात करते हैं दूसरी method automatic manual override की ये method पहली method जो की automatic है और तीसरी method जो की manual है उनका combination है यानि दोनु methods को मिला कर इसे बनाया गया है जैसा कि आपको पता है automatic में tally अपने आप से ही voucher number एक के बाद 2, दो के बाद 3 यानि क्रम में number देते जाता है इसी तरह हमने manual में देखा था कि voucher के number का पूरा control हमारे पास होता है इसमें आप अपनी सुविधा के अनुसार voucher पर number type कर सकते हैं अब ये जो दूसरी method है जो की automatic और manual का combination है इसमें voucher number तो automatic आते हैं पर यदि आप उन्हें बदलना चाहें तो manually बदल भी सकते हैं यहाँ इस method को समझने के लिए हम एक और नई company Sun Enterprises ले रहे हैं आईए अब देखते हैं कि automatic manual override method कैसे काम करती है उसके लिए हम voucher type alteration screen पर चलते हैं अब यहाँ हम automatic manual override select कर लेंगे अब हम prevent duplicates option को भी yes कर लेंगे इसके बाद अगला option है use advanced configuration इसके बारे में हम आपको इसके पहले part में बता चुके हैं यदि आप इस option का उप्योग करना चाहते हैं तो इसे yes कर लें हम इसे no ही रहने दे रहे हैं और अब यह save कर लेते हैं चलिए अब voucher creation screen पर चलते हैं यह देखिए अब voucher number one अपने आप आ रहा है हम इसे change करके two, three या कोई और number दे सकते हैं हम वापस one कर लेते हैं और पूरा voucher बना लेते हैं देखिए अब voucher number one बनने के बाद two भी अपने आ पा रहा है यह हम पूरा voucher बना रहे हैं अब यह देखिए अगला voucher number three आ रहा है अब मालेज यह हम इसे change कर देना चाहते हैं तो manually हम इसको 10 कर देते हैं और पूरा voucher बना लेते हैं अब देखिए चुकि अभी हमने voucher number 10 डाला था तो अगला voucher number automatically 11 आ रहा है तो यहां हम आपको यह बताना चाहते हैं कि यदि हम गलती से या किसी और कारण से जो भी numbering चल रहे हैं उसको छोड़ कर आगे का किसी और number का voucher बना लेते हैं तो tally उस number के voucher को भी accept कर लेता है और उसके बाद voucher numbering उसी के आगे के number से शुरू कर देता है अब आगे बढ़ते हैं और कुछ और बाते समझ लेते हैं यदि हमने पिछले financial year या इस financial year में automatic numbering method द्वारा कुछ vouchers बना लिये हैं और अब automatic manual override method को select करते हैं तो जैसा कि आपने manual method में देखा था उसी तरह यहां भी पिछले सभी vouchers की numbering गड़बड हो जाएगी इसका भी solution वही है कि आप अपनी company में एक नया voucher type जैसे कि cells, auto, oblique manual या किसी और नाम से नया voucher type बना लें और उसमें automatic की स्थान पर automatic manual override method को select कर लें और फिर उसमें voucher बनाएं नया voucher कैसे बनाते हैं यह हम आपको पहले ही बता चुके हैं हाँ, यदि आप कोई नई company बनाते हैं और उसमें शुरू से ही automatic manual override method को select करते हैं तो इस तरह की कोई दिक्कत आपको नहीं आईगी चलिए अब बात करते हैं उन सभी फायदों की जो की automatic manual override numbering का उपयोग करने से होते हैं पहला फायदा तो यह कि इसमें automatic method की तरह ही numbering आती है दूसरा, manual method की तरह इसमें voucher number पर आपका पूरा control रहता है तीसरा, हमने जो vouchers record किये हैं यदि उन में से बीच के किसी voucher को delete कर देते हैं या बीच में कोई number छूट गया है यानि खाली है और आप उस पर नया voucher बना देते हैं तो अन्य किसी voucher के number पर इसका कोई effect नहीं पड़ेगा इस method का एक disadvantage भी है वो ये कि vouchers बनाते समय यदि हम बीच के कोई voucher number स्किप कर देते हैं तो टैली की तरफ से हमें किसी भी प्रकार की कोई warning नहीं मिलती है जैसे कि हमने 1,2,3,4 number तक voucher बनाए और उसके बाद सीधे 11 number टाइप कर दिया तो टैली बीच के numbers छोड़ कर 11 number का voucher बना देगा और आगे की numbering उसके आगे शुरू हो जाएगी तो अभी आपने देखा कि automatic manual override method किस तरह से काम करती है चलिए अब बात करते हैं चौथी method की जो है multi-user auto इसके लिए हम वापस voucher type alteration screen पर चलते हैं सामने ता हम education version या single user license जो की silver license होता है उस पर काम करते हैं पर कई लोगों के यहां multi-user license यानी gold license पर काम होता है ये method उन्हीं के लिए उपयोगी है और इसलिए इस method का नाम भी multi-user auto है इसके उपयोग को हम एक उधारण से समझ लेते हैं माल लेजिए हम multi-user पर काम कर रहे हैं और हमारे पास cells की entry करने के लिए तीन operators हैं मोहन, सोहन और मुकेश अब ये तीनों एक ही समय पर cells की entry कर रहे हैं और तीनों की computer पर cells voucher का number 25 आ रहा है यदि मोहन ने सबसे पहले cells की entry पास कर दी तो 25 नमबर का voucher तो save हो गया और जब सोहन और मुकेश प्रयास करते हैं तो उन्हें टली की तरफ से एक warning आती है कि voucher number 25 पहले ही उप्योग किया जा चुका है नया number 26 होगा यदि आप चाहते हैं कि इस तरह की कोई warning ना आए और अपने आप आगे के number पर voucher save हो जाए तो आप इस option का उप्योग कर सकते हैं इसका उप्योग करने से self voucher number के सामने number की जगह पर auto लिखा हुआ आएगा और तीनों users बिना किसी warning के entry पास कर सकेंगे चलिए अब बात करते हैं पांचवी method none की इसका हमें कोई उप्योग नहीं है क्योंकि यदि हम none select करते हैं तो voucher पर कोई number ही नहीं आएगा यानि none select करने पर जैसा कि आप देख रहे हैं voucher numbering का option ही बंद हो गया है त्यान रखें तैली पर बिल बनाते समय बिल पर number आना ज़रूरी है क्योंकि बिना बिल नंबर के customer को बिल देने का कोई मतलब ही नहीं है जब हम कोई व्यापार करते हैं तो प्राया हमारी books में जो inventory यानि स्टॉक होता है और वास्तव में यानि actual में हमारी दुकान या go down में जो स्टॉक होता है उनमें कई स्टॉक आइटम्स तो आपस में मैच होते हैं कई स्टॉक आइटम्स आपस में मैच नहीं होते जैसे कि हमारी books में keyboard 10 नग है जबकि हमारे showroom में actual stock 9 नग ही है पस स्टॉक आइटम्स के इस difference को दूर करने के लिए physical stock voucher का उप्योग किया जाता है यहाँ पर एक महतबुन बात का ध्यान रखें कि जब भी इस तरह का difference आता है तो हमें सीधे physical stock voucher में इसके entry नहीं करनी चाहिए पहले difference के कारण ढूरना चाहिए आपको समझाने के लिए कुछ कारण हम आगे discuss करेंगे कारण ढूरने के बाद उनके solution का प्रयास करना चाहिए और जब हम उसका समाधान नहीं कर पाएं तब इस voucher का उप्योग करना चाहिए तो चलिए हम difference के क्या कारण होते हैं वो देख लेते हैं कई बार जब हम कोई माल खरीते हैं और जब वो हमारे यां आता है तो हम बिल में दी गई quantity से उसे मिला कर देखते हैं पर कई बार गल्ती से या कहीं भूल से हम उसे ठीक से नहीं मिला पाते और दोनों में difference आ जाता है जैसे कि हमें बिल प्राप्त हुआ 10 कीबोर्ड का और actually हमें 9 या 11 कीबोर्ड प्राप्त हुए और उस समय हमें ये बात ध्यान ही नहीं रही बिल्कुल इसके विपरी जब हम माल बेचते हैं तो उसकी delivery करते समय भी हमसे इस तरह की गल्पी हो सकती है कई बार ऐसा भी होता है कि माल खरीदते समय बिल में एक से ज़्यादा आइटम्स होते हैं और जब हमें माल प्राप्त होता है तो हम उन सभी आइटम्स की टोटल क्वांटिटी चेक करके माल रख लेते हैं जबकि उन में से कुछ आइटम कम और कुछ ज्यादा होते हैं पर इस बात पर हमारा ध्यान नहीं जाता जैसे हमें बिल प्राप्त हुआ 10 कीबोड का और 20 माउस का इनका टोटल है 30 अब जब हमें माल प्राप्त हुआ तो हमने टोटल 30 नग चेक करके रख लिए जबकि वो 9 कीबोड और 21 माउस थे और ये बात हमारी जानकारी में नहीं आई यदि जानकारी में आ जाती तो हम supplier को बोलकर माल बदलवा लेते इसके ठीक विपरीद जब हम माल बेशते हैं तो उसकी delivery करते समय भी हमसे इस तरह की गलती हो सकती है कई बार ऐसा होता है कि हमारे एक से ज्यादा go-downs होते हैं और हम अपनी books में किसी एक go-down में stock item की entry कर देते हैं और वो stock item तूसरे go-down में रख देते हैं अगला कारिन है कई बार ऐसा होता है कि जब माल आता है और उसमें से कुछ माल damage होता है तो हम गाड़ी वाले को उसी समय वो माल वापस कर देते हैं पर अपने record में entry करना भूल जाते हैं कई बार ऐसा होता है कि हमारी कर्मचारियों में से ही कोई कर्मचारी चोरी कर लेता है इसके बारे में भी हमें तब मालूम पड़ता है जब हम stock verification करते हैं और फिर हम उस कर्मचारी का पता लगाने का प्रयास करते हैं और जब हम पता नहीं लगा पाते कि चोरी किस ने की है तब इस voucher का उप्योग करते हैं कई बार ऐसा भी होता है कि physical stock check करने वाला व्यक्ति stock check करने में गलती कर देता है और यदि हमें ऐसा लगता है तो हमें दोबारा physical stock check करवाना चाहिए कई बार ये भी होता है कि हमारी कर्मचारी पर काम का पोज ज्यादा होता है या वो आलसी विक्ति भी हो सकता है ऐसे इस्थिती में वो माल तो गोडाउन में रखवा लेता है पर बुक्स में उसकी एंट्री नहीं करता यानि बिल्की पोस्टिंग ही नहीं करता है इसे तरह के अन्य कुछ और भी कारण हो सकते हैं जिनसे हमारी भुक्स में जो स्टॉक होता है और एक्चुल में जो स्टॉक होता है उन में डिफरेंस आ सकता है। इसके लिए वियफसाय में जरूरी है कि आप अपनी जरूरत अनुसार या मंथली या क्वाटरली अपनी बुक्स के स्टॉक को और अपने यहां उपलब्द एक्शुल स्टॉक को आपस में मैच करते रहें और यदि डिफरेंस आ रहा है तो उसके संभावित कारणों का अध्यन करें और इस तरह की गलती को दूर करने का प्रयत्न करें यदि इसके बाद भी गलती हो रही हो तो भौतिक स्टॉक सत्यापन वाउचर यानि फिजिकल स्टॉक वरिफिकेशन वाउचर की सहायता से उसे दूर करें तो चलिए देखते हैं ये काम कैसे किया जाता है इसके लिए हमने एक कम्पनी कम्प्यूटर हाउस ओपन कर रखी है इसमें हम कम्प्यूटर पार्ट्स का व्यापार करते हैं फिजिकल स्टॉक वरिफिकेशन को समझने के लिए पहले हम अपनी स्टॉक समरी देख लेते हैं देखिए अभी यहां दिखाई पढ़ रहा है कि हमारे यहां कौन से आइटम का कितना स्टॉक है यह हम कह सकते हैं कि हमारी बुक्स में कौन सा आइटम कितने स्टॉक में है अब हमने अपनी दुकान का जो एक्चॉल स्टॉक है वो चेक किया और उसकी डिटेल्स भी इसके सामने रख देते हैं यह देखिए इन दोनों में जो आइटम्स दिखाई पढ़ रहे हैं उनमें से बाकी आइटम्स का स्टॉक तो बराबर है पर बुक्स में कीबोर्ड्स 10 नग हैं जबकि हमारे शो रूम में एक्चॉल स्टॉक में यह 9 नग ही है इसे तरह बुक्स में माउस 100 नग हैं जबकि शो रूम में एक्चॉल स्टॉक में यह 102 नग है हम स्टॉक में यह जो डिफरेंस देख रहे हैं इसे ठीक करना ज़रूरी है ठीक करना क्यूं जरूरी है इसके भी कुछ कारण आपको बता देते हैं कई बार ऐसा होता है कि हमने अपनी बुक्स में स्टॉक देखकर किसी कस्टमर से बड़ा ओडर ले लिया और बिल बना दिया फिर जब हम डिलिवरी करने लगे तो मालूम पड़ा कि अक्चुल स्टॉक में तो हमारे पास उतना स्टॉक है ही नहीं जितने का हमने बिल बना दिया है जैसे कि हमने अपनी बुक्स में स्टॉक देखकर 10 कीबोर्ड का ओडर ले लिया और जब डिलिवरी करने गए तो पता चला कि अक्चुल में हमारे स्टॉक में केवल 6 की बोजसी है ऐसी स्थिति में कस्टमर हमसे नाराज हो जाएगा और उससे हमारे संबंध भी खराब होंगे कई सरकारी जाच में भी बुक्स के स्टॉक से एक्चुल स्टॉक मिलाया जाता है और यदि आपके स्टॉक में डिफरेंस पाया जाता है तो कानूनी कारवाई भी हो सकती है जब वर्ष की अंत में हम अपनी बुक्स क्लोस करते हैं तब वहां टैली हमें क्लोजिंग स्टॉक आटोमेटिकली दे दिता है और हम उसे सही मान कर अपनी बुक्स क्लोस कर देते हैं पर मान लीजे कि हमारा actual stock कुछ और है और टैली कुछ और बता रहा है तो हम टैली के closing stock को सही कैसे मान सकते हैं और यदि सही मान भी लेते हैं तो यह accounting के principle के हिसाब से गल्लत होगा इसलिए ज़रूरी है कि आप books close करने के पहले actual stock से अपनी books के stock को मिला लें उसके बाद ही closing का काम करें जिन companies में stock audit होता है वहाँ actual यानि physical stock को भी verify किया जाता है इसलिए भी actual stock और हमारी books का stock दोनों match होना ज़रूरी है इसी तरह के कुछ और भी कारण हो सकते हैं जिनकी वज़र से हमारी books का stock और actual stock मैच होना ज़रूरी है तो आईए देखते हैं कि इस difference को कैसे ठीक करें इसके लिए हमें physical stock का voucher उपन करना होगा जो कि अभी inactive है तो पहले उसे activate कर लेते हैं इसके लिए पहले हम go to पर जाएंगे यहां से create voucher पर जाएंगे अब F10 प्रेस करेंगे यहां show inactive पर जाकर enter प्रेस करेंगे अब नीचे physical stock पर जाकर enter प्रेस करेंगे यह देखे इस तरह का message आएगा इस message में लिखा है आपको physical stock voucher type को activate करने की ज़रूरत है क्या इसे अभी activate कर दें हम इसे yes कर रहे हैं यह देखे yes करते ही inventory vouchers के अंतरगत इत नया voucher physical stock के नाम से open हो गया है अभी हम आगे समझने के लिए इसकी जग़र पर receipt voucher open कर रहे हैं ध्यान दें यदि कोई दूसरा voucher open है तो physical stock voucher को open करने के लिए या तो यहां जाकर के mouse से click करें और फिर physical stock पर जाकर mouse से click करें या फिर इसका shortcut control के साथ F7 प्रेस करें देखिए physical stock voucher open हो गया है इसमें उपर की और physical stock verification भी लिखा है यहां हमें वो date टाइप करनी होगी जिस दिन हमने stock verify किया है name of item में हम keyboard select कर रहे हैं item select करते ही यदि आपकी company में एक से ज्यादा go down होंगे तो यहां screen पर इस तरह से go down लिखा होगा साथ ही item select करने पर सभी go downs के नाम की list भी आ जाएगी आपको इस list में से वो go down select करना होगा जिसके stock में difference आ रहा है हमारा कोई go down नहीं है हमरे पास एक ही व्याफसाई किस्थल है इसलिए यहां न तो इस तरह से go down लिखा आ रहा है और नहीं कोई list आएगी इसे तरह यदि आपके company में batch wise details option चालू होगा तो यहां आपको उसकी details टाइप करना होगी हमारी company में यह option बंद है इसलिए mouse सीधे quantity वाली field पर आ गया है ध्यान रखें अब यहां हमें जो actual quantity है वो टाइप करना है यह देखें एंटरप्रेस करते ही हम अगली line में आ गये हैं अपने ध्यान दिया होगा कि इसमें हम amount field पर रुके ही नहीं क्योंकि हमें इसके amount से कोई मतलब नहीं है यहां हम दूसरा item mouse ले रहे है यहां उसकी actual quantity टाइप कर रहे है इसी तरह यदि आपके और items में difference है तो एकर करके उन्हें भी select कर लें अब हम narration में type करेंगे being stock verified in the voucher और इस voucher को save कर लेंगे हम escape key press करके वापस stock summary पर आ गए है यह देखें अब हमारी books का stock और actual stock same है हम keyboard पर जाकर enterprise कर रहे है यहां जुलाई माहा पर जाकर enterprise करेंगे यह देखें हमने physical stock voucher से एक quantity कम की थी जो कि यहां दिखाई पड़ रही है साथ ही पहले यहां 10 items की value आ रही थी जिसमें से एक item की value अपने आप कम हो गई है और अब 9 की value आ रही है अब हम mouse पर जाकर enterprise कर रहे है यह देखें यहां पहले 100 नक की value आ रही थी जिसमें 2 item की value अपने आप बढ़ गई है और अब 102 नक की value आ रही है कहने का मतलब यह है कि जिस तरह से हमने stock में changes किये हैं उस एसाब से value भी अपने आप change हो गई है सबसे पहले देखते हैं कि batch wise details क्या होती है आपने खाने पीने की वस्तू या फिर दवाईयों पर batch number लिखा देखा होगा अब आप में से कुछ लोगों को तो पता होगा कि यह क्या होता है और हो सकता है कुछ को पता ना हो तो हम आपको बता देते हैं कि batch का आर्थ होता है समू या खेप यानि कि ग्रुप तो batch number का आर्थ होगा किसी ग्रुप या किसी खेप को दिया जाने वाला number इसे हम एक उधारण से समझ लेते हैं मान लीजे कि हमारा एक साबुन बनाने का कारखाना है जिसमें हम एक बार में कई वस्तूओं जैसे ओयल, कास्टिक सोडा, इत्यादी को एक साथ मिला करके साबुन तयार करते हैं तो इस तरह एक बार में यानि कि एक lot में हम जितने भी साबुन तयार करेंगे उनके पैचान के लिए उस lot को एक unique number दे देते हैं बस ये unique number ही batch number के नाम से जाना जाता है कई बार batch number को lot number भी कहते हैं इस batch number के साथ में उस batch से संबंधित सभी महतपुन डिटेल्स होती हैं जैसे कि वो product कब manufacture हुआ है, कब expire होगा इस batch को बनाने के लिए कौन-कौन से raw material का उपयोग किया गया है इत्यादी चलिए अब देखते हैं कि इस batch number का क्या उपयोग है batch number का मुख्य उपयोग ऐसे products के लिए किया जाता है जिने हम consume करते हैं यानि जिनका उपयोग हम अपने लिए करते हैं जैसे कि medicines, खाने की चीज़ें जैसे packed food items, शरीर पर लगाने वाली cream, cosmetics, सत्यादी ये ऐसे products हैं जो बहुत अधिक लंबे समय तक नहीं चल सकते यानि ये एक निश्यत अवधी के बाद खराब हो जाते हैं इसलिए इन पर batch number के साथ इनकी manufacturing date और expiry date लिखना अनिवार्य है ताकि अगर वो product expire हो जाए, यानि खराब हो जाए, तो हम उसके इस्तेमाल से बच जाएं इसके अलाबा फसलों पर चिड़के जाने वाले कीट नाशक और खर्पतवार नाशक यदि इने भी हम खराब होने के बाद उपियो करते हैं, तो फसलों पर इनका प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है इसलिए इन पर भी batch number यान ये details लिखी होती है इसका दूसरा फाइदा ये है कि कभी किसी product में अगर कोई शिकायत आती है तो manufacturer यानी नर्माता batch number से अपने पूरे record को track करके उसने जहां जहां ये product बेचा होता है, वहां से उसे वापस मगवा सकता है साथ ही अपने record से ये जानकारी भी प्राप्त कर सकता है कि उसने इस batch को बनाने के लिए कौन से raw material का उपयोग किया था, या process में कहां गलती हुई है या फिर जो raw material खरीदा था, उसकी quality में कुछ mistake थी क्या, जिसकी वज़े से ये batch बिगड गया इसके अलावा कुछ products ऐसे भी होते हैं, जिन पर सिर्फ batch number ही होते हैं और कुछ पर batch number के साथ manufacturing date भी लिखी होती है, जैसे गाड़ी के spare parts तो ये तो हमने आपको बताया कि in details से सामाने लोगों को, यानि consumers को, और manufacturers को क्या फायदा है अब हम ये देखते हैं कि किसी व्यापारी को batch number से record रखने से क्या फायदा होता है सबसे पहला फायदा तो ये है कि इससे हमें ये जानकारी मिल जाती है कि product कब expire हो रहा है जो product expiry date के करीब हैं, उसे discount price पर बेचने के लिए प्रयास किये जा सकते हैं यदि product expire हो गया है, तो हम उसे बेच नहीं सकते ऐसी स्थिती में हम उस expired product को supplier को वापिस कर सकते हैं या फिर उसे मुख्य वेवसाय स्थान से ऐसी location जहां पर कि हम खराब माल रखते हैं वहाँ पर ले जाकर रख सकते हैं जिससे गलती से भी वो बेचने में न आए तो चलिए अब हम देखते हैं कि टैली में batch wise details कैसे maintain की जाती है इसके लिए हमने पहले से ही एक company रमन traders के नाम से बना रखी है इसमें हमने purchase, sales, suppliers, customers, इत्यादी के ledgers बना रखे हैं साथ ही units भी बना रखी हैं batch wise details को maintain करने के लिए सबसे पहले हमें F11 की press करके company features screen पर जाना होगा यहां हमें एक feature चालू करना होगा उसके लिए पहले show more features को yes करेंगे अब enter press करते हुए नीचे आएंगे और enable batches option को yes करेंगे जैसे ही हम इसे yes करते हैं इसके नीचे maintain expiry date for batches को option भी activate हो जाता है इसे भी yes कर देंगे और अब इस screen को save कर लेंगे हमने 1 June 2022 को HCL Pharmacy से यहां पर यह दिखाई दे रहे product खरीदे तो चलिए अब हम purchase voucher पर चलते हैं और इसकी entry कर लेते हैं तो सबसे पहले voucher की date type करेंगे उसके बाद supplier invoice number और उसकी date type करेंगे यहां पर हम party select करेंगे यहां purchase account अब हमें item select करना है चुकि यह item बना हुआ नहीं है तो इसे create कर लेते हैं name में type करें crow scene 250 mg under में primary ही रहने दें अब चुकि हमारा दवाईयों का wholesale का business है हम दवाईया boxes में खरीते हैं और boxes में ही पेश देते हैं इसलिए यहां हमने एक ही unit boxes की बना रखी है हम इसे select कर लेते हैं अगर हमारा business retail का होता तो हम boxes, strip और tablets तीनों की compound unit बना कर यहां पर उसका उप्योग करते compound unit कैसे बनाई जाती है, उसका उप्योग कैसे किया जाता है यह हम आपको teleprime की video number 53 में बता चुके हैं अब additional details में हमें maintain in batches का option दिखाई दे रहा है यहां पर एक बात ध्यान रखें, अगर company features screen पर enable batches yes होने के बाद भी, यहां पर यह option show नहीं हो रहा है तो फिर आप यहां F12 की press करें और maintain stock items in batches option को yes कर लें हमारे यहां पर तो यह already yes है, इसलिए हम वापस पीछे चलते हैं अब हम इसे yes कर देते हैं, जैसे ही हम इसे yes करते हैं, इसके नीचे दो options track date of manufacturing और use expiry dates और आ गए हैं track date of manufacturing को यदि हम यहां पर yes कर देते हैं, तो voucher entry करते समय हम इस item की manufacturing date डाल सकते हैं और उसे track कर सकते हैं, हम इसे yes कर रहे हैं दूसरा है use expiry dates, यदि हम इसे yes करते हैं, तो voucher entry करते समय हम इस item की expiry date set कर सकते हैं हम इसे भी yes कर रहे हैं, अब हम इस item को save कर लेते हैं यह देखे, screen save करते ही stock item allocations screen आ रही है हम आगे बढ़ने से पहले आपको फिर से purchase bill दिखा देते हैं यह देखे, इसमें crocine 250 mg के हमने 15 boxes खरीदे हैं और यह माल दो अलग अलग batch का आया है तो आईए देखते हैं इसकी entry कैसे करेंगे यह जो stock item allocation screen आ रही है, इसमें यहाँ पर हमें list of active batches में से इस item का batch number सेलेक करना है, पर चुकि batch number पहले से बना हुआ नहीं है तो यहाँ हम new number पर enter press करेंगे अब यहाँ पर item का batch number टाइप करेंगे और enter press करेंगे अब यहाँ पर इस batch में कितनी quantity है वो type करेंगे और enter press करेंगे यहाँ पर rate type कर देंगे और enter press करके आगे बढ़ेंगे यह देखिए यहाँ पर manufacturing date के नीचे जून 2022 लिखा हुआ आ रहा है जून 2022 इसलिए लिखा है क्योंकि हम यह voucher जून में बना रहे हैं हम इससे बदल कर बिल के अनुसार batch की manufacturing date टाइप कर देंगे और यहाँ पर expiry date टाइप कर देंगे अब enter press करेंगे यहाँ हम आपको बता दें कि आप यहाँ date की जगह पर days, months या year भी लिख सकते हैं उदारन के लिए यहां हमें 90 days लिखना है तो 90 लिख करके enter press करेंगे यह देखे 90 days आ गये हैं यदि 6 months चाहिए तो यहाँ पर 6 के साथ M लिख करके enter press कर दें आप देख सकते हैं 6 months यहाँ पर आ गया है और यदि 2 years चाहिए तो 2 के साथ Y लिख करके enter press कर दें यह 2 years आ गया है अब हम वापस date type कर देते हैं क्योंकि हमको वही चाहिए जैसे ही हमने enter press किया टैली फिर से batch या lot number डालने के लिए कह रहा है और ऐसा इसलिए क्योंकि हम जो माल purchase करते हैं उसमें जरूरी नहीं है कि एक ही batch number का product हो एक ही product अलग-अलग batch numbers के भी हो सकते हैं और उनकी manufacturing और expiry date भी अलग-अलग हो सकती है और जैसा कि आप इस bill में देख रहे हैं यहाँ पर भी ऐसा ही है इसलिए हम फिर से new number पर enter press कर रहे हैं अब यहाँ पर हम दूसरा batch number टाइप करेंगे और फिर पहले बताय अनुसार सारी details टाइप कर देंगे तो इस तरह हमने crossine 250 mg के 15 box खरीदे हैं जिनकी batches की details हमने यहाँ पर टाइप कर दी है इनके अलावा यह item हमने किसी और batch का नहीं खरीदा है इसलिए enter press करेंगे और end of list सिलेक कर लेंगे अब हम दूसरे item paracetamol 500 mg को create करके उसकी detail भी इसी तरह से डाल देते हैं इसी तरह अगर हमने कोई और items भी purchase किये होते तो वो भी हम select कर लेते पर चुके हमने कोई और item purchase नहीं किया है इसलिए अब हम इस voucher को save कर लेते हैं अब हमने जो purchase की है उसकी batch wise report देख लेते हैं यहाँ पर हम आपको एक बात बता दें कि हमारे पास कौन सा माल कितना stock है इसके report तो हम stock समरी द्वारा देख सकते हैं पर यदि हम stock report को batch wise details के अनुसार देखना चाहते हैं यानि हम यह देखना चाहते हैं कि हमारे पास कौन सा product कितनी quantity में है वो कब manufacture हुआ है उसकी expiry date क्या है ताकि हम उसे expire होने से पहले बेच सकें तो उसके लिए हमें batch summary देखनी होगी batch summary देखने के दो तरीके हैं पहला अभी हम gateway of tally पर हैं तो यहां से हमें display more reports पर जाना होगा अब यहां से inventory books पर जाएंगे और फिर batch पर जाकर enter press करेंगे enter press करते ही हमें इस तरह की screen दिखाई देगी इसमें name of item में हमें इस list में से वो item सेलेक करना है जिसकी हम batch summary देखना चाहते हैं तो यहां पर हम cross scene 250 mg सेलेक कर रहे हैं यह देखें item सेलेक करते ही list of batches आ रही है इसमें हमें इस item की जितनी भी batches आई होंगी चाहे उसका माल अब stock में हो या न हो पर उन सभी की details यहां पर दिखाई पड़ती है अब इसमें से हम जिस batch की और ज्यादा details देखना चाहते हैं उस पर जाकर enterprise कर देंगे हम CRN101 पर जाकर enterprise कर रहे हैं यह देखें इस item की इस batch की सारी details यहां पर दिखाई दे रही है जासे के इस batch की manufacturing date क्या है expiry date क्या है, किस से माल purchase किया है, कितनी quantity में purchase किया है इत्यादी यदि हमने इस batch का item किसी को sell किया होता तो उसकी भी details यहां पर दिखाई देती इसके अलावा अब हमारे पास कितना closing stock है यह भी दिखाई दे रहा है अब यदि हम इस item की सभी batches की details एक साथ देखना चाहते हैं तो उसके लिए यहां batch wise पर click करेंगे या फिर F8 की press करेंगे अब F12 की press करेंगे और यहां पर हमें जिन options की जरूरत होगी उन्हें yes कर लेंगे यह देखे हम इस तरह से configuration कर रहे हैं अब इस screen को save कर लेते हैं यह देखे अब हमें इस item की सभी batches की पूरी जानकारी दिखाई दे रही है अब हम इस report तक पहुँचने का दूसरा तरीका भी देख लेते हैं यदि हम tally में कोई काम कर रहे हैं और यह report देखना चाहते हैं तो go to पर जाए फिर search बार में type करें batch और यहां से batch summary पर चले जाए अब हम वापस पीछे चलते हैं चलिए अब हम gateway of tally पर चलते हैं अब हम एक cells की entry करके देख लेते हैं हमने 2 जून सन 2022 को A1 medical store को crocin 250 mg के 8 box और paracetamol 500 mg का 1 box बेचा तो चलिए इसके entry करके देखते हैं सबसे पहले date change करेंगे अब party का laser select करेंगे अब cells laser select करेंगे अब item में पहले हम crocin 250 mg सेलेक करेंगे यह देखे आइटम सेलेक करते ही हमारे सामने batch सेलेक करने का option आ रहा है यहां हमें batch सेलेक करने से पहले यह देखना होगा कि कौन सा batch पहले expire हो रहा है जो batch पहले expire हो रहा होगा हम उस batch के item को पहले बेचेंगे यहां पर आप देख सकते हैं CRN 222 नंबर वाली batch चार अगस्त को expire हो रही है इसलिए इसे हम पहले सेलेक कर रहे हैं अब हम quantity पर आ गए हैं चूंकि हमें इस पार्टी को टोटल 8 boxes सेल करना हैं पर इससे पहले वाली स्क्रीन में हमने देखा था कि इस batch में तो हमारे पास केवल 5 boxes ही हैं तो यहां quantity में हम 5 type करेंगे और यहां पर rate type कर देंगे यह देखें यहां पर manufacturing date और expiry date अपने आप आ रही है अब हम enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं अब हमारे सामने फिर से batch सेलेक करने का option आ रहा है अब यहां पर ध्यान दें हमने CRN 222 के सारे boxes सेल कर दिये हैं पर अभी हमें 3 boxes और चाहिए तो इन्हें हम इस batch में से सेल कर देते हैं अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे और अब end of list सेलेक कर लेंगे इसी तरह से paracetamol 500 mg को सेलेक करके उसकी details भी type कर देंगे अब इस voucher को save कर लेंगे चलिए अब हम इसका print preview देख लेते हैं उसके लिए पहले page up key प्रेस करेंगे फिर control के साथ P प्रेस करेंगे और अब I प्रेस करेंगे आप देख सकते हैं बिल में हमें आइटम के नीचे उसका patch number, manufacturing date और expiry date भी दिखाई दे रही है चलिए अब हम एक और sales bill बना करके देख लेते हैं मार लेजे हमने 2 सितंबर को A1 medical store को crossine 250 mg के दो boxes sell किये अब इसके entry कर लेते हैं सबसे पहले date change कर लेंगे अब हमें item select करना है यह देखें यहां list में हमें crossine 250 mg के 7 boxes दिखाई दे रहे हैं यानि हमारे stock में अभी इस item के 7 boxes बचे हुए हैं हम इसे select कर लेते हैं पर यहां पर देखें इस item का कोई batch number ही नहीं दिखाई दे रहा है और ना ही उसकी कोई quantity दिखाई दे रही है जबकि अभी यह item select करते समय हमने देखा था कि हमारे पास crossine का stock है तो फिर यह problem क्यों आ रही है यह problem इसलिए आ रही है क्योंकि crossine 250 mg की जो batch हमारे पास stock में है वो 1 सितमबर 2022 को ही expire हो गई है जबकि bill हम बना रहे हैं 2 सितमबर को इसलिए tally ने इस batch पर restriction लगा दिया है अब हम इस batch का item sell नहीं कर सकते क्योंकि यह expire हो गया है batch wise detail हमेशा हमें expired product बेचने से बचाती है ताकि हम गलती से भी कोई expired product ना बेच दें अब हमारे पास crossine 250 mg के जो seven boxes है उन्हें हमने जिस supplier से खरीदा था उसे ही वापस कर देते हैं क्योंकि वे expire हो गए हैं तो चलिए अब हम इस purchase return के entry tally में कर लेते हैं हम आपको tally prime की video number 32 और 80 में बता चुके हैं कि purchase return यानि खरीदा हुआ माल किसी भी कारण से supplier को अगर हम वापस करते हैं तो इसकी entry हम debit note voucher में करते हैं तो चलिए हम debit note voucher open कर लेते हैं यह देखिए debit note voucher open हो गया है date में हम 2 सितंबर ही रहने देंगे यहाँ पर हम वो party select करेंगे जिससे हमने ये माल खरीदा था यहाँ original invoice number में हम जिस invoice का माल वापस कर रहे हैं उसका number type करेंगे और यहाँ पर उसकी date type कर देंगे अब purchase return का ledger select करेंगे अब जो माल वापस कर रहे हैं उससे select करेंगे यह देखिए जैसे हमने item select किया यहाँ पर भी पहले की तरह कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है तो पहले backspace की press करेंगे अब F12 press करके नीचे जाकर use expired batches for stock items option को yes कर देंगे इसे yes करने से tally हमें expired items की entry करने की permission दे देता है ध्यान रखें यह entry हम माल वापस करने के लिए कर रहे हैं अब इस screen को save कर लेंगे अब हमें expired batch crn101 के 7 boxes दिखाई दे रहे हैं हम पूरे 7 boxes ही return कर देते हैं enter press करते हुए आगे बढ़े यहां narration type करेंगे अब इस voucher को save कर लेंगे हमने expired माल वापस कर दिया है अब हम फिर से F12 प्रेस करके use expired batches for stock items option को no कर देते हैं ताकि कोई expired product बेचने में न आ जाए चलिए अब हम batch summary देख लेते हैं यहां पर हम पूरे वर्ष का period ले रहे हैं यह दिखे आप देख सकते हैं हमने hcl pharmacy को जो माल वापस किया है वो यहां पर दिखाई दे रहा है अब यहां closing stock में हमें zero box दिखाई दे रहा है यानि अब हमारे पास इस expired batch का कोई माल नहीं बचा है Stock aging analysis report के बारे में बात करने के पहले हम आपको बता दें कि business में reports क्यों important होती हैं जिस तरह blood test की report से हमें पता चलता है कि हमारे शरीर के अंदर क्या चल रहा है ठीक उसी तरह व्यापार की reports भी हमें हमारे व्यापार की आंतरे किस्थिती के बारे में जानकारी देती हैं इसे पहले video number 65 में हम outstanding report के aging analysis के बारे में बता चुके हैं उसमें हमने बताया था कि उस report की सहायता से आप अपने customers से समय पर वसूली कर पाते हैं साथ ही जिन suppliers को payment देना होता है उन्हें भी समय पर payment दे पाते हैं ठीक उसी तरह की inventory यानी stock से संबंधित एक report टैली हमें देता है जिसे हम stock aging analysis report कहते हैं ये report हमें ये बताती है कि हमारे यां कौन सा stock कितनी मात्रा में कितनी समय से रखा हुआ है अब सवाल ये कि इस report का फायदा क्या है आपको इसके फायदे समझाने के लिए हमने पहले से ही बिग बाजार के नाम से एक company बना रखी है जिसमें हमने कुछ transactions भी record कर लिये हैं अभी हम gateway of tally पर हैं प्राया हमें जब अपने यह देखना होता है कि कौन से माल का कितना stock है तो हम stock summary देखते हैं इसके बारे में हम आपको अपनी video number 40 और 41 में detail में बता चुके हैं यह देखिए इसमें दिखाई दे रहा है कि इस company में कौन-कौन से stock groups हैं और उनके अंदर कौन-कौन से stock items हैं और यहाँ इनका closing stock और उसका rate और value दिखाई पड़ रही है पर यदि यहाँ पर आप यह जानना चाहें कि कौन सा माल कितनी quantity में कितने समय से रखा हुआ है तो यह हमको यहाँ पर पता नहीं पड़ रहा है इसके लिए हमें stock aging analysis report पर जाना होगा इसके दो तरीके हैं पहला display more reports के लिए d press करें यहाँ पर statements of inventory के लिए e press करें और अब stock aging analysis के लिए a press करें यदि आप यहाँ पर दिखाई पड़ रहे सभी stock groups के अंदर बने stock items की reports एक साथ दिखना चाहते हैं तो primary पर जाकर enter press करें यह देखे stock aging analysis report दिखाई दे रही है अब हम दूसरा दरीका देख लेते हैं यदि आप tally में कहीं पर भी कोई काम कर रहे हैं और stock aging analysis report देखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको go to पर जाना होगा यहाँ पर type करें stock aging analysis और enter press करें यहाँ पर primary selected है हम enter press कर रहे हैं यह देखे हमारे सामने stock aging analysis report आ रही है यहाँ पर एक खास बात ध्यान रखें इसमें सबसे पहले F2 प्रेस करके आज तक का period सिलेक करें क्योंकि यदि आप गलत period की report देखेंगे तो वो आपके लिए काम की नहीं होगी हम आज तक की तारीख 31 December तक का period ले रहे हैं यह देखें इस report में left side में aged by date of purchase लिखा है इसका मतलब यह है कि आप यह जो report देख रहे हैं यह आपनी जो purchase की है उसकी तारीख के आधार पर आ रही है इसके बाद right side में सबसे उपर तारीख लिखी है इस और सभी stock items के नाम है और उनके आगे यह items कितनी quantity में stock में हैं यह लिखा है इसके बाद आप इस निशान के साथ 45 लिखा देख रहे हैं इसका मतलब यह है कि यह जो माल का stock है वो 0 से 45 days के बीच में purchase किया गया है इसके बाद वाले column में 45 से 90 days के बीच में की गई purchase दिखाई पड़ रही है इसी तरह 90 से 180 days और आखिर में 180 days या उससे ज्यादा पुरानी purchase दिखाई पड़ रही है आपको यह report पूरी दिखाई दे इसके लिए हम screen के font size को कम कर रहे हैं यह देखे अब पूरी report एक साथ दिखाई दे रही है अब हम वापस font size को पहले जैसा कर लेते हैं अब हम बात करते हैं कि इस report के फायदे क्या है इसे हम एक उदाहरण से समझ लेते हैं जैसे एक व्यापारी stock aging analysis report निकालता था और उसमें जो माल 45 दिन में sell नहीं होता था उसे वो 45 days के बाद अपनी purchase price पर बेश देता था और जो माल purchase price पर भी नहीं बिखता था उसे 90 days होने के बाद 10% कम यानी 10% के नुकसान पर sell कर देता था जब हमने व्यापारी से इसका कारण पूछा तो उसने बताया मैं ऐसा सोचता हूँ कि जो माल 45 days में नहीं बिका उसका क्या वरोसा कि वो आगे कब sell होगा इसलिए मैं हर निश्य तवधी के बाद उसका मुल्य और भी कम करके बेचने के लिए तयार रहता हूँ इस सोच के पीछे उसने जो कारण बताये वो इस तरह है पहली बात तो ये कि लंबे समय तक माल पड़े रहने से जो नुकसान होता है जैसे व्यापार करने के लिए बैंक से लोन ले रखा है तो जितने समय तक माल sell नहीं होता है उस माल पर ब्याश तो लगता ही है और इस ब्याश से प्रते दिन माल की लागत बढ़ती जाती है दूसरी बात माल न बिकने से जो कैपिटल ब्लॉक है उसकी वज़े से नया माल नहीं खरीद पाते तीसरी बात यदि लंबे समय तक बगएर बिका माल ज्यादा कौँटिटी में स्टॉक में रहता है तो निश्यत रूप से उसे रखने के लिए ज्यादा जगर जैसे गोडाउंस वगेरा की ज़रूरत बढ़ जाती है और गोडाउंस को मैनेज करने के लिए एक्स्ट्रा मेन पावर की ज़रूरत होती है दुनिया में रोजाना एक से बढ़कर एक नए प्रोड़क्ट साते रहते हैं जैसे मुबाइल की रोजाना नए-नए बॉडल साते हैं अब यदि आपके पास पुराना मॉडल स्टॉक रहे गया तो उसको कौन लेगा? इसलिए भी जरूरी है कि अपने स्टॉक में पुराने आइटम्स चेक करते रहें और उन्हें समय पर बेज दें व्यापार में हमारी वर्किंग कैपिटल का एक बड़ा हिस्सा इन्वेंट्री यानि स्टॉक में लगा होता है यदि हम फास्ट टन ओवर नहीं करेंगे तो हमारा कैश फ्लो भी कम होगा इससे व्यापार में प्रॉफिट कम होगा या नुकसान होगा ये भी एक बड़ा कारण है कि कोई भी माल अनावश्यक रूप से अधिक समय तक स्टॉक में नहीं रखा जाना चाहिए अपनी में गोडाउंस बनाए होंगे तो उनकी रिपोर्ट इस तरह दिखाई पड़ेगी जैसे कि आप देख सकते हैं गोद्रे जैसी 1.5 टन के दो नग हैं जिने खरीदे हुए 180 दिन से जाधा हो गए हैं और इन में से एक नग अशोक नगर में और दूसरा नग में लोकेशन में स्टॉक में है अब दूसरी बात समझ लेते हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने बैच वाइस डिटेल्स के बारे में बताया था यहाँ भी हमने तीन प्रोड़क्ट्स प्रोड़क्ट 1, 2, 3 ऐसे लिए हैं जिन में बैच नमबर और उनकी डिटेल्स दी हुई है यहाँ आल्टर के साथ F5 प्रेस करने से यह डिटेल्स दिखाई पड़ रही है इसे आगे हम डिटेल्स में समझेंगे अभी आपको हम दूसरी बाती सब चाह देते हैं यदि आप उपर जो एजिंग पीरिट देख रहे हैं उसे बदलना चाहते हैं तो उसके लिए F6 प्रेस करें यहाँ पर हम यह जो अंतराल है इसमें चेंचिस कर रहे हैं यह 0, 45, 45 to 90 के बजाए हमने इसको 0 to 30, 30 to 60, 60 to 90 ऐसे तरह से चेंच कर दिया है अब इसे हम सेव कर लेते हैं अब यह देखिए हमने जो चिंजिस किये हैं रिपोर्ट अब उसके अनुसार आ रही है यदि आप इस चार्ट में सिर्फ कॉंटिटी ही देखना चाहते हैं तो F7 प्रेस करें अब वापस कॉंटिटी के साथ फैल्यू देखने के लिए F7 प्रेस करें आईए अब हम इस रिपोर्ट की एक महतुपून बात समझ लेते हैं उसके लिए हम F4 प्रेस करेंगे यहाँ पर लिस्ट अव स्टॉक गुरूप आ रही है हम इसमें से प्रोड़क नाम का स्टॉक गुरूप सिलेक कर रहे हैं यह देखें ऐसा करते ही सिलेक किये गए स्टॉक गुरूप में जितने भी stock items बने हैं उन सभी की details दिखाई पड़ रही है चलिए अब हम आपको aging style का उपयोग भी बता देते हैं उसके लिए F9 प्रेस करेंगे यहाँ पर चार styles दिखाई दे रही हैं जिसमें से पहली by date of purchase तो वही है जिसे अभी हम देख रहे हैं बाकी की तीनों batch wise details से संबंदित हैं आपको याद ही होगा कि इसके पहले वाली वीडियो जो batch wise details से संबंदित थी उसमें हमने देखा था कि कई product expiry date वाले होते हैं तो उन में हमें यह धिहान रखना होता है कि कोई भी product expire हो उसके पहले ही हम उसे बेश दें चाहे ये काम हमें कम मुनाफे में या नुकसान में ही क्यों न करना पड़े इस तरह की जानकारी भी हमें stock aging analysis से ही प्राप्त होती है अब आगे हम उसी पर बात करने वाले हैं यहां हम by manufacturing date select कर रहे हैं show only expired batches को 9 ही रहने देंगे यह देखिए हमें सभी product की batch की manufacturing date दिखाई पड़ रही है साथ है report में यह भी दिखाई पड़ रहा है कि manufacturing date से अभी कितनी दिन हो चुके है समझने के लिए यह product 2 नवंबर 22 को manufacture हुआ था और हम report 31 दिसंबर 2022 को देख रहे हैं इसलिए यह 30 से 60 दिन के बीच में दिखाई पड़ रहा है अब हम to be expired select कर रहे हैं यह देखिए यह report बता रही है कि कौन से product को expire होने में कितनी दिन बाकी है जैसा कि आप देख रहे हैं कि 31 दिसंबर 2022 की report में 2 मार्च 23 को expire होने वाले product 60 से 90 दिन के बीच में दिखाई पड़ रहे हैं अब हम by expiry date select कर रहे हैं और इसके नीचे show only expired batches को yes कर रहे हैं इससे हमें यह पता चलेगा कि हमारे पास ऐसा कौन सा product है जो expired हो चुका है यह देखिए यहाँ पर पूरी report blank आ रही है उसका कारण यह है कि हमारे पास अभी ऐसा कोई product नहीं है जो expire हो चुका हो हम आपको यह अच्छे से समझाने के लिए यह चित्र दिखा रहे हैं यह देखिए इसमें CK2192 वाले batch की expiry date दो मार्च 23 है तो समझने के लिए हम इस report की date बदल कर तीन मार्च 23 कर देते हैं और देखते हैं कि क्या होता है यह देखिए दो मार्च को यह product expired हो चुका होगा जो की report में हमें दिखाई पड़ रहा है इस तरह आपने देखा कि इस report की साहिता से आप अपनी पुराने माल और ऐसे माल जो की expire होने वाले हैं उनको समय रहते sell कर सकते हैं और नुकसान होने से बच सकते हैं दरिसल movement analysis report अपने नाम के अनुसार माल के आने जाने की गती और उससे संबंदित अन्य कई बातों के बारे में बताती है प्रतिक व्यापारी को इस report से व्यापार में बहुत से फायदे हो सकते हैं और यदि आप accountant हैं तो इस report की साहता से अपने employer का बहुत फायदा कर सकते हैं और ऐसा करने से आपका employer खुश तो होगा ही साथ ही आपकी बुद्धिमानी का लोहा भी मानेगा इस report का सबसे महतुपून फायदा तो ये है कि हमें ये मालूम पड़ता है कि किसी नश्यत अवधी में कौन से एरिया में कौन से customer को कौन सा माल ज्यादा sell होता है और कौन सा माल कम sell होता है जो माल ज्यादा sell होता है उसे हम ज्यादा quantity में purchase कर सकते हैं और जो माल कम sell होता है उसे कम quantity में purchase करना चाहिए इस तरह से इस report की साहता से आप अनाव्यशक stock रखने से बच जाएंगे जिसके कारण पूझी भी block नहीं होती इस report के आधर पर आप अपने जो माल ज्यादा मात्रा में sell होता है उसे ज्यादा मात्रा में purchase कर सकते हैं ऐसा करने से वो माल कम भाव में मिल जाता है ध्यान रखी जब भी कोई माल सस्ते में purchase किया जाता है तो उसे सस्ते भाव में बेचा भी जा सकता है और जब माल कम भाव में sell किया जाता है तो उसे ज्यादा मात्रा में sell कर पाते हैं और इस तरह ज्यादा quantity में sell करने से profit भी ज्यादा होता है Movement Analysis के अंतरकत कई reports आती हैं जिनके अलग-अलग फायदे भी हैं इन्हें हम आगे काम करते हुए समझेंगे यहाँ पर हमने पहले से ही एक company बनाई हुई है जिसमें हमने customers के state wise accounting groups, stock groups और stock categories बनाई हुई हैं यह सभी कैसे बनाते हैं यह हम आपको पहले सिखा चुके हैं इनके लावा हमने stock items तथा सभी ज़रूरी ledgers भी बनाए हुए हैं साथे कुछ transactions भी record किये हुए हैं अभी हम gateway of tally पर हैं movement analysis report देखने के लिए हमें display more reports पर जाना होगा यहाँ से statements of inventory पर जाना होगा फिर यहाँ से movement analysis पर जाना होगा यह देखे movement analysis के अंतरगरत आप 6 options देख सकते हैं इन्हें हम एक एक करके समझेंगे सबसे पहले हम देखते हैं stock group analysis यह देखें list of stock groups आ रही है अब यदि किसी एक group के report चाहिए तो उस पर जाकर enterprise करना होगा और यदि एक ही बार में सभी groups के report देखना चाहें तो primary पर जाकर enterprise करना होगा हम primary पर जाकर enterprise कर रहे हैं यह देखें stock group analysis report आ रही है इसे अच्छे से समझने के लिए हमें कुछ configuration करना होगा उसके लिए हम F12 प्रेस कर रहे हैं यहाँ पर आप inward और outward दो options देख रहे हैं आप जिसकी भी report देखना चाहते हैं उसे yes कर दें और दूसरे को no कर दें हम cells से संबंदित report देखना चाहते हैं इसलिए inward को no और outward को yes कर रहे हैं format of report में detailed select करें expand all levels in detailed format को yes कर दें इसके बाद सबसे महतुपून है sorting method इसमें आप अपनी reports जिस तरह से देखना चाहते हैं उस हिसाब से इस list में से sorting method सेलेक करें यदि आप report को quantity के अधार पर बढ़ते या घटे क्रम में देखना चाहते हैं तो इन में से select करें हम quantity के आधार पर बढ़ते क्रम में रिपोर्ट देखना चाहते हैं इसले के उपर वर्ष के प्रारंब से लेकर इस company में हमने जिस तारीख तक काम किया है, वहां तक का period आ रहा है यदि आप किसी और period के report देखना चाहते हैं, तो F2 की साहता से period चेंज कर सकते हैं particular में आप quantity के बढ़ते क्रम में सभी groups के नाम देख रही है सबसे कम cell Sony TV का है उससे ज्यादा BPL TV और सबसे ज्यादा LG TV का है इसके साथ ही हम देख रहे हैं कि सभी groups के अंदर जिस stock item का cell कम है उसका नाम उपर और जिसका ज्यादा है उसका नाम नीचे की और आ रहा है इस report से हमें ये ग्याद होता है कि हमारे यहां कौन से stock group का माल ज्यादा cell होता है और कौन से group का कम साथ ही हमें ये भी मालूम पढ़ रहा है कि किसी group पिशेश में कौन सा stock item ज्यादा बिखता है और कौन सा कम बिखता है अब यदि आप इस रिपोर्ट के इस्थान पर ये देखना चाहते हैं कि आपके यहां जो भी आइटम्स हैं उनमें सबसे ज्यादा कौन सा आइटम सेल होता है और सबसे कम कौन सा सेल होता है तो उसके लिए F5 की प्रेस करेंगे ये देखिए जो आइटम्स सबसे कम सेल हुआ है उसका नाम कौन्टिटी के साथ सबसे उपर आ रहा है और जो आइटम्स ज्यादा सेल हुए हैं वे नीचे की और बढ़ते क्रम में दिखाई पड़ रहे हैं ध्यान दें ये आउटवरडikes रीपोर्ट है यदि आप इसी तरह की इनवर्ट यानि पर्चिस की रीपोर्ट देखना चाहते हैं तो कंफिगरेशन करते समय invert को yes करें और outward को no करें अब यदि आप यह देखना चाहते हैं कि यह सभी stock items जो हमने sell किये हैं वो किस area में ज्यादा sell किये हैं और किस area में कम साथ ही उनमें किस customer को ज्यादा sell किया है और किसे कम तो उसके लिए हमें change view पर जाना होगा और यहाँ by lasers select करना होगा यह देखें यहाँ report आ रही है कि हमने कुल कितने items cash में बेचे हैं उसके बाद यहाँ sundry data के अंतरगत यह दिखाई पड़ रहा है कि हमने किस area में जैसे महराश में सबसे कम UP में उससे ज्यादा और MP में सबसे ज्यादा item sell किये हैं साथ ही यह दिखाई पड़ रहा है कि इन areas में किस customer को कम और किस को सबसे ज्यादा माल sell किया है यदि हमें sales बढ़ाना है तो जिन areas में हमारा sell कम है वहाँ ज्यादा मेहनत की जा सकती है इसी तरह मान लीजिए हमने areas की जगह brokers के groups बनाए होते तो इस report से ये मालूम पढ़ जाता कि कौन सा broker कैसा काम कर रहा है उस सबसे हम उन्हें target और incentive देकर अपना sell बढ़ा सकते हैं अब यदि इसी report से सीधे हम stock aging analysis देखना चाहते हैं तो change view पर जाना होगा पर यहां से aging analysis सेलेक करना होगा ये देखिए stock aging analysis आ रहा है इसके बारे में हम आपको पिछली वीडियो में बता चुके हैं हम escape की प्रेस करके पिछली report पर चलते हैं अब यहां से stock items analysis पर वापस जाने के लिए हमें change view पर जाना होगा और यहां buy stock item सेलेक करेंगे यह देखिए हम वापस stock item analysis पर आ गए है अब यदि आप यह देखना चाहते हैं कि कौनसा item किस माह में कितना बिका तो उसके लिए auto column पर जाना होगा यहां पर बंधली सेलेक करेंगे यह देखिए यहां हमें हर item के बारे में मालुम पढ़ रहा है कि किस माह में कौनसा item कितना सैल हुआ है यह report जुलाई तक ही दिखाई पढ़ रही है क्योंकि हमने 31 जुलाई तक ही काम किया है अब हम वापस skip की से movement analysis पर चलते हैं और अगला option समझ लेते हैं हम stock category analysis सेलेक कर रहे हैं और यहां से primary सेलेक कर रहे हैं यह देखिए stock category movement analysis आ रही है हम इसमें पहले बताए अनुसार configuration कर लेते हैं यह देखिए अब जो report आ रही है वो हमने जो categories बनाई है उनके हिसाब से आ रही है इस report से हमें यह मालूम पढ़ रहा है कि categories के हिसाब से हमारे यहां 30 inches TV का सेल सबसे ज़्यादा है यहां भी आप stock groups की तरह ही stock category की भी reports देख सकते हैं हम वापस escape की से movement analysis पर चलते हैं अब हम stock item analysis सेलेक्ट कर रहे हैं इस option को समझने के लिए हम LG TV 30 inches पर जाकर enterprise कर रहे हैं यह देखिए यह item हमने किन-किन suppliers से purchase किया है और किन-किन customers को sell किया है यह यहां पर दिखाई पढ़ रहा है साथ इस item को जिस quantity और rate में purchase और sell किया है उसकी detail भी दिखाई दे रही है अब यदि आप इस stock item के बारे में पूरी जानकारी एक साथ चाहते हैं तो change view पर जाएं और यहां से stock query सेलेक्ट करें stock query के बारे में detail में हम आपको पहले ही बता चुके हैं अब माल लेजे आपके इस item के बहुत सारे suppliers और customers हैं और उनमें आप यह देखना चाहते हैं कि इस item के top buyers और top sellers कौन-कौन हैं तो उसके लिए change view पर जाएं और यहां से top buyers और बलेक sellers को सेलेक्ट करें यह देखें top buyers और sellers के list आ रही है इस report का फाइदा यह है कि जब हमें कोई माल ज्यादा quantity में बेचना होता है तो हम शीगरता से बड़े customers के नाम देखकर उनसे संपर कर सकते हैं और उन्हें ज्यादा quantity में माल बेच सकते हैं हम वापस escape key से movement analysis पर चलते हैं अब यहां हम group analysis सेलेक्ट कर रहे हैं यहां से आप वो group सेलेक्ट करें जिसकी report देखना चाहते हैं यह देखे हैं यहां दिखाई दे रहा है कि इस group के अंदर कौन से item कितनी quantity में सेल हुए हैं हम वापस escape key से movement analysis पर चलते हैं और यहां laser analysis सेलेक्ट कर रहे हैं यहां से आप किसी supplier या customer का नाम सेलेक्ट कर लें हम customer one सेलेक्ट कर रहे हैं यह देखें यहां पर मालूम पढ़ रहा है कि हमने इस customer को कौन-कौन सा माल सेल किया है यानि उसे किस तरह के माल के requirement होती है इसी तरह हमने कोई internal transfer किये होंगे तो उसकी report यहां से आप देख सकते हैं यदि आप tally में कोई काम कर रहे हैं और उस speech movement analysis देखना चाहते हैं तो go to पर जाए और type करें movement analysis List of reports आ रही है इसमें से आप जो report देखना चाहते हैं उस पर जाकर enter press करें जब हम कोई item किसी निश्यत यानि fixed rate से purchase करते हैं और उस पर हमारा जो खर्च हुआ है वो और उसमें profit जोड़कर उसका एक sales rate fix कर लेते हैं तो ये fixed rate ही standard rate कहलाते हैं Tally ने भी हमें इस तरह के standard rate set करने का एक option दिया है जिसके बाद हम से हम purchase और sell दोनों के standard rate set कर सकते हैं Standard rate set करने से होगा ये कि जब भी हम वो item purchase या sell करेंगे तो हमें rate type नहीं करना होगे हमने जो standard rate set किये हैं वो automatically आ जाएंगे हाँ आप चाहीं तो उन्हें change भी कर सकते हैं अब सवाल ये है कि इसके फायदे क्या हैं तो इन्हें हम दो उदारनों से समझा रहे हैं पहला तो ये कि जब हमारा व्यापार बड़ा होता है तो हम रोजाना बहुत से items खरीते हैं और बहुत से items बेशते हैं ऐसे में हमें inventory यानि माल को purchase करने की price और माल को sell करने की price याद नहीं रहती और इसी कारण कभी-कभी हम माल को उसकी purchase price से भी कम rate में बेश देते हैं जिससे हमें नुकसान होता है Standard rate सेट करने से ये होता है कि जब हम sales invoice बनाते हैं तो वहां हमारे द्वारा सेट किया गया sell rate दिखाई पड़ता है जिससे कि हम उस माल को नुकसान में बेचने से बच जाते हैं ये भी हो सकता है कि आप किसी company के dealer हो और उस स्थिती में company आपको निश्चित भाव से माल देगी और आपको भी company के बताए अनुसार निश्चित भाव पर ही माल बेचना होगा आपने देखा होगा कि सभी vehicles के showrooms, mobiles के showrooms, इसे तरह कई बड़ी-बड़ी companies के showrooms को manufacturer किसी निश्चित मुल्य पर माल सप्लाई करते हैं और manufacturer द्वारा ही इनकी selling price भी तैकी जाती है उसी selling price पर showroom वालों को माल बेचना होता है जैसे यदि हमें hero company की motorcycle खरीदना है तो उनके सभी showrooms पर हमें एक ही भाव मेलेगा standard rate का ये option वहाँ भी बहुत काम आता है तो चलिए टैली में काम करते हुए इसे समझ लेते हैं यहाँ पर हमने company television house के नाम से पहले से बनाई हुई है और इसमें सभी जरूरी लेजर्स और कुछ stock groups और उन में कुछ stock items भी बना लिये हैं इन सभी को बनाना हम आपको अपनी basic level की वीडियो में सिखा चुके हैं अभी हम gateway of tally पर हैं standard rate का option चालू करने के लिए हमें stock item creation या stock item alteration screen पर जाना होगा यहां हम stock item alteration पर जाने के लिए a press कर रहे हैं यहां से stock item पर जाना होगा यह देखे list of stock items आ रही है हमें जिस item में standard rate डालना है उस पर जाना होगा हम sony tv 20 inches select कर रहे हैं यह देखे stock item alteration screen आ रही है यहां पर हमें एक option चालू करना होगा उसके लिए हम f12 press कर रहे हैं यह configuration screen आ रही है हम backspace key से show more configuration पर जाकर इसे yes कर रहे हैं अब यहां inventory details के अंतरगत दिखाई पढ़ रहे option provide standard buying and selling rates को yes करेंगे और इस screen को save कर लेंगे यह देखे additional details के अंतरगत एक नया option alter standard rates आ रहा है ध्यान रखें जब आप नया stock item बनाते हैं तो इसके स्थान पर set standard rates के नाम का option आता है इस item में standard rate type करने के लिए यहां हमें इसे yes करना होगा ध्यान रखें भविश्य में standard rate में changes करने के लिए या delete करने के लिए भी हमें यहीं से जाना होगा यह देखे standard rates type करने के लिए एक नई screen आ गई है जिसमें यहां आपको standard cost type करना है सरल शुदों में ये कह सकते हैं कि जिस rate में हम माल खरीते हैं वो यहां पर टाइप करना है Applicable from में हमें वो तारीख टाइप करना है जिस तारीख से हम ये rate set करना चाहते हैं यहां पर हम 1 April और rate में 20,000 टाइप कर रहे हैं और enterprise करते हुए नीचे की लाइन में आ गए हैं अब हमें ध्यान आया कि हम जिस company से माल पर्चिस करते हैं उसने हम से कहा था कि एक मही को ये rate revised होकर 20,500 रुपए हो जाएंगे तो यहां हम इन्हें भी टाइप कर देते हैं अब हम enterprise करते हुए standard selling price पर आ गए हैं यहां हमें standard cost में अपने expenses और profit जोड़कर माल को जिस भी rate में sell करना चाहते हैं वो rate टाइप करना है यानि यहां पर हमको sales rate टाइप करना है हम applicable from में 1 April और rate में 25,000 टाइप कर रहे हैं और इसी तरह यहां नीचे एक मही से जो standard sales rate लागू करना चाहते हैं वो टाइप कर देंगे यहां एक बात का ध्यान रखें कि purchase और sell दोनों के standard rate सेट करना ज़रूरी नहीं हैं आप अपनी जरूरत के अनुसार किसी एक का भी rate सेट कर सकते हैं अब इसे save कर लेते हैं और अब इस screen को भी save कर लेंगे इसी तरह आप नए items बनाते समय या पहले से बने हुए items को alter करके standard rates सेट कर सकते हैं आई आप देखते हैं कि standard rate किस तरह काम करते हैं इसके लिए पहले हम एक purchase voucher बना लेते हैं यहां हम supplier का invoice number और यहां date type कर रहे हैं यहां party account name में हम supplier one ले रहे हैं और यहां purchase का laser select करेंगे यहां पर हम sony tv 20 inches select कर रहे हैं quantity में 10 type कर रहे हैं पर देखे हमने जो standard cost type की थी वो यहां पर automatically आ रही है ध्यान रखें आप चाहें तो अपनी जरूरत अनुसार जो rates यहां आ रहे हैं उन्हें भी change कर सकते हैं हम इस voucher को save कर लेते हैं आई अब एक sales voucher बना लेते हैं यहां हम customer one ले रहे हैं यहां sell select करेंगे आईटम में हम sony tv 20 inch select कर रहे हैं quantity में two type कर रहे हैं यह देखिए हमने जो standard selling price set की थी वो यहां पर automatically आ रही है हम date बदल कर एक April की जगह एक मई कर रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं जो rates हैं वो पुराने ही आ रहे हैं जबकि हमने एक मई के लिए भाव 25,750 set किया था हम skip की press करके वापस पीछे चलते हैं और फिर से sales voucher open कर लेते हैं यह देखिए अभी यहां पर तारीख एक मई आ रही है हमको यही चाहिए तो हम आगे बढ़ रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं अब एक मई के लिए हमने जो भाव 25,750 set किये थे वही आ रहे हैं ध्यान रखें आप चाहें तो यहां पर जो रेट आ रहे हैं उन्हें चेंज भी कर सकते हैं हम इस voucher को save कर रहे हैं इस तरह आपने देखा कि standard rates व्यापारियों के लिए कितना उपयोगी है सबसे पहले हम यह समझ लेते हैं कि price level और price list क्या है माल लेजे हम एक बड़े व्यापारी हैं और दिन भर में बहुत से customers को माल बेशते हैं जिसमें से कुछ wholesalers होते हैं, कुछ retailers होते हैं और कुछ ऐसे customers भी होते हैं जो खुद के उभ्योग के लिए माल खरीते हैं ऐसे customers को हम आगे consumer कहेंगे यहां wholesalers से तातपरे ऐसे व्यापारियों से हैं जो ज्यादा मात्रा में माल खरीते हैं और आगे retailers और consumers को माल बेशते हैं अब यहां पर एक सवाल उठता है कि जब wholesalers ज्यादा quantity में माल खरीता है तो वो चाहता है कि हम उसे माल कम भाव में दें और अगर वो और ज्यादा quantity में माल खरीता है तो भाव में कुछ और कमी करने के लिए या अतिरिक्त discount देने के लिए कहता है इसे प्रकार retailer भी हमसे कभी कभी ज्यादा माल खरीतने पर rate में कुछ और कमी करने के लिए या अतिरिक्त discount देने के लिए कहता है ऐसे में एक समस्या आती है कि हम अलग-अलग type के customers जैसे wholesaler, retailer और consumers के लिए अलग-अलग rates कैसे याद रखें और यह समस्या तब और बढ़ जाती है जब हम उने ज्यादा quantity पर कुछ discount और देना चाहते हैं बस इसी समस्या के समधान के लिए टैली ने हमें अलग-अलग प्रकार के customers जैसे wholesaler, retailer और consumer के लिए अलग-अलग price level सेट करने और फिर उनकी price list बनाने का option दिया है आगे बढ़ने से पहले price list के बारे में भी समझा देते हैं हर दुकानदार किसी भी समान को बेचने से पहले उसका rate निर्धारित करता है और इसी तरह वो सभी items के निर्धारित rate की एक सूची तयार करता है और इसी सूची यानि list को price list कहते हैं अब यदि हम price level और price list बना लेते हैं तो इससे हमें अलग-अलग प्रकार के customers के लिए अलग-अलग rates याद रखने की जरुरत नहीं होगी हमें sales voucher बनाते समय बस price level से लेक करना होगा ऐसा करते ही जिस price level का customer होगा उसके अनुसार items के rate automatically आ जाएंगे और यदि हम price level को customer के लेजर पर ही set कर देते हैं तो फिर हमें voucher बनाते समय price level भी select नहीं करना होगा बस quantity type करते ही item के rate अपने आप आ जाएंगे चले देखते हैं यह सब काम हम deliver कैसे कर सकते हैं यहां हम आपको तीन price level की तीन rate list बता रहे हैं इनी के आधार पर पहले हम price level बनाएंगे और फिर उनकी price list बनाएंगे और उसके बाद आपको इनी के आधार पर sales invoice बना कर बताएंगे तो आईए शुरू करते हैं यहां हमने पहले से ही एक company बनाई हुई है जिसमें हमने stock groups और stock categories बना रखी हैं यह सभी कैसे बनाते हैं यह हम आपको पहले ही सिखा चुके हैं इनके अलावा हमने stock items और सभी ज़रूरी lasers भी बना लिये हैं साथ ही हमने कुछ items की purchase भी करके रखी है अभी हम gateway of tally पर हैं सबसे पहले हमें F11 प्रेस करके दो options को चालू करना होगा company features alteration screen आ रही है हम backspace से show more features पर जाकर इसे yes कर रहे हैं इसके बाद backspace से show all features पर जाकर इसे भी yes कर रहे हैं अब inventory के इंतरगत enable multiple price levels पर जाकर इसे yes कर रहे हैं अब इसके नीचे की और use discount column in invoices यह option है इसे भी हम yes कर रहे हैं इस option की जरूरत हमें तब होगी जब हम अपनी किसी customer को ज्यादा quantity के उपर discount भी देना चाहेंगे यह option क्या है इसका उपयोग कैसे करते हैं यह हम आपको अपनी video number 88 में बता चुके हैं अब हम इस screen को save कर लेंगे चलिए अब price level बना लेते हैं price level बनाने के लिए हमें create पर जाना होगा देखें यहां यह तीन options पहले नहीं थे पर जब हमने enable multiple price levels option को enable किया तो यह तीन नए options यहां पर आ गए हैं पहले हम price levels पर जाकर enterprise कर रहे हैं यह देखिए company price levels की screen आ रही है यहां हम जो भी levels बनाना चाहते हैं उनके नाम type करना होंगे हम commercial, wholesaler, retailer और consumer के नाम से तीन levels बना रहे हैं आप अपनी जरुरत के अनुसार कितने भी levels बना सकते हैं अब हम इस screen को save कर लेंगे अभी हमने जो तीन price levels बनाए हैं उनके लिए तीन price lists बनाना होंगी उसके लिए हमारे पास दो options हैं तो आप यहां से price lists बना सकते हैं और यदे आपने अपनी company में stock categories बनाई हैं तो आप यहां से price lists बना सकते हैं ध्यान रखें कि यदे आपने stock groups या stock categories नहीं बनाई हैं और सीधे items ही बनाए हैं तो आप इन दोनों में से किसी भी option का उपयोग कर सकते हैं इन दोनों options से priceless बनाने का तरीका same है, यहां हम priceless stock group पर जाकर enter press कर रहे हैं, यह देखे, list of stock groups आ रही है, हमने जितने भी stock items बनाए हैं, यदि हम उन सभी की priceless बनाना चाहते हैं, तो all items select करेंगे, इसके बाद यहां हम जिस level की priceless बनाना चाहते हैं, उसका नाम select करेंगे, अप्लिकेबल from के आगे हमें वो date type करनी होगी, जिस date से हम priceless अप्लिकेबल करना चाहते हैं, हम 1 April type कर रहे हैं और enter press कर रहे हैं, यदि के ऐसा करते ही, price list की नई screen आ रही है, जिसमें right side में सभी items के नाम दिखाई पड़ रहे हैं, यदि आप सभी items की priceless बनाना चाहते हैं, तो इन में से एक-एक को select करके बना सकते हैं, हम आपको कुछ और समझाना चाहते हैं, इसलिए skip की press करके पिछली स्क्रीन पर चलते हैं, और यहां हम stock group BPL TV सिलेक कर रहे हैं, यह देखें, यहां पर priceless की स्क्रीन आ गई है, और list of items में सिर्फ वो नाम आ रहे हैं, जो हमारे select किये गए ग्रुप में बने हैं, आपको समझाने के लिए हम सिर्फ इन ही items की priceless बना कर बता रहे हैं, हम पहला item BPL TV 20 inches ले रहे हैं, यह देखें सिलेक करते ही, इस row के आखिरी में इसका cost price यानी लागत मुले लिखा हुआ आ रहा है, इसके आधार पर हम आसानी से अपनी sales price fix कर सकते हैं, यहां हम quantities में less than में 5 type कर रहे हैं, और यहां rate में 25,000 type कर रहे हैं, इसका तब पर यह है कि जब हम 5 से कम quantity में यह item बेचेंगे, तो wholesaler का rate 25,000 होगा, हम enterprise करके आगे बढ़ रहे हैं, यह देखिए अगली line में from में वही quantity आ गई है जो हमने उपर type की थी, less than में हम 10 type कर रहे हैं, और rate में 24,000 type कर रहे हैं, इसका मतलब यह है कि जब हम 5 या 5 से अधिक पर 10 से कम quantity में यह item बेचेंगे, तो wholesaler का rate 24,000 होगा, हम enterprise करके अगली line में आ गए हैं, अब less than में कोई quantity type ना करते हुए rate पर आ गए हैं, और यहाँ rate में type कर रहे हैं 24,000, अब enterprise करके discount में हम 4 type कर रहे हैं, इसका मतलब यह हुआ कि जब हम किसी wholesaler को 10 या 10 से ज्यादा quantity में कितने भी item बेचेंगे तो उनके rate 24,000 में से 4% discount कम करके calculate हो जाएंगे, इसे तरह हम अन्य items में भी अपना लागत मुल्य देखकर rate और discount टैप कर रहे हैं, इसी तरह यदि आप चाहें तो all items select करके सभी की price list एक साथ बना सकते हैं, अन्त में हम end of list को select कर लेंगे और इस price list को save कर लेंगे, ऐसा करते हैं हम वापस price list वाले screen पर आ गए हैं, अब यहां से पहले बताए अनुसार हमें retailer की price list बनानी हैं, अब हम consumer की price list भी बना लेते हैं, हमने अपनी तीनो प्राइसलिस बना ली हैं, अब यदे हम किसी price list को दीखना चाहते हैं या किसी customer को उसका print देना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें यहां पहले की ही तरह आगे बढ़ना होगा, सबसे पहले create के लिए C press करेंगे, अब price list stock group पर जाकर enter press करेंगे, यहां आप अपनी जरूरत के अनुसार select करें, हम यहां पर all items ही रहने दे रहे हैं, यहां wholesaler select कर रहे हैं, enter press करके आगे बढ़ेंगे, यह देखिए wholesaler की price list आ रही है, जैसा कि आपको ध्यान होगा हमने all items select किया था, पर यहां हमें सिर्फ BPL TV के product की price list ही दिखाई पड़ रही है, इसका कारण यह है कि हमने सिर्फ इन्ही products को price list में लिया था, आपने जिन भी products के rate डाले होंगे वे सभी यहां पर दिखाई पड़ेंगे, इसका print preview देखने के लिए control के साथ P press करें, और अब I press करें, चलिए अब हम एक wholesaler का bill बना कर देखते हैं, date में एक April type कर रहे हैं, party name में customer for select कर रहे हैं, देखें यहां एक नया option price level दिखाई पड़ रहा है, उसके आगे हमने जितने भी price level बनाए थे उनके list आ रही है, हम जिस level के customer को माल बेच रहे हैं यहां हमें वो select करना होगा, हम wholesaler select कर रहे हैं, यहां sales का laser select करेंगे, यहां item का नाम select करेंगे, यह देखें जैसे ही हम यहां quantity में 4 type कर रहे हैं, wholesaler की price list के अनुसार rate आ रहे हैं, हम वापस quantity पर जाकर इसे 5 कर देते हैं, यह देखिए, अब rate change हो गए हैं, हम इसे फिर से बदल कर 10 कर देते हैं, आप देख सकते हैं कि अब यहां पर rate 24,000 आ रहा है, और discount में 4% आ रहा है, इस तरह discount कम करके net rate 23,040 रुपए हुआ, जिसके कारण 10 items की value हुई 2,3,400 रुपए जो की यहां पर दिखाई पड़ रही है, हम कुछ items और ले लेते हैं, यहां पर हमें ध्यान आया कि हमने इस customer को BPL TV 40 inches का भाव 43,800 बताया था, जबकि हमारी price list के अनुसार यहां पर भाव 44,000 आ रहे हैं, अब हम backspace से वापस rate पर चलते हैं, पर जैसा कि आप यहां देख रहे हैं, हमारा cursor discount और rate दोनों पर नहीं आ रहा है, अब सवाल यह है कि हम rate में correction कैसे करें, तो उसके लिए F12 की press करें, अब यहां सबसे नीचे वाले option, modify all fields during voucher entry को yes करें, और इस screen को save कर लें, और अब backspace की press करें, यह देखें अब हमारा cursor discount और rate दोनों फिल पर आ रहा है, यहां हम सिर्फ rate में changes कर रहे हैं, इस voucher को save कर लेते हैं, अब हम F12 की press करके वापस इस option को बंद कर देते हैं, आप चाहें तो अपनी जरूरत अनुसार इसे चालू भी रख सकते हैं, चलिए अब अभी हमने जो बिल बनाया है उसका print preview देख लेते हैं, यह देखिए इस बिल में किसी तरह का price level लिखा हुआ नहीं है, चलिए एक और बिल बनाते हैं, यदि आप ने जो price list बनाई हैं उनके rate ना लेकर किसी और rate का बिल बनाना चाहते हैं, तो यहां not applicable select करके आगे बढ़ें, यहां पर आप जो भी rate डालना चाहें वो type कर सकते हैं, चलिए वापस पीछे चलते हैं और एक महत्तपून बात समझ लेते हैं, यदि आप चाहते हैं कि आप अपने customer के नाम के साथ ही उसका price level जोड़ दें, जैसे यह फायदा होगा कि हमें हर बार price level select नहीं करना होगा और बार-बार price level select करने से जो गलती के संभावना रहती है वो भी समाप्त हो जाएगी, तो हम वापस party के नाम पर चलते हैं और अब इस laser को alter करने के लिए control के साथ enter press करेंगे, laser alteration screen दिखाई दे रही है, अब यहाँ F12 press करेंगे और use price levels for party lasers को yes करके इस screen को save कर लेंगे, यह देखिए अब यहाँ पर एक नया option आ गया है, हम इस option पर चलते हैं, अब यहाँ पर customer के अनुसार हम उसका price level select कर लेंगे, अब इससे save कर लेंगे, हम backspace key से वापस party के नाम पर आ गये हैं और enter press करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, यह देखिए अब हमें price level select नहीं करना पड़ा, वो अपने आप आ रहा है, चलिए अब इस वीडियो का आखरी option price list में correction करना भी समझ लेते हैं, माली जै आपने कोई price list बनाई है और उसमें कुछ गलती रह गई है, तो उसे कैसे ठीक करेंगे आईए देखते हैं, उसके लिए alter select करेंगे, अब यहां से price list स्टॉक रूपर जाएंगे और यहां जरूरत अनुसार select करते हुए आगे बढ़ेंगे, ध्यान रखें, हम इस price list के date में कोई change नहीं कर रहे हैं, और अब जो correction करना हो, वो करके इसे save कर लें, अब ही हमने जो correction किया है, चलिए वापस उसे देख लेते हैं, यह देखिए, यह आप देख सकते हैं कि changes हो गए हैं, इसे तरह यदे आपको पहले से बनी किसी price list को अने किसी date में बनाना हो, तो आप वो भी बना सकते हैं, यहां हम BPL TV और यहां retailer ले रहे हैं, और date बदल कर 5 April कर रहे हैं, देखिए, यहां पिछली price list के सभी items के नाव आ रहे हैं, और यहां cost price और 1 April की price list के rate भी दिखाई दे रहे हैं, आप यहां नए rates डाल कर नई price list बना लेते हैं, अब इससे save कर लेंगे, ध्यान रखें यदि आप 1 April से 4 April के बीच बिल बनाएंगे तो items के rate एक April वाली price list के अनुसार ही applicable होंगे, और चुँके आप तें 5 April को एक नई price list बना ली है, तो आप 5 April या उसके बाद बिल बनाएंगे, तो rate पाँच अपरेल वाली price list के ही applicable होंगे, आईए अब revise price list को भी समझ लेते हैं, उसके लिए price list स्टॉक रूप पर जाकर enter प्रेस करेंगे, यहां revised price के लिए auto के साथ आर प्रेस करेंगे, यह देखिए उपर revised price लिखा आ रहा है, अब अपनी जरूरत के अनुसार सेलेक करते हुए आगे बढ़ेंगे, यहां हम date बदल कर 10 अपरेल कर रहे हैं, एक खास बात ध्यान रखें, कि यहां नीचे दो options दिखाई पड़ रहे हैं, और उनमें भी कई types दिखाई पड़ेंगे, हमें इन दोनों के types में से कम से कम कोई एक तो सेलेक करना ही होगा, तब ही हम revise price list बना पाएंगे, आप अपनी ज़रूरत अनुसार इनमें से एक या एक से ज्यादा type सेलेक कर सकते हैं, यहां हम decrease by amount सेलेक कर रहे हैं, ऐसा करते ही हम से पूछा जा रहा है कि आप पूरी price list के प्रतेक item में कितने रुपे कम करना चाहते हैं, हम समझने के लिए एक type कर रहे हैं और enter press करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, यह देखिए एक message आ रहा है, इसका अर्थ यह है कि revised price list बन गई है, इससे देखने के लिए कोई भी key press करें, हम enter press कर रहे हैं, देखिए इसके पहले वाली price list भी दिखाई पड़ रही है, और revised price list भी दिखाई पड़ रही है, जिसमें सभी items में एक रुप्या कम हो गया है, कैने कतात पर यह है कि revised price list बनाने पर सभी stock items में एक जैसा change आता है, कोई भी व्यक्ति या व्यापारी अपने निजी उप्योग के लिए या व्यावसाईक उप्योग के लिए जब कोई goods या service खरीता है, तो वो सबसे पहले बाजार में अलग-अलग दुकानदारों से संपर करके उनके rate और उनसे संबंधित अन्य जानकारियां लेता है, और प्रायर या जानकारी वो supplier से लिखित में यानि return में लेता है, इस लिखित जानकारी को ही हम quotation कहते हैं, खरीतदार जब अलग-अलग लोगों से quotation ले लेता है, तो उनकी आपस में तुलना करता है, और उनमें से ज़स supplier का quotation उसे सबसे reasonable लगता है, उससे वो goods या service खरिता है। Quotation में कई बार ऐसा भी होता है कि हमें किसी supplier के rate किसी item में कम और किसी item में ज्यादा लगते हैं। या अंधिय कोई conditions हमें ठीक नहीं लगती है, तो हम उस supplier से उन्हें ठीक करने के लिए कहते हैं। जिससे कई supplier सहमत होकर revised quotation देते हैं और इस तरह बाचित का सलसिला आगे बढ़ता है। अमा लेजे हम एक supplier हैं और हमारा कोई customer हमसे quotation मांगता है, तो हम quotation कैसे बनाते हैं और इसे बनाते समय किन बातों का ध्यान रखते हैं? चलिए देख लेते हैं। यहां हमने पहले से ही एक company बनाई हुई है, जिसमें GST भी enable किया हुआ है। साथ ही ledgers, stock items इत्यादी बनाए हुए हैं। हम इसी company में काम करने वाले हैं। अभी हम gateway of tally पर हैं। quotation के लिए हमें पहले एक voucher type enable करना होगा। उसके लिए पहले हम voucher पर जाएंगे। अब यहां other vouchers पर जाने के लिए F10 की प्रेस करेंगे। यह देखिए list of voucher types आ रही है। अब जो voucher inactive हैं उन्हें देखने के लिए हम show inactive पर जाकर इंटर प्रेस करेंगे। अब sales order पर जाकर इंटर प्रेस करेंगे। ऐसा करते ही एक message आ रहा है यू need to activate the sales order voucher type और फिर पूछा जा रहा है activate now। इसका मतलब है कि sales order voucher type को activate करने की जरूरत है। क्या इसे अभी activate कर दें। इसे activate करने के लिए हम yes कर रहे हैं। देखिए ऐसा करते ही sales order के नाम से एक नया voucher open हो गया है। अभी हम आगे समझने के लिए इसे बदलकर payment voucher open कर लेते हैं। ध्यान दें यदि कोई दूसरा voucher open है तो sales order voucher open करने के लिए या तो यहां जाकर क्लिक करें और फिर sales order पर क्लिक करें। या फिर इसका shortcut control के साथ F8 की को प्रेस करें। यह देखिए sales order voucher creation screen आ रही है। एक महतुपुन बाद ध्यान रखें अभी यहां पर sales order voucher open हुआ है। इसका उपयोग हम दो तरह के vouchers बनाने के लिए करते हैं। पहला sales order बनाने के लिए इसके बारे में हम भविश्य में बताएंगे और दूसरा quotation बनाने के लिए। हम इस voucher का उपयोग quotation की तरह करना चाहते हैं तो पहले हमें right menu bar में optional पर जाकर क्लिक करना होगा। या फिर इसका shortcut control के साथ L key को प्रेस करना होगा। ये देखें ऐसा करते ही स्क्रीन पर status के सामने optional लिखा हुआ आ रहा है। मतलब अब हम इस voucher पर अपने customer के लिए quotation बना सकते हैं। यहाँ number अपने आप आ रहा है। अब हम जिस तारीख में quotation बनाना चाहते हैं, पार्टी अकाउंट ने में हमें उस पार्टी का नाम से लग करना होगा, जिसे हम quotation देना चाहते हैं। चुकि इस पार्टी का leisure बना हुआ नहीं है तो हम इसे create कर लेते हैं। यहाँ पर पार्टी की details टाइप कर देते हैं। हम इस party की contact details भी डालना चाहते हैं तो उसके लिए हमें more details पर जाना होगा जिसकी shortcut key control के साथ i key press करना होती है अब contact details पर जाकर enter press करेंगे अब यहाँ उसकी contact details टाइप कर देंगे और फिर इस screen को accept कर लेंगे और इसे भी accept कर लेंगे अब यहाँ order details की screen आ रही है यदि नहीं आ रही हो तो पहले backspace press करके voucher पर जाएं फिर after press करके provide dispatch, order and export details को yes कर दें और screen को save कर लें order details में सबसे पहले mode oblique terms of payment है इसमें हमें वह payment condition टाइप करनी होगी जो हम payment के लिए चाहते हैं जैसे cash या 15 days credit या 10% advance and balance 15 days after supply other reference में हम party ने जिस तरह से inquiry की है वो टाइप कर सकते हैं जैसे telephonic conversation या your letter number so and so इत्यादी term of delivery में हम order मिलने के कितनी दिन के अंदर supply करने वाले हैं ये type करना हैं जैसे की 10 days after receiving order अब हम enterprise कर रहे हैं ये देखिए एक blank field और आ रही है यदि आप delivery से संबंधित कोई और condition देना चाहते हैं जैसे की हम party के यहां तक माल की delivery free करने वाले हैं तो यहां type करेंगे for और यदि अपनी दुकान से delivery देने वाले हैं यानि हमारे यहां से party को ले जाने का खर्च स्वयम उठाना होगा तो यहां पर हम type करेंगे delivery from our shop और go down इस तरह की कुछ और conditions भी हो सकती हैं जिनने आप यहां पर type कर सकते हैं हम enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं party details के बारे में हम आपको पहले भी कई बार बता चुके हैं order number को ऐसे ही छोड़ कर आगे बढ़ रहे हैं यहां sales ledger के आगे sales account सेलेक करेंगे अब यहां customer हमसे जितने भी items की details पांग रहा है एक एक करके उन सभी की details यहां पर हमें डालनी होगी अब जैसे ही हम item का नाम सेलेक करके endड़ प्रेस करते हैं item location screen आ जाती है जिसमें cursor due on पर है इसे हमें as it is छोड़ना है क्योंकि यह option sales order के लिए है और हम बना रहे हैं quotation यहां पर quantity और rate type करेंगे अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे और इसी तरह अन्य items की detail भी डाल देंगे यहां हम आपको एक बाइद बता दें कि आप quotation में discount देना चाहते हैं तो दो तरह से दे सकते हैं पहला हर item का अलग-अलग discount और दूसरा quotation के पूरे amount पर discount इन दोनों के बारे में हम आपको अपनी video number 88 में बता चुके हैं यहां हम quotation के पूरे amount पर discount देना चाहते हैं तो उसके लिए discount allowed on sales का leisure select करेंगे और यहां पर जिस प्रतिशत से हम discount देना चाहते हैं वो type करेंगे अब यदि आप कोई packing, charge, freight या insurance लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं इनको कैसे लगाते हैं यह हम video number 90 में बता चुके हैं अब आखिर में हम इस पर GST भी जोड़ देते हैं यहां narration में आप supply या quotation से संबंदित कुछ और भी type करना चाहते हैं जैसे कि इसमें आप लिख सकते हैं कि यह quotation quotation की तारीक से 35 दिन तक ही valid रहेगा अब हम इसे save कर लेते हैं एक बात हमेशा ध्यान रखें quotation कभी भी एक final invoice यानि bill नहीं होता है यह हमेशा से ही actual invoice के पहले बनाया जाता है इसे बनाने से हमारी books में stock और उसके मुले पर कोई फर्क नहीं पड़ता है और इसको बना कर देने का फाइदा यह है कि किसी भी deal के पहले ही customer को माल से संबंधित, quantity, rate और अन्य conditions के बारे में अच्छा से मालूम पड़ जाता है जिससे कि बाद में किसी भी तरह का dispute नहीं होता और यदि कोई dispute हो जाए तो यह quotation प्रमान के रूप में काम आता है अब हम इसका प्रिंट प्रिव्यू देख लेते हैं उसके लिए पहले page up की प्रेस करेंगे अब control के साथ P की को प्रेस करेंगे प्रिव्यू देखने के लिए I प्रेस करें यह देखे सबसे उपर हमें quotation लिखा हुआ दिखाई दे रहा है और उसके नीचे हमारा और customer का नाम, पता और अन्य details तो दिखाई पड़ रही है पर contact details नहीं दिखाई दे रही साथ ही हमने जो narration type की थी वो भी नहीं दिखाई पड़ रही है इसी तरह quotation में कुछ details ऐसी भी है, जैसे consigny details इसे हम print में नहीं चाहते हैं और एक यह यहां due on dates आ रही है जो कि sales order के लिए होती है, इसे भी हम print में नहीं लेना चाहते है इन सब के लिए हमें print screen पर जाकर configuration करना होगा अब इस लिस्ट के सभी options देखने के लिए show more पर जाकर enterprise करेंगे और इस लिस्ट में दिखाई पड़ रहे शो delivery date, oblique batch details और शो consigny details को no कर देते हैं साथ ही show narrations, show phone number और show contact details को yes कर देते हैं अब इस configuration को control और A की से accept कर लेते हैं accept करने से पहले हम आपको बता दें, यहां हम जो भी configuration एक बार कर लेते हैं वो permanent रहता है, यानि हमें बार बार configuration नहीं करना पड़ता है चलिए अब प्रिव्यू देख लेते हैं यह देखिए हमारे द्वारा किये गए changes इस quotation में दिखाई दे रही हैं ध्यान रखें, quotation में contact details इसलिए दी जानी चाहिए जिससे की seller और buyer दोनों एक दूसरे से आलसानी से संपर कर सकें यहां उपर quotation का number है, date है, customer द्वारा पुछी गई सभी items की पूरी जानकारी है साथ ही हमारी सभी conditions भी दिखाई पड़ रही है अमान लिजिए हमने किसी party को quotation दिया था और वो इस quotation की condition पर माल खरिदना चाहता है तो हम इस quotation से ही सीधे उसका bill बना सकते हैं उसके लिए पहले हमें party का quotation open करना होगा, उसके लिए हम alter के साथ G की press करेंगे यहां type करेंगे optional, फिर optional voucher पर जाकर enter press करेंगे यहां F2 प्रेस करके वो तारीख टाइप करेंगे जिस तारीख का quotation है और यदि हमें तारीख याद नहीं है तो alter और F2 की press करके संभावित period टाइप करेंगे हम यहां पूरे एक वर्ष का period ले रहे हैं सिलेक किये गए period में आपने जितने भी optional voucher बनाए होंगे वे सब ही दिखाई पड़ेंगे आप जो voucher open करना चाहते हैं उस पर जाकर enter press करें हमने एक यह optional voucher बनाया है वो भी selected है हम enter press कर रहे हैं अब सबसे पहले हम F8 की press करके इसे sales voucher में convert कर लेंगे यह देखिए अभी उपर status में optional लिखा है इसे हटाने के लिए control और L की इसको press करेंगे अब आप जिस तारीख में बिल बनाना चाहते हैं वो type करें हम तारीख 1 October type कर रहे हैं यह देखिए यहां customer का नाम आ रहा है हम enter press कर रहे हैं ऐसा करते ही dispatch details के साथ ही order details की screen आएगी और यदि नहीं आ रही हो तो पहले backspace press करके voucher पर जाएं फिर F12 press करके provide order details को yes कर दें और screen को save कर लें अब यहां आप जो dispatch details देना चाहें वो दे सकते हैं इसके बाद यहां order details में जाकर space bar press करके वो conditions हटानी होंगी जो हमने quotation में दी थी अब आप यदि कोई नई conditions टाइप करना चाहें तो कर सकते हैं हम mode of payment में 15 credit days टाइप कर रहे हैं और enter press करके आगे बढ़ रहे हैं जैसे हमने item select किया यहां item allocation screen आ रही है इसमें हमसे order number पुछा जा रहा है दरसल यह order number sales order का part है और हम quotations से invoice बना रहे हैं तो यहां हम select करेंगे not applicable और आगे बढ़ेंगे यहां पुरानी narration हटा देंगे यदि आप चाहें तो यहां कोई नई narration दे सकते हैं अब इस voucher को accept कर लेंगे चलिए अब हमने जो sales voucher बनाया है उसे देख लेते हैं उसके लिए day book पर जाकर हमने जिस date में voucher बनाया था वो date type करेंगे यह देखिए अभी हमने जिस quotation को sales voucher में convert किया था वो यहां पर दिखाई पड़ रहा है यहां हम आपको एक महत्पून बात बता दें कि हमने ये वीडियो tally prime release 3 पर बनाई है इसके पहले वाले release में जब हम quotation से bill यानि invoice बनाते थे तो bill number उपर नीचे हो जाते थे tally ने इस release में अब उस problem को solve कर दिया है आखिर में एक बार फिर बता दी quotation को sales order voucher पर optional select करके बनाया जाता है आई अब बात करते हैं प्रोफार्मा invoice के बारे में कई बार हम customer को quotation देते हैं और कई बार quotation के बगेर ही deal final हो जाती है पर कई बार customer deal करने से पहले ही यानी goods की delivery के पहले ही हमसे sales bill मांगता है अब सवाल है कि bill तो हम तभी बनाते हैं जब goods deliver करते हैं क्योंकि bill बनाने से हमारी books में stock और उसका मुलिकम हो जाता है अब जब हम delivery नहीं कर रहे हैं तो bill कैसे बना सकते हैं ऐसी स्थिती में हम क्या करें बस इसी का समाधान है profama invoice अब सवाल ये है कि customer को इस profama invoice की ज़रूरत क्यों पढ़ती है तो इसके दो कारण है पहला कई बार customer को माल खरीदने के पहले ही पूरा पैसा advance देना होता है तो वो bill का सही amount जानने के लिए supplier से profama invoice मांगता है और उसी profama invoice के आधार पर supplier को advance payment करता है और दूसरा जो कारण है उसे हम एक उधारन से समझ लेते हैं जैसे हमें bank से finance करवा कर एक motorcycle खरीदना है और bank हमें तभी finance करेगा जब हम उसे motorcycle का sales invoice देंगे अब सवाल ये है कि बगेर payment के motorcycle का dealer हमें motorcycle और उसका sales invoice नहीं देगा तो फिर क्या करें तो इसका हल ये है कि हम motorcycle dealer से profama invoice लेकर bank में दे देंगे और bank उस profama invoice के आधार पर सीधे motorcycle dealer को payment कर देगा और इस तरह से ही हम bank finance से motorcycle खरीच सकते हैं इस तरह की कुछ और भी परिस्तितियां हो सकती हैं जिसमें customer delivery के पहले supplier से माल का बिल लेना चाहता हो प्रफॉर्मा invoice sales invoice की हुब हुब कॉपी होता है इस पर sales invoice की तरह ही quantity, rate, total amount इत्यादी सब कुछ लिखा होता है बस इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि इसे बनाने से हमारी books में stock और उसके मुले पर कोई फर्क नहीं पड़ता है यहाँ पर एखास बात ध्यान रखें customer से order लेने के लिए हम quotation बनाते हैं और आवशक्ता पढ़ने पर हम quotation में quantity, rate या conditions में changes कर सकते हैं पर अगर हम किसी party को pro forma invoice देते हैं तो उसके बाद हम उस pro forma invoice में कोई changes नहीं कर सकते क्योंकि वो as it is sales invoice की एक dummy copy होता है आए अब देखते हैं कि टेली में pro forma invoice कैसे बनाते हैं हम V press करके F8 press कर रहे हैं यह देखिए sales voucher open हो गया है हम sales voucher पर ही pro forma invoice बनाएंगे उसके लिए हमें sales voucher पर रहते हुए ही यहाँ optional पर click करना होगा या फिर इसका shortcut control के साथ L प्रेस करना होगा देखिए ऐसा करते ही voucher में उपर की और status के आगे optional लिखा आ रहा है अब सबसे पहले F2 की प्रेस करके जिस date में pro forma invoice बनाना चाहते हैं वो date type कर देंगे अब यहाँ party का name select करेंगे हम अशोक trader select कर रहे हैं order details में mode oblique terms of payment में हम payment की जो condition रख रहे हैं वो type करेंगे जैसे यहाँ हम advance type कर रहे हैं अब यहाँ sales account select करेंगे और फिर item select करेंगे यहाँ order number में not applicable ही रहने देंगे अब quantity और rate type कर देंगे इसी तरह यदि कोई दूसरा item है तो उसकी details भी डाल देंगे इसके बाद यहाँ यदि कोई discount, packing charges या freight लगाना हो तो वो लगा देंगे और end में GST लगा कर इस profama invoice को save कर लेंगे अब इसका print preview देखने के लिए page up key प्रेस करेंगे फिर control के साथ P प्रेस करेंगे आगे बढ़ने से पहले हम कुछ configuration कर लेते हैं यहाँ आप जो option चाहें उसे yes या no कर सकते हैं हम bank details को yes कर रहे हैं bank name में हम state bank of india select कर रहे हैं इससे customer यदि हमारे bank खाते में सीधे payment करना चाहेगा तो कर सकेगा इसके बाद यहाँ show account holders name को yes करके इस screen को accept कर लेंगे चलिए अब preview देख लेते हैं देखिए यहाँ ऊपर pro forma invoice लिखा हुआ आ रहा है यहाँ invoice number लिखा हुआ रहा है ध्यान रखें यह invoice से similar है इसलिए यहाँ invoice number लिखा हुआ आ रहा है पर यह कभी भी हमारी books को effect नहीं करता है और यहाँ नीचे bank details भी दिखाई दे रही है ध्यान रखें यह bank details तभी दिखाई देगी जब आपने bank का laser बनाते समय उसकी पूरी details दी होगी अब हम इसे print करके अपने customer को दे सकते हैं जिससे उसका काम भी हो जाएगा और हमें भी original invoice नहीं बनाना पड़ा अब आप समझे गए होंगे कि proforma invoice की जरूरत क्यूं होती है और हम इसे कैसे बनाते हैं अब जब customer हमारे खाते में payment कर देगा और हमें माल भेजने के लिए bill बनाना होगा तब हमें नया invoice बनाने की जरूरत नहीं है आप go to पर जाएं यहां optional टाइप करें और optional vouchers पर जाकर enter प्रेस करें अब F2 प्रेस करके proforma invoice की date टाइप करें और फिर proforma invoice open कर लें इस optional voucher को regular voucher में convert करने के लिए control के साथ L की प्रेस कर दें अब आप जिस दिन माल बेच रहे हैं F2 प्रेस करके वो date टाइप करें अब यहां dispatch details और order details में जो भी details देना चाहते हैं वो टाइप कर दें अब इस voucher को accept कर लेंगे आईए अब इसका print preview देख लेते हैं यह देखे ऊपर tax invoice लिखा आ रहा है ध्यान रखें अब यह जो sales invoice हम customer को देंगे यह हमारे stocks को और उसकी value दोनों को affect करेगा क्योंकि यह actual sell bill है यहां हम आपको एक महतुपुन बात बता दें कि हमने ये वीडियो टैली प्राइम release 3 पर बनाई है इसके पहले वाली release में जब हम proforma invoice से bill यानि invoice बनाते थे तो bill number उपर नीचे हो जाते थे टैली ने इस release में अब उस problem को solve कर दिया है आखिर में एक बार फिर आपको बता दें proforma invoice को sales voucher पर optional select करके बनाया जाता है दोस्तों आज की अध्याय में हम बहुत ही महतुपुन टॉपिक interest calculation को समझाने जा रहे हैं पहली में ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पर प्राया हर व्यवसाई और accountant को काम करना ही पड़ता है इसको समझे बगेर हम सही तरिके से accounting नहीं कर सकते चलिए तो आज का ध्यार शिरू करते हैं सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि interest किसे कहते हैं जब हम किसी से loan यानि कर्ज लेते हैं या फिर किसी को loan देते हैं तो उस loan राशी के उप्योग के बदले में loan देने वाले को एक निश्यत दर्स से प्रतिफल के रूप में कुछ राशी देना पड़ती है जिसे interest यानि ब्याज कहते हैं इसे प्रकार व्यापार में भी कई बार हम किसी supplier से ज्यादा दिनों की उधारी पर माल खरीते हैं तो उस लंबी अवधी के लिए हमको ब्याज देना पड़ सकता है इसके विपरेत यदि हमने किसी customer को लंबी अवधी के लिए उधार माल बेचा तो उस पर हम भी ब्याज ले सकते हैं यदि आपको ब्याज प्राप्त होता है तो ये एक प्रकार की अप्रत्यक्ष आये है यानि indirect income है और यदि आप किसी को ब्याज देते हैं तो वो एक प्रकार का अप्रत्यक्ष व्याय यानि indirect expense है चलिए अब interest को यानि ब्याज को सरल शब्दों में समझ लेते हैं एक उधारन लेते हैं हमने मुकेश को 10,000 रुपए 2% मासिक ब्याज़दर पर 3 माह के लिए उधार दिये यानि वो हमें 10,000 रुपए पर 1 महीने के 2% यानि 200 रुपए एक्स्ट्रा देगा और ये 200 रुपए ही interest यानि ब्याज कहलाता है इस तरह हमें 3 माह का interest प्राप्त होगा 200 इंटू 3 यानि 600 रुपए यहाँ पर जो 10,000 रुपए है वो मूलधन यानि principal amount कहलाता है और जो 2% है वो ब्याज की दर है जिसे rate of interest कहते हैं और जो 3 माह का समय है इसे हम time period कहते हैं ब्याज निकालने का एक formula भी है चलिए वो आपको बता देते हैं ब्याज यानि interest is equal to मूलधन यानि principal amount into दर यानि rate of interest into समय यानि time divided by hundred इस formula से यदि हम मुकेश को दिये 10,000 रुपए का ब्याज निकालें तो वो होगा principal amount 10,000 रुपीज into rate of interest 2% into time period है 3 months तो 3 ले लेंगे so 10,000 into 2 into 3 divided by 100 ये हुआ 600 यहाँ पर हम आपको कुछ खास बातें बताना चाहते हैं पहली तो ये कि rate of interest सामन नतया दो तरह से बताया जाते हैं मासिक और वार्षिक मासिक यानि monthly interest rate जो होता है उसमें जो ब्याजदर होती है वो एक माहा के लिए होती है जैसा कि अभी हमने उदारन में बताया था और दूसरे वार्षिक यानि yearly जो interest rate होता है इसमें जो ब्याजदर होती है वो एक वर्ष के लिए होती है हमने उदारन में देखा कि 2% मासिक ब्याजदर है इसका मतलब ये कि एक वर्ष में 12 महीने होते हैं तो एक साल की ब्याजदर हो जाएगी 2 into 12 is equal to 24% दूसरी बात अभी हमने जो ब्याज की calculation की वो साधारन ब्याज यानि simple interest था कई बार चक्रवर्थी ब्याज यानि compound interest भी calculate किया जाता है इसमें ब्याज पर भी ब्याज लिया जाता है आगी वाली वीडियो में हम compound interest को भी detail में समझाएंगे आप आथ करते हैं tally prime की यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले हम आपको ध्यान दिला दें कि tally के education version में interest calculation करना कठिन होता है क्योंकि इसमें आप अपनी जरूरत के अनुसार तारीख नहीं ले सकते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ हमने television house के नाम से पहले से यह company बना रखी है इसमें सभी आवश्यक लेजर, stock item, सत्यादी भी पहले से बना रखे हैं टally में interest calculate करने के लिए हमें interest calculation के feature को चालू करना होता है तो उसके लिए हम F11 की press करेंगे अब big space से show more features पर जाकर इसे yes करेंगे इसी तरह show all features को भी yes करेंगे यह देखे accounting heading के अंतरगत enable interest calculation option दिखाई दे रहा है हम इसे yes कर रहे हैं और इस screen को save कर रहे हैं चलिए अब देखते हैं कि यदि हम किसी को ब्याज पर रुपए उधार देते हैं यानि loan देते हैं तो tally में उसकी entry कैसे करते हैं और फिर उस पर interest कैसे calculate करते हैं यहां पर हम पहले वाला ही उधारन ले रहे हैं हमने मुकेश को एक अप्रेल को 10,000 रुपए दो प्रतिशत मासिक ब्याज की दर पर तीन मेने के लिए उधार दिये चलिए अब टैली में इसकी entry कर लेते हैं चुकि हमने payment दिया है तो इसकी entry हम payment voucher में करेंगे तो सबसे पहले हम payment voucher open कर लेते हैं हमारे पास मुकेश का ledger बना हुआ नहीं है तो हम इसे create कर लेते हैं name में type करें loan to मुकेश अब चुकि हम इसे loan दे रहे हैं इसलिए इसका group होगा loan and advance इसके बाद यहां हमें activate interest calculation का option दिखाई दे रहा है जो की अभी no है हमने इस party को loan दिया है और हम उस पर interest calculate करना चाहते हैं इसलिए इस option को yes करेंगे और enterprise करेंगे यह देखिए ऐसा करते ही हमारे सामने interest parameters की एक window open हो गई है इसमें हमें interest calculation से संबंधे details देना होंगी यहां सबसे पहले है include transaction date for interest calculation इसका मतलब है कि जिस तारीक को transaction हुआ है उस तारीक को interest calculation में include करें यानि शामिल करें और इससे संबंधित नीचे दो option दिखाई दे रहे हैं पहला है for amount added इसका मतलब है कि जिस दिन amount जोड़ी गई है उस दिन को interest calculation में शामिल करें और दूसरा option है for amount deducted यानि जिस दिन amount घटाया गया उस दिन को interest calculation में शामिल करें अगर आपको यह options include करना है तो इन्हें yes करना है और अगर नहीं करना है तो no रहने देना है सामाने तया हम या तो इन दोनों options को yes करते हैं या दोनों को ही no रखते हैं हम अभी इन दोनों options को yes कर रहे हैं इन्हे यस या नो करने का interest calculation पर क्या प्रभाव पड़ता है यह हम आपको आगे example के साथ बताएंगे अब हम rate पर आ गए हैं यहां हमें ब्याजदर यानि rate of interest टाइप करना है हम to type कर रहे हैं देखिए enterprise करते ही interest style के 4 options दिखाई पड़ रहे हैं चलिए इन्हें एक एक करके समझ लेते हैं पहला है 30 day month जैसे कि आप सभी जानते हैं एक साल में 12 महिने होते हैं और उनमें कोई महिना 30 दिन का तो कोई 31 दिन का होता है और फरवरी का महिना या तो 28 या फिर 29 दिन का होता है अब यदि आप अपनी calculation में 30 दिन बीच जाने पर उसे पुरा महिना मानना चाहते हैं तो इसे select करें इसे अच्छे से समझने के लिए एक उधारन दे देते हैं मान लेजे हमने एक जन्वरी को किसी को रुपे उधार दिये हैं तो उसका एक महिना 30 जन्वरी को पूरा हो जाएगा और 31 जन्वरी से ही अगले माह की calculation चालू हो जाएगी दूसरा है 365 day year जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हर 3 साल के बाद 4 साल 365 दिनों की जगर 366 दिनों का होता है जिसे कि हम leap year कहते हैं यदि आप इसे select करते हैं तो 365 दिन भी जाने के बाद उसे एक साल मान लिया जाएगा चाहे वो साल 365 दिन का हो या फिर 365 दिन का तीसरा है calendar month यदि आप calendar month के हिसाब से ब्याज की calculation करना चाहते हैं यानि आप चाहते हैं कि महिना 30 दिन का हो या 31 दिन का या 28 या 29 दिन का जितने भी दिन का हो उसे एक महिना ही माना चाहे तो फिर आप ये option select करें चौथा है calendar year यदि आप calendar वर्ष के हिसाब से भी आज की calculation करना चाहते हैं तो इससे select करें इसमें यदि वर्ष 365 दिन का है तो उसे एक वर्ष माना चाहेगा और यदि वर्ष 365 दिन का है तो उसे भी एक वर्ष ही माना चाहेगा यहाँ पर हम calendar month select कर रहे है देखिए एक नई screen interest balances की आ रही है जिसमें तीन options दिखाई पड़ रहे है यदि आप party को रुपे उधार देते भी है और उससे रुपे उधार लेते भी है और आप चाहते हैं कि दोनों पर interest calculate हो तो आप यहाँ all balances select करें यदि आप party को केवल रुपे उधार देते हैं तो यहाँ debit balances only select करें और यदि आप party से रुपे उधार लेते हैं तो यहाँ credit balances only select करें चुँकि हमने यहाँ party को उधार यानि loan दिया है तो हम debit balances only select कर रहे हैं यह देखिए ऐसा करते ही interest parameter save हो गए हैं और हम वापस laser creation screen पर आ गए हैं, अब इस laser को भी save कर देते हैं, आगे बढ़ने से पहले हम आपको एक और बात बता दें कि यदि आप पहले से बने किसी laser में interest calculation चालू करना चाहते हैं, तो उस laser को alter करके activate interest calculation वाले option को yes करना होगा, और सभी जरूरी details टाइप करनी होगी, अब चुकि मुकेश को हमने 10,000 रुपय का लोन दिया है, इसलिए debit में 10,000 टाइप करेंगे और enterprise करेंगे, हमने ये payment cash के माध्यम से किया है, इसलिए यहां हम cash का laser select करेंगे, narration में टाइप करेंगे, loan given to मुकेश on interest, अब इस voucher को save कर लेंगे, तीन महने बाद एक जुलाई को मुकेश आया और बोला कि भाई साब मैं लोन चुकाने आया हूँ, ऐसे स्थिती में पहले हमें interest का amount tally में calculate करना चाहिए, इसके बाद इस interest के entry journal voucher में करना चाहिए, और फिर principal amount और interest दोनों को जोड़ कर, जितने रुपए बनते हैं, वे party से लेकर उसकी receipt voucher में entry करनी चाहिए. हम आपको इन दोनों के बारे में समझाना चाहते हैं, इसलिए अभी हम मान लेते हैं कि पहले सिर्फ principal amount जो की 10,000 रुपए है, वो हमें वापस मिल गया है और उसके entry receipt voucher में कर लेते हैं, बाद में interest calculation करेंगे. यह हमने entry कर ली, आईए अब interest calculate कर लेते हैं, अभी हम gateway of tally पर हैं, interest देखने के लिए display more reports पर जाना होगा, अब यहां से statements of accounts पर जाएंगे, देखिए यहां interest calculations लिखा दिखाई दे रहा है, हम इस पर जाकर enterprise कर रहे हैं, यहां आप देख सकते हैं, interest calculation की अलग-लग reports देखने के लिए options आ रहे हैं, चलिए इनको समझ लेते हैं, interest receivable में हमें जितनी भी पार्टियों से ब्याज लेना है, उन सभी की list आ जाती है, मान लिजे हमने 10 ग्रहकों के लेजर में interest calculation चालू किया हुआ है और हम एक साथ उन सभी का interest देखना चाते हैं, तो हम interest receivable में जाकर देख सकते हैं, इसी तरह से interest payable में हमें जितनी भी party को interest pay करना है, उन सभी की list आ जाती है, इसके बाद है ledger पर अभी हम इसे छोड़कर नीचे group के बाद कर लेते हैं, यदि आप किसी group में जितनी भी ledgers में interest calculation enable है, उन सभी की एक साथ interest calculation देखना चाते हैं, तो इसकी साहता से देख सकते हैं, अभी हमें individual एक ही customer का interest देखना है, तो हम ledger में जाएंगे, उसके लिए L प्रेस करेंगे, यह देखियां यहां पर list of ledgers में मुकेश का ledger दिखाई पढ़ रहा है, यहां पर आपके मन में एक सवाल आ सकता है, कि एक ही ledger क्यों दिखाई पढ़ रहा है, तो उसका कारण यह है, कि अभी हमने एक ledger में ही interest calculation चालू की है, हम इस पर enter press कर रहे हैं, अब हमें जिस period का interest देखना है, वो F2 press करके type करना होगा, हम एक अप्रेल 23 से एक जुलाई 23 तक का period type कर रहे हैं, और enter press कर रहे हैं, आगे बढ़ने से पहले हम आपको याद दिला दे कि हमने एक अप्रेल को रुपए दिये थे, और वो एक जुलाई को हमें वापस प्राप्त हो गए हैं, यह देखे हमने report का period एक अप्रेल से एक जून यानि तीन माह का 600 रुपए आ रहा है, आए आपको इसका कारण समझा देते हैं, हमने इन दोनों को यस किया था, इसमें पहले option card यह है कि जिस तारीक को रुपए दिये जा रहे हैं, यानि रुपए एड हो रहे हैं, क्या आप उसे calculation में लेना चाहते हैं, यदि लेना हैं, तो yes करें, और यदि नहीं लेना हैं, तो no करें, हमने यहाँ पर yes किया हुआ है, इसलिए interest एक अप्रेल से calculate हुआ है, इसी तरह दूसरे option का आर्थ है, कि जिस दिन रुपए प्राप्थ हुए, यानि deduct किये गए, जासे कि हमें 1 जुलाई को 10,000 रुपए प्राप्थ हो ध्यान रखें, ऊपर वाली option में हमने date include करने के लिए yes किया है, और नीचे वाली option में date include नहीं करने के लिए yes किया है, आईए अब हम इस party के ledger को alter करके, इन दोनों options को yes की बजाए no कर देते हैं, और उसका effect देख लेते हैं, हम party का ledger open करके इसमें alteration कर रहे हैं, हम इसे yes कर रहे हैं, और अब इन दोनों options को no कर रहे हैं, तरिसल हमारा ये मानना है कि इन दोनों options को no रखना ज्यादा सही है, चलिए अब इस screen को save कर लेते हैं, और इस ledger alteration screen को भी save कर लेते हैं, अब हम escape की press करके वापस report पर आ गए हैं, ये देखिए इन options को no करने से सब उल्टा हो गया है, हमने जिस तारीक को रुपए दिये हैं, यानि एक अप्रिल, उस तारीक से interest calculate ना होकर, उसके अगले दिन से calculate हो रहा है, और जिस तारीक को रुपए प्राप्त हुए हैं, उस तारीक तक, यानि एक जुलाई तक का interest calculate हो रहा है, घ्यान रखें, इसमें हमने उपर वाली option में date include नहीं करने के लिए no किया है, और नीचे वाली option में date include करने के लिए no किया है, इस तरह आप इन दुनों options का उप्योग अच्छे से समझ गए होंगे, अब हम party की ledger report open करके, 10,000 रुपए की हमने जो receipt बनाई थी उसे delete कर देते हैं, और सीधे तरह से काम करना समझा देते हैं, तीन मेने बाद एक जुलाई को मुकेश आया और बोला कि भाई साब मैं लोन चुकाने आया हूँ, प्लीज प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट जोड़कर बताएं कि मुझे आपको कितने रुपए देना है, हम इंटरेस्ट कैलकुलेशन के लिए गोटू पर जाएंगे, यहां टाइप करेंगे इंटरेस्ट और फिर यहां अपनी जरूरत के अनुसार, जो भी ऑप्शन पर चाहें, जैसे इंटरेस्ट रिसीवेबल या इंटरेस्ट पेबल या लेजर इंटरेस्ट कैलकुलेशन पर चले जाएं, हम लेजर इंटरेस्ट कैलकुलेशन पर जाकर एंटर प्रेस्ट कर रहे हैं, यहाँ पर party का नाम selected है, हम enter press कर रहे हैं अब जिस period का interest देखना चाहते हैं F2 press करके वो type कर देंगे यह देखें यहाँ पर कितना interest बनेगा वो दिखाई पड़ रहा है एक बार ज़रूर ध्यान रखें, इस interest का हमारी books पर कोई effect नहीं आता है इसका effect देने के लिए हमें इसके entry जर्णल voucher में करनी होगी सबसे पहले हम date change कर लेते हैं debit में हम मुकेश का laser select करेंगे यहाँ पर ब्याज का amount type करेंगे enter press करके आगे बढ़ेंगे credit में interest receivable का laser select करना है यह laser बना हुआ नहीं है तो हम इसे create कर लेते हैं name में type करेंगे interest receivable under में हम indirect incomes group select करेंगे क्योंकि यह ब्याज हमारी indirect income है activate interest calculation को no ही रहने देंगे अब इस laser को save कर लेंगे अब enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे यहाँ narration type करेंगे और अब इस voucher को save कर लेंगे चले अब हम receipt voucher पर चलते हैं और मुकेश से interest के साथ principal amount receive कर लेते हैं credit में मुकेश का laser select करेंगे यह देखिए यहाँ मुकेश से loan और interest मिलाकर जो amount लेना है वो दिखाई पड़ रहा है हम इसे यहाँ पर type कर देंगे और enter press करेंगे अब debit में cash select कर लेंगे यहाँ पर narration type करेंगे being loan amount received with interest और इस voucher को save कर लेंगे हमने पिछली वीडियो में जिस company में काम किया था वही company यहाँ open कर ली है यहाँ हम आपको बता दें कि पिछली वीडियो में हमने जो interest parameters देखे थे वो parameters और sundry data और sundry creditor group के लिए जो parameters होते हैं वो अलग-अलग होते हैं और इस वीडियो में हम आपको इनहीं के बारे में समझाएंगे हम credit sales का एक उधारन ले रहे हैं हमने एक अप्रेल को customer दीपक traders को BPL TV 20 inches के चार नग 25,000 रुपए प्रती नग के भाव से उधार बेचे माल पेशते समय हमने उसे कहा कि आप हमें जितने दिन में payment करेंगे हम उसके लिए आप से 1% पर मंत की दर से ब्याज लेंगे customer हमारी बात से सहमत हो गया और हमें बिल बनाने का बोला इस sales के entry करने से पहले हम यह देख लेते हैं कि हमारा bill wise detail option चालू है या नहीं उसके लिए F11 प्रेस करेंगे यह देखे एनेबल bill wise entry option यस ही है यदि आपके tally में यह no हो तो पहले इसे yes कर लें आने था sales purchase के entry करते समय आपके सामने bill wise details की screen नहीं आएगी जो की जुरूरी है और इसका क्या कारण है यह हम आपको बात में बताएंगे बिल वाइस details option क्या है इसके बारे में हम आपको अपनी वीडियो number 61 से लेकर 66 तक में detail में बता चुके हैं चलिए अब sales entry कर लेते हैं आगे बढ़ने से पहले एक और खास बात ध्यान रखें F12 की प्रेस करके यह देख लें कि use default bill wise details for bill allocation option no होना चाहिए यदि yes हो तो उसे no कर दें यदि हम इसे no नहीं करते हैं तो आगे काम करते समय बिल वाइस details की window नहीं आएगी चलिए date change कर लेते हैं party account name में हमें दीपक traders का ledger select करना है यह ledger बना हुआ नहीं है तो पहले इसे create कर लेते हैं name में type करेंगे दीपक traders under में sunry data group select करेंगे maintain balance bill by bill को yes ही रखना है और enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे अब है activate interest calculation चूँकि हम दीपक traders के ledger पर interest calculate करना चाहते हैं इसलिए इसे yes करेंगे और फिर enterprise कर देंगे एक और बात यदि आपने पहले से किसी party का ledger बनाया हुआ है और आपको अब उसमें interest calculation चालू करना है तो उसके ledger को alter करके उसमें activate interest calculation को yes करना होगा यह देखिए हमारे सामने interest parameters की window open हो गई है इसमें सबसे पहला option है calculate interest transaction by transaction यदि हम किसी देंदार या लेंदार के ledger में इसे yes करते हैं तो हम उससे जितने भी transactions करेंगे यानि जितने भी purchase या sell करेंगे उन सभी के लिए अलग-अलग ब्याज की calculation की जा सकती है हम इसे yes कर रहे हैं यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें प्रत्यक transaction यानि प्रत्यक purchase या sell के लिए अलग-अलग ब्याज की calculation करने के लिए ये option तभी काम करता है जब आपने ledger में maintain balance bill by bill को yes किया होगा अब enterpress करेंगे देखिए इसको yes करते ही नीचे को option आ गया है override parameters for each transaction अभी हम इसे no ही रहने दे रहे हैं अब बात करते हैं नीचे के इन सभी options के बारे में इन सभी के बारे में हम अपनी पिछली वीडियो में detail में बता चुके हैं इसलिए इने 6 से समझने के लिए उस वीडियो को ज़रू देख लें यहाँ पर हम पिछली वीडियो में बताएं अनुसार इन दोनों को no ही रहने दे रहे हैं rate में 1% यहाँ calendar month और यहाँ debit balance only select कर रहे हैं और इस laser creation script को भी save कर लेते हैं यहाँ sell select करेंगे यहाँ item यहाँ quantity और यहाँ rate अब enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे यहाँ bill wise details में new reference आ रहा है हमें यही चाहिए enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे अब हम इस bill को save कर लेते हैं दीपक traders एक मही को आया और बोला कि मुझे आपको ब्याद सहित कितने रुपए देना है यह बताईए हमने go to पर जाकर टाइप किया interest यहाँ से laser interest calculation पर जाकर enterprise किया और यहाँ party का नाम select किया period change किया देखिए interest calculation report दिखाई दे रही है इसे detail में देखने के लिए ALT के साथ F5 की press करें यह देखिए यहाँ पर आप detail report देख सकते हैं हमने इसे देखकर customer को बताया कि एक लाख बिल के और एक हजार रुपए ब्याच के हुए है customer ने हमें एक लाख एक हजार रुपए दे दिये अब आई यह देखते हैं कि tally में इसकी entry कैसे करेंगे सबसे पहले तो हमें जो interest लेना है उसकी entry journal voucher या debit note voucher में करनी होगी हम journal voucher open कर रहे है date change करेंगे debit में दीपक ट्रेडर्स का लेजर सेलेक करेंगे यहाँ interest का amount टाइप करेंगे यह देखे बिलवाइस details की स्क्रीन आ रही है चुंकि यह interest हमें sell bill के against प्राप्त हो रहा है इसलिए यहाँ हम against reference सेलेक करेंगे ऐसा करते ही यहाँ हमें वो bill दिखाई दे रहा है जिस पर हमें interest लेना है घ्यान रखें यहाँ हमें यह bill सिलेक करना ज़रूरी है नहीं तो यह interest इस bill के साथ add नहीं होगा इसे सिलेक करने के बाद enterprise करेंगे देखें यहाँ bill का पूरा amount आ रहा है चुकि हमें interest को दीपक ट्रेडर्स के bill के साथ add करना है या कह सकते हैं कि interest का amount दीपक ट्रेडर्स के लेजर में debit करना है तो उसके लिए यहाँ interest amount टाइप करेंगे यहाँ CR की जगट DR टाइप करेंगे और credit में interest receivable का account सिलेक करेंगे अब इस voucher को save कर लेंगे इस तरह हमने interest के entry कर ली है अब party ने हमें जो एक लाख एक अजार रुपए दिये हैं उसके entry receipt voucher में कर लेते हैं यह amount हमें bill के against प्राप्त हुआ है इसलिए यहाँ against reference सिलेक करेंगे यह देखिए यहाँ पर bill amount और interest दोनों साथ में जुड़कर आ रहे हैं हम इसे सिलेक कर लेंगे enter press करती हुए आगे बढ़ेंगे यहाँ हम cash account सिलेक कर लेंगे अब इस voucher को save कर लेंगे आगे समझने के लिए हम दीपक ट्रेडर्स की वो interest calculation report बोपन कर लेते हैं जो हमने पिछली वीडियो में देखी थी इस report को बार बार खोलने और बंद करने की बजाए आखिर तक हम इसे open ही रखेंगे ताकि हम interest calculation को अच्छे से समझ सकें अब हम आपको advanced interest parameters समझा देते हैं उसके लिए हमें दीपक ट्रेडर्स के लेजर में alteration करना होगा यहां हम activate interest calculation पर जाएंगे यह देखिया interest parameters की window open हो गई है यहां पर यदि हम override parameters for each transaction को yes कर देते हैं तो इससे यह होगा कि हर transaction record करते समय यानि हर sales purchase के vouchers बनाते समय इस तरह की interest parameters की screen आएगी जिसमें आप अपनी जरूरत की अनुसार changes कर सकते हैं हम इसे yes कर रहे हैं और इस screen को भी save कर रहे हैं हम skip की press करके वापस interest calculation report पर आ गए हैं अपने ध्यान दिया होगा कि लेजर में alteration करने से पहले यहां हमें तीपक ट्रेडर्स की जो interest report दिखाई दे रही थी वो अब पार्टी के लेजर में override parameters for each transaction option को yes करने से चली गई है चली आपको उसका कारण समझा देते हैं तो इसका कारण यह है कि जब हम किसी लेजर में interest calculation option को enable करके कुछ transactions record कर लेते हैं और उसके बाद उस लेजर में override parameters for each transaction को yes करते हैं तो इस तरह की problem आ सकती है इसका हल यह है कि यदि आप किसी लेजर में override parameters for each transaction को yes करना चाहते हैं तो जब शुरू में आप उस लेजर में interest calculation चालो करते हैं उसी समय इसे भी yes कर दें और यदि आप कुछ transactions record करने यानि purchase sales voucher बनाने के बाद इसे yes करते हैं तो फिर आपको पहले बने सभी vouchers को एक एक करके open करना होगा और फिर enterprise करते हुए उन्हें फिर से save करना होगा चलिए हम आपको यह करके बता देते हैं हमने यहाँ वो voucher open कर लिया है जिसकी report अभी दिखाई नहीं पढ़ रही है अब हम enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे पहले voucher बनाते समय यहाँ interest parameters की window नहीं आ रही थी पर अब आ रही है इसकी वज़े यह कि हमने override parameters for each transaction option को enable कर दिया है ध्यान रखें आप आप इस ledger को लेकर जब भी कोई sales purchase की entry करेंगे तो इस तरह की window आएगी और उसमें आप जो भी changes करना चाहें कर सकते हैं यहाँ हम जैसा यह पहले था वैसा ही रखते हुए enter press करते हुए आगे बढ़ रहे हैं यह देखें voucher फिर से save हो गया है अब हम escape की press करके report पर चलते हैं यह देखें वापस report दिखाई दे रही है चलिए अब advanced interest parameters को समझ लेते हैं उसके लिए हम फिर से laser alteration screen पर चलते हैं यहां हम activate interest calculation पर जाएंगे यह देखें interest parameters की window open हो गई है हम advanced interest parameters को भी enable करना चाहते हैं इसलिए F12 की press करेंगे और use advanced interest parameters को yes कर लेंगे और enterprise करेंगे यह देखें interest parameters की window में एक नए option override advanced parameters आ रहा है साथ ही नीचे की और advanced parameters से संबंदित कुछ नए options भी आ रहे हैं पहले हम enterprise करते हुए एक बार नीचे तक चलते हैं हम इन सभी options को एक एक करके समझेंगे यह एक खास बात ध्यान रखें कि यदि आप चाहें तो यह सभी settings यहीं लेजर alteration screen पर कर ले और इन दोनों options override parameters for each transaction और override advanced parameters को नो रखें ऐसा करने से transaction record करते समय interest parameter की कोई भी screen नहीं आएगी और आपने लेजर में interest से संबंदित जो भी setting की होगी वही applicable होगी पर यदि आप यह सारी setting यहां न करते हुए हर transactions को record करते समय वहीं पर करना चाहते हैं तो आप इन दोनों options को yes कर दें ऐसा करने पर transactions record करते समय भी इस तरह की screen आएगी जिसमें आप जो चाहे changes कर सकते हैं हम transaction record करते समय ही यह सारी settings करके आपको इन सभी के effect बताना चाहते हैं इसलिए इने yes रखते हुए इस screen को save कर रहे हैं साथ ही इस laser को भी save कर रहे हैं चलिए अब हम एक invoice बना लेते हैं यह देखिए interest parameters की window open हो गई है इसमें सबसे पहले है interest rate और उससे संबंधित options यदे आप इनमें कुछ changes करना चाहते हैं तो कर सकते हैं हम enter press करते हुए applicability पर आ गए हैं यहां हम always select कर रहे हैं from में date of applicability select कर रहे हैं date के आगे 1 April आ रहा है ध्यान रखें यह voucher की date है और हम इसमें कोई change नहीं कर सकते तू में हम 25 April टाइप कर रहे हैं इसका interest calculation पर क्या प्रभाव पड़ेगा यह हम आगे देखेंगे इसके बाद है rounding method आपका जो interest calculate होगा यदि उसमें रुपियों के साथ पैसे भी आते हैं तो आप उसे जिस method से round off करना चाहते हैं यहां से वो method select कर लें यह तीनो rounding methods क्या हैं और किस तरह से काम करती हैं इसके बारे में हम आपको video number 89 में detail में बता चुके हैं हम यहां normal rounding select कर रहे हैं और rounding limit में one type कर रहे हैं अब interest parameters को save कर लेते हैं अब इस voucher को भी save कर लेते हैं यह हम वापस report पर आ गए हैं आप यह उपर देख सकते हैं कि यह report एक अपरल से एक मही तक की है पर report में इस bill में interest की calculation voucher की date से लेकर 25 अपरल तक की हुई है इसका कारण यह है कि हमने यहां 2 में यही date ली थी आप 25 अपरल के बाद किसी भी date का period से लेक करें interest 25 अपरल तक ही calculate होगा हाँ यदि आप 25 अपरल के पहले की किसी date तक का interest देखना चाहते हैं तो वो आप देख सकते हैं जैसे हम period 1 अपरल से 10 अपरल कर रहे हैं अब आप देख सकते हैं कि interest की calculation 10 अपरल तक की ही हो रही है हमने अभी जो voucher save किया था उसमें कुछ alteration कर लेते हैं यहां हम two में ये date delete कर देते हैं और इससे save कर लेते हैं हम escape की press करके वापस report पर आ गए हैं अब आप यहां जो भी period लेंगे जैसे की यहां हम 1 अपरल से 1 जून ले रहे हैं अब आप देख सकते हैं हमने जो period select किया है उस पूरे period का interest calculate हो रहा है हम फिर से एक voucher बना रहे हैं इसमें applicability में past due date ले रहे हैं ऐसा करते ही days का एक नया option आ गया है इसमें हम 10 type कर रहे हैं और from में date of applicability select कर रहे हैं यहां normal rounding और यहां one type कर रहे हैं इस तरह select करने पर आपने यहां पर जितने भी दिन type किये होंगे voucher बनाने की तारिक से लेकर उतने दिन तक customer को कोई भी interest नहीं देना होगा और वो इन दिनों को छोड़ कर जितने भी दिन बाद payment करेगा उससे उनका interest देना होगा और अब इसे save कर लेंगे अब इस voucher को भी save कर लेंगे आईए इसकी report देख लेते हैं यह देखिए पहले interest की calculation दो तारिक से हो रही थी और अब 10 दिन छोड़कर 12 अप्रेल से हो रही है चलिए आगे बढ़ते हैं और एक नया voucher बना लेते हैं यहां हम due date और credit days में 5 days टाइप कर रहे हैं यहां past due date सेलेक करके 10 days टाइप कर रहे हैं यहां पर date of applicability सेलेक कर रहे हैं rounding में normal limit में one type कर रहे हैं अब इस screen को और voucher को save कर लेंगे आईए अब अंधर से report देख लेते हैं यह देखिए यहां credit days के 5 दिन और past due date के 10 दिन इस तरह से 15 दिन छोड़कर 17 तारिक से interest की calculation शुरू हुई है चले आगे बढ़ते हैं और एक नया voucher बना लेते हैं यहां हम applicability में always और यहां date specified during entry सेलेक्ट कर रहे हैं यहां हम आपको एक नई बात समझाना चाहते हैं कि मान लेजिए आप इस बिल में यह चाहते हैं कि 5 अप्रेल से 15 अप्रेल तक rate of interest 1 परसंट हो और 15 अप्रेल से 30 अप्रेल तक rate of interest 2 परसंट से calculate हो और आखिर में 30 अप्रेल के बाद से customer कभी भी payment करें तो उसका interest 3 परसंट से calculate हो तो उसके लिए हमें इस तरह से parameter set करना होंगे आप चाहें तो इसी तरह आगे और भी अलग-अलग rate of interest set कर सकते हैं हम इने save कर रहे हैं अब इस voucher को भी save कर लेंगे यदे कि हमने जो period और rate of interest टाइप किये थे उनके अनुसार ही interest की calculation हुई है चलिए अब आपको due date of invoice, oblique reference का मतलब समझा देते हैं यदे आप bill wise details screen पर due date of credit days में मान लीजे 11 दिन टाइप करते हैं और उसके साथ आप always select करें या past due date select करके कितने भी दिन टाइप कर दें और फिर due date of invoice, oblique reference select कर लें दोनों ही इस्थिती में bill की interest calculation, due date या credit days जो कि यहाँ 11 दिन हैं उसके बाद से ही होगी और इसी तरह effective date of transaction से आशे होता है कि कई बार हम माल का बिल तो बना देते हैं पर कई कारण ऐसे भी होते हैं जैसे कि गाड़ी वाला माल लेने ही नहीं आया ऐसी इस्थिती में जब माल हमारे यहां से डिलीवर हो उस दिन से calculation चुरू हो तो उसके लिए इस option का उप्योग किया जाता है आप due date और credit days के साथ या इसके बगएर always या past due date के साथ इन सभी options का अच्छे से उप्योग करके देखें और जिनका result आपको अपने हिसाब से ठीक लगे उनका उप्योग करें खास ध्यान रखें अपनी ज़रूरत के हिसाब से भविशे में आने वाले result का पहले अध्यन कर लें क्योंकि यहां पर कई सारे options मिलकर अलग-अलग result देते हैं आखिर में आपसे एक request है कि यह एक cutting topic है जब आप एक-दो बार इसके आधार पर practice करेंगे तो यह असानी से समझ में आ जाएगा सबसे पहले हम सरल भाषा में आपको CC limit यानि cash credit limit के बारे में बता देते हैं यह एक short term loan है जो व्यवसायों को उनकी वित्तिय यानि financial आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए बैंकों और वित्तिय संस्थानों द्वारा दिया जाता है इसका उपयोग व्यवसायों के अलग-अलग उदेशियों जासे की कच्चामाल खरीदना, स्टॉक बढ़ाना, व्यवसायों से संबंदित अन्य खर्चों आधी के लिए किया जाता है ये एक सिक्योर्ट लोन होता है और व्यवसाय को कैश क्रेडिट लोन प्राप्त करने के लिए बैंक को फिक्स्ट असेट्स स्टॉक आधी के गारंटी देना होती है अब बात करते हैं OD यानि overdraft की ये सुविधा सरकारी और नीजी बैंकों द्वारा व्यक्तियों या कंपनियों को दी जाती है ताकि वो अपने बैंक अकाउंट में बैलन्स शुन्य होने पर भी पैसा निकाल सके इससे लिए गए लोन का उप्योग आप अपने नीजी या व्यवसाई किसी भी आवशक्ता को पूरी करने के लिए कर सकते हैं ज्यादा तर बैंक सेलरी अकाउंट, फिक्स डिपॉजिट यानि एफडी, शेयर, बॉन्ड और बीमा पॉलिसी जैसी असेट्स के अगिंस्ट ओवरड्राफ्ट की सुविधा देते हैं केश क्रेजिट लिमिट और बैंक ओवरड्राफ्ट, दोनों में ही बैंक हमारे लिए एक लिमिट तै करता है और हम बैंक द्वारा तै की गई लिमिट तक ही रुपिया निकाल सकते हैं, यानि विड्रॉप कर सकते हैं ये रुपया हम अपनी जरूरत अनुसार थोड़ा-थोड़ा करके या ज्यादा कैसे भी निकाल सकते हैं। इसी तरह जब आपके पास जितना भी रुपया हो आप वापस जमा कर सकते हैं। घ्यान रखें, इन दोनों में ही आप जो अमाउंट लोन के रुप में लेते हैं, उसी पर आपको ब्याज देना होता है। यानि यदि आपके लिए में एक लाख रुपय की है और आपने पच्चेस अजार रुपय ही निकाले हैं, तो ब्याज केवल पच्चेस अजार रुपय पर ही लगेगा। हाँ, दोनों ही ठाइप के अकाउंट्स पर अलग-अलग बैंक अपने इसाब से कुछ चार्जेस लगाते हैं, जैसे बैंक प्रोसेसिंग चार्जेस या कुछ अन्य चार्जेस भी हो सकते हैं। तो ये तो हमने आपको कैश क्रेडिट लिमिट और बैंक ओवर ड्राफ्ट दोनों के बारे में संक्षिप्त में समझा दिया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, और यदि आपने इन दोनों में से बैंक से कोई भी रिण लिया है, तो उसकी इंट्रेस कल्कुलेशन का तरीका एक ही है। वैसे मुख्य रूप से व्यवसाय में CC लिमिट का उप्योग किया जाता है, इसलिए हम उसी पर ये वीडियो बना रहे हैं। यहाँ पर हमने अपनी वही कंपनी ओपन कर ली है जिस पर इससे पहले वाली वीडियो में हमने काम किया था। चलिए अप टैली में काम करना शुरू करते हैं। हमने अपने मकान की ग्यारंटी पर SBI यानि State Bank of India से CC लिमिट ली है। तो सबसे पहले हम उसका लेजर बना लेते हैं। यहाँ नाम में हम SBI CC अकाउंट टाइप कर रहे हैं। अंडर में हमें Group सेलेक करना हैं। तो यह देखिए लिस्ट में Bank OCC Account और Bank OD Account दो ग्रूप सारे हैं। ध्यान रखें यह दोनु एक ही Group के दो नाम हैं। हम Bank OCC Account सेलेक कर रहे हैं। यह देखिए Group सेलेक करते ही उसका नाम बदलकर Bank OD Account हो गया है। यहां हम activate interest calculation को yes करेंगे और enter press करेंगे यह देखें interest parameters की window आ रही है यहां पर पहला option है calculate interest based on इसका मतलब है कि आप ब्याज की गर्णा किस आधार पर करना चाहते हैं इसके सामने दो options है bank reconciliation date इसको हम आपको आगे समझाएंगे और दूसरा है voucher date अभी हम इसी को select कर रहे हैं इसका अरतिये है कि हमारी books में जिस तारिक को voucher बना होगा interest की calculation उस तारिक के आधार पर ही होगी इसके नीचे आप जो options देख रहे हैं उनके बारे में हम आपको अपनी पहली वीडियो में समझा चुके हैं इन दोनों ही options को हम no ही रहने देंगे अब हम enterprise करके rate पर आ गए हैं यहां हम 12 type कर रहे हैं और यहां calendar year select कर रहे हैं ध्यान रखें, bank की ब्याज़तर हमेशा yearly ही होती है यहां पर हम credit balances only select कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, उसका कारण भी बता देते हैं यह हमारा loan account है, इसलिए prior इस account में हमें bank का रुपया देना ही निकलेगा जिस पर हमें ब्याज देना है पर कभी ऐसा भी हो सकता है कि हमारा रुपया bank में जमा हो, तो ध्यान रखें bank हमें उस पर कोई ब्याज नहीं देगा पस यही कारण है कि हम credit balance only select कर रहे हैं applicable form में वो तारीक टाइप करें जिस तारीक से आप ब्याज की calculation करना चाहते हैं यहाँ पर एक अप्रेल तारीक आ रही है हम इसे रहने देते हैं 2 के आगे कोई तारीक टाइप नहीं करना है यहाँ rounding में normal rounding और यहाँ limit में one type कर रहे हैं अब हम इस screen को save कर लेंगे यहाँ आपको bank ने जो limit sanction की है वो type करें यहाँ पर खाते की पूरी details type करें यहाँ bank का mailing address type करेंगे और अब हम इसे save कर लेंगे आए अब हम कुछ transactions record कर लेते हैं पहले हम आपको एक बात समझा दें कई बार कई लोगों को confusion हो जाता है कि हमारे जो normal bank accounts होते हैं जिसमें हमारा रुपया जमा रहता है जैसे कि saving account या current account और CC या overdraft account जिसमें कि bank का पैसा हमारे पास कर्ज के रूप में रहता है इन सभी के LinkedIn की entry same ही रहती है या फिर इनको record करने में कोई अंतर होता है इस तरह का confusion कई लोगों को हो जाता है तो हम आपको बता दें कि bank के किसी भी तरह के transactions record करने में कोई फर्क नहीं होता ये सब एक जैसे ही होते है CDC एक बात ध्यान रखे यदि आपको bank से रुपया मिला है तो आप bank को credit करेंगे और यदि आपने bank को रुपया दिया है यानि जमा किया है तो आप bank को debit करेंगे ये खास ध्यान रखना है चलिए अब हम अपनी books में कुछ entry कर लेते है पहली entry है हमने एक अपरेल को Sbicc account के check number 121111 से 25,000 रुपय नगर निकाले अब इसकी entry हम contra voucher में कर लेते हैं credit में हम Sbicc account select करेंगे यहाँ पर 25,000 टाइप करेंगे यहाँ पर हम check number टाइप कर देंगे debit में cash select करेंगे अब यहाँ पर narration टाइप कर देंगे और अब इस voucher को save कर लेंगे दूसरी entry है एक अपरेल को हमें customer 2K HDFC bank से NEFT द्वारा 20,000 रुपए हमारे Sbicc account में advance payment प्राप्त हुए अब इसकी entry receipt voucher में कर लेते हैं credit में customer 2 select कर रहे हैं यहाँ 20,000 टाइप करेंगे यहाँ advance select करेंगे enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे DR में Sbicc account select करेंगे enterprise करते हुए आगे बढ़ें यहाँ हमें जिस तरह payment प्राप्त हुआ है उसकी detail टाइप करेंगे और अब इस voucher को save कर लेंगे इसी तरह अपरेल मैने में हमारे CC account में जितनी भी transactions हुए हैं उन्हें हमने tally में record कर लिया है आईए अब हम आपको bank का ledger दिखा देते हैं यहाँ पर हम कुछ configuration कर लेते हैं यह देखिए यह सभी transactions हमारे CC account में अपरेल मा में हुए हैं जिनने हमने क्रमा नुसा record कर लिया है अब हम देखते हैं कि bank का जो रुपया हमने उपयोग किया है उसका interest कितना देना होगा उसके लिए go to पर जाकर type करेंगे interest अब लेजर interest calculation पर जाकर enterprise करेंगे यहाँ से Sbicc account पर जाएंगे यह देखिए Sbicc account की interest calculation report आ रही है सबसे पहले हम अप्रेल मा यानी एक अप्रेल से 30 अप्रेल तक का period सिलेक कर लेते हैं यह देखिए हमारे हिसाब से हमें bank को 852 रुपय interest देना है अब bank ने हमें अप्रेल मा का जो bank statement दिया है उससे देख लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं बैंक ने हमसे 800 रुपय interest चार्ज किया है अब इन दोनों में difference आ रहा है हमारे हिसाब से 852 रुपय होते हैं और bank ने 800 रुपय चार्ज किये अब यहाँ पर एक सवाल है कि हमारी books में और bank statement में जो entries होती हैं दोनों का आधार तो एक ही होता है तो फिर इसमें difference कैसे आ सकता है तो यहाँ आपको याद दिला दें कि हमने आपको bank reconciliation के हमारी video number 100, 101, 102 और 103 में detail में समझाया है कि हमारी books के bank account और bank statement दोनों के balance में difference आने के क्या क्या कारण हो सकते हैं और इस difference को दूर करने के लिए bank reconciliation statement कैसे बनाते हैं फिर भी हम आपको यहाँ पर short में इसके कारण समझा देते हैं उसके लिए पहले हम escape की प्रेस करके वापस leisure report पर आ गए हैं हम इस report के साथ ही bank statement रख कर आपको कुछ basic बातीं समझा रहे हैं पहली हम bank से cash निकालते हैं या bank में cash जमा करते हैं तो उसकी entry हमारी books में और bank statement दोनों में एक ही तारिख में होती है और जैसा कि आप इस entry में देख रहे हैं हमने bank से cash निकाला है और दोनों स्थान पर तारिख एक ही है इसी तरह इस entry में हमने bank में cash जमा किया है और दोनों जगों पर एक ही तारिख है दूसरी बात यदि हम किसी को NEFT, RTGS, IMPS या UPI के माध्यम से payment करते हैं तो उसकी भी entry हमारी books में और bank statement दोनों में एक ही तारिख में होती है जैसा कि आप इस entry में देख रहे हैं ध्यान रखे हमने ये payment NEFT से किया है जब हमें कोई party NEFT, RTGS, IMPS या UPI या अन्य किसी भी माध्यम से सीधे हमारे bank खाते में payment करती है और यदि वो इसकी सूचना हमें कुछ दिन बात देती है तो ऐसी इस्थिति में हमें जिस दिन bank में payment आया है उसी दिन में अपनी books में entry करना चाहिए या फिर यदि हम entry सूचना मिलने वाले दिन कर रहे हैं तो instrument date में हमें वही तारीक टाइप करना होगी जिस तारीक को हमारी bank में payment आया है नहीं तो आप bank reconciliation नहीं कर पाएंगे जैसे कि आप इस voucher में देख रहे हैं हमने ये entry 30 अपरेल में की है जबकि bank में इसका payment एनी एफटी द्वारा 27 अपरेल को ही आ गया था इसलिए हमने instrument date में तारीक 27 अपरेल टाइप की है जब ही हम किसी supplier को bank के check से payment करते हैं तो हम हमारी books में उसकी entry उसी तारीक में कर लेते हैं जिस तारीक को हमने check दिया है अब ऐसा ज़रूर नहीं है कि supplier उस check को उसी दिन clearing के लिए अपने bank में लगाए वो उस check को एक दो दिन बाद भी लगा सकता है और यदि वो उसे उसी दिन bank में जमाभी कर दे तो उस check को clear होने में दो तिन दिन भी लग सकते हैं अब ऐसे में हमारे bank account से रुपे तभी डेविट होंगे जब वो check clear होगा तो इस कारण से हमारी books में जो entry है वो और हमारी bank statement में जो entry की गई है दोनों में अलग अलग तारीख हो सकती है जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे है इसे तरह जब हमें किसी customer या अन्नी किसी party से check प्राप्त होता है तो हम उसे bank में लगा कर उसकी entry तुरंथ हमारी books में कर लेते हैं पर कभी-कभी bank में उस check को clear होने में दो-तिन दिन भी लग जाते हैं अब bank तो हमारे account में वो entry तभी करेगा जब उसे रुपए मिलेंगे जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं आपको यह report पूरी दिखाई दे इसके लिए हम screen के font size को कम कर रहे हैं यह देखे अब पूरी report एक साथ दिखाई दे रही है तो इस तरह आपने देखा कि किन अबकारणों से हमारी books में जो entry है उनमें और हमारी bank statement पे जो entry है उनमें दोनों में अलग-अलग तारीक हो सकती है अब हम वापस font size को पहले जैसा कर लेते हैं अब आगे बढ़ते हैं अभी हमने जो interest calculation देखी यह हमने voucher date select करके की है यानि इसमें जो interest की calculation हुई है वो हमारी books में जिस तारीक में vouchers बने हैं उसकी तारीक को लेकर की गई है जबकि bank ने interest calculation उस तारीक को आधार लेकर किया होगा जिस तारीक को उनके यहां debit credit हुआ है अब सवाल यह है कि हम कैसे पता करें कि bank ने जो interest हमारे account में charge किया है वो सही है तो इसके लिए हमें interest उसी date के आधार पर calculate करके देखना चाहिए जिस तारीक को bank में debit और credit हुआ है और ऐसा करने के लिए हमें bank के laser को alter करके उसमें interest parameters में एक setting करना होगी चलिए यह कर लेते हैं यह हम bank के laser alteration screen पर आ गए है एंटर करते हुए आगे बढ़ जाए यह आप देख सकते हैं interest parameters आ रहा है यहां हमें voucher date की जगह पर bank reconciliation date option सेलेक करना होगा अब हम इसे save कर लेंगे फिर इस laser को भी save कर लेंगे हम skip की press करके वापस bank की laser report पर आ गए हैं अब हमें अपनी books में bank reconciliation करना होगा और उसी के आधार पर हम bank की तरह सही calculation कर पाएंगे bank reconciliation कैसे करते हैं इस बारे में हम आपको पहले ही बता चुके हैं फिर भी यहाँ पर हम short में समझ लेते हैं यह देखिए यहाँ पर हमें reconcile option दिखाई पढ़ रहा है इसके लिए हम alter के साथ R की प्रेस कर रहे हैं यह देखिए हमने bank से 25,000 रुपए निकाले थे तो statement में इस entry की तारीक देकर यहाँ पर तारीक टाइप कर देंगे इसी तरह हम आगे बढ़ रहे हैं यह देखिए हमने supplier 1 को एक तारीक को चेक दिया था जो कि bank से 3 तारीक को clear हुआ है तो यहाँ पर हम तारीक 3 अपरेल टाइप कर देंगे इसी तरह हमने पूरा reconciliation कर लिया है अब यह एक entry है जिसमें हमने supplier 3 को check number 121117 से payment किया है यह check अभी bank में clear नहीं हुआ है इसलिए इसकी entry bank statement में नहीं दिखाई पड़ रही है और यही कारण है कि हमने यहाँ bank date नहीं डाली है इसके अलावा यहाँ bank statement में यह जो interest की entry है इसे अभी हमने अपनी books में record नहीं किया है अभी जब हम interest amount confirm कर लेंगे तो इसकी entry अपनी books में कर लेंगे अब हम इस reconciliation को save कर लेते हैं यह हमने reconciliation कर लिया है और interest parameters में भी bank reconciliation date को select कर लिया है चलिए अब वापस interest calculation report पर चलते हैं यह देखे अब इस report में interest का amount वही आ रहा है इसका मतलब कि bank ने सही calculation की है यहां हमने वही company open कर ली है जिसमें हमने पिछली वीडियोज में भी काम किया था इस company में हमने पहले से ही interest calculation को enable किया हुआ है अब सबसे पहले हम excels की entry कर लेते हैं हमने एक जुलाई को sham traders को 25,000 रुपए प्रतिनक के भाव से BPL TV 20 inches के चारनक उधार बेचे माल देते समय हमने customer से कहा कि यदि आप ये माल उधार खरीदते हैं तो आप जब भी इसका payment करने आएंगे आपको 2% monthly interest देना पड़ेगा customer हमारी बाद से सहमत हो गया और उसने माल खरीद लिया तो चलिए इसके entry कर लेते हैं यहां हमें sham traders का laser select करना है जो की बना हुआ नहीं है इसलिए पहले तो इसे create कर लेते हैं यहां पर हम activate interest calculation को yes करेंगे और enter press कर देंगे यह देखिए interest parameters की window आ रही है यह सब क्या है इन्हें कैसे set करते हैं इसके बारे में हम आपको अपनी पीछली videos में detail में बता चुके हैं पहले की videos में हमने आपको advanced interest parameters का उपयोग करना बताया था पर इस video में हम उसका उपयोग नहीं करना चाहते हैं इसलिए F12 की press करके use advanced interest parameters को no कर रहे हैं अब calculate interest transaction by transaction को yes करके enter press करेंगे override parameters for each transaction को no ही रहने देंगे rate में 2% type करेंगे यहां calendar month select करेंगे यहां पर debit balances only select करेंगे अब इस leisure को save कर लेंगे चलिए अब आगे बढ़ते हैं यहां हमें new reference select करना है देखिए यहां वही नंबर आ रहा है जो हमारे बिल का है हम enterprise करते हुए इस बिल को save कर लेंगे जब हमें किसी supplier को credit purchase पर interest देना होता है तो उसकी entry हम credit note voucher में करते हैं अब चूंकि हमें sales पर interest receive हो रहा है तो उसकी entry हम debit note voucher में करेंगे debit note voucher में interest की entry हम दो तरीकों से कर सकते हैं पहला तरीका ये कि हमें interest calculation report पर जाकर ये देखना होगा कि कितना interest बन रहा है और फिर debit note में जाकर manually interest की entry करना होगी इस बारे में हम आपको पिछली वीडियो में बता चुके हैं दूसरा तरीका ये कि यदि हम चाहते हैं कि interest automatically calculate होकर debit note में आ जाए तो उसके लिए हमें debit note में voucher class बनानी होगी voucher class क्या है इसके बारे में हम आपको पहले ही बता चुके हैं ध्यान रखें इन दोनों ही तरीकों से debit note बनाने पर books पर एक ही जैसा effect आता है चलिए अब देख लेते हैं कि debit note में interest calculation के लिए voucher class कैसे बनाते हैं voucher class बनाने के लिए हमें debit note voucher की alteration screen पर जाना होगा अब alter के लिए A प्रेस कर रहे हैं अब voucher type पर जाएंगे यहां debit note पर जाकर enter press करेंगे यह देखिए voucher type alteration screen आ रही है इसमें हम enter press करते हुए name of class पर जाएंगे अब चुँकि हम interest receive करने के लिए voucher class बनाना चाहते हैं इसलिए यहां इसका नाम टाइप करेंगे interest receivable और enter press कर देंगे ऐसा करते ही देखिए एक नई screen open हो गई है इसमें सबसे पहला option है use class for interest accounting इसका मतलब है कि क्या आप इस class को interest accounting के लिए उप्योग करना चाहते हैं हम इसे yes कर रहे हैं और इसे save कर रहे हैं और अब इस screen को भी save कर लेंगे हमने interest receivable नाम से voucher class बना ली है अब interest की entry कर लेते हैं voucher के लिए we press करें अब debit note voucher के लिए alter के साथ f5 की press करें ऐसा करते ही इस तरह की window आएगी और यदि नहीं आती है तो 2-3 ब्रार escape की press करें या फिर tally को एक बार बंद करके चालू कर लें इसमें हमें यहाँ class select करना है यदि हम यहाँ पर not applicable select करेंगे तो simple debit note voucher open हो जाएगा हम interest की entry करना चाहते हैं इसलिए यहाँ interest receivable voucher class पर जाकर enterprise कर रहे हैं यह देखिए debit note voucher open हो गया है और यहाँ उपर voucher class का नाम भी दिखाई दे रहा है चलिए अब entry कर लेते हैं सबसे पहले हम date change करके वो तारिक type कर लेते हैं जिसमें हमें ब्याज प्राप्त हो रहा है हमेशे ध्यान रखें voucher class में interest तभी सही calculate हो कर आएगा जब आप यहाँ सीधे date type ना करते हुए F2 प्रेस करके और फिर date type करें DR में उस party का नाम select करेंगे जिसके खाते में हमें interest का amount debit करना है यह देखिए party का नाम select करते ही interest details की एक window आ रही है इसमें हमें जितने भी bills का interest लेना होगा उनकी details दिखाई पड़ेगी चूंकि हमें इस party से एक ही bill का interest लेना है इसलिए हमें एक ही bill के details दिखाई दे रही है जिसमें उसका bill number उस bill पर किस तारीक से interest शुरू हो रहा है कितने दिन का interest लेना है उसका bill amount कितना है और उस पर कितना interest बना है यह सब दिखाई पड़ रहा है यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि हमने interest की voucher class बनाई है इसलिए यहाँ interest अपने आप ही calculate होकर आ रहा है यदि यहाँ पर एक से ज़्यादा bill होते तो हमें उस bill को select करना होता जिसका interest प्राप्त हो रहा है यहाँ पर एक ही bill है जोकि selected है हम enterprise कर रहे है अब यहाँ पर end of list select कर लेंगे अब यहाँ पर original invoice number में उस bill का number type करेंगे जिसके against हमें interest receive हो रहा है यहाँ पर उसकी date type करेंगे enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे यह देखे debit में अपने आप interest का amount आ गया है अब enterprise करेंगे यह bill wise details की screen आ रही है इसमे type of reference में against reference select करके अब pending bills में से उस bill को select करेंगे जिसके against हमें interest receive हो रहा है यह देखे amount में interest का amount अपने आप आ गया है अब हम enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे है अब CR में interest receivable का laser select करेंगे यदि आपके company में ये ledger बना हुआ नहीं हो तो indirect income group के अंतरगत इसे बना लें यहाँ पर narration type करेंगे अब enterprise करते हुए इस voucher को accept कर लेंगे चलिए अब हम party के ledger पर चल कर देख लेते हैं कि उस पर क्या effect पड़ा है ये देखे अभी हमने जो debit note बनाया है वो यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है चलिए हम party की ledger outstanding report भी देख लेते हैं यहाँ आप देख सकते हैं अब इस reference के pending amount में bill का amount और interest का amount दोनों मिलकर यहाँ पर एक साथ दिखाई पड़ रहे हैं कस्टमर ने हमें एक अगस्ट को ही bill amount एक लाख रुपए और दो हजार रुपए ब्याच के दे दिए तो चलिए अब इसकी receipt पना लेते हैं यहाँ श्याम ट्रेडर्स का ledger सेलक करेंगे यहाँ पर party से जो amount प्राप्थ हुआ है वो टाइप करेंगे और यहाँ पर against reference सेलक करेंगे यह देखें पार्टी का pending bill दिखाई दे रहा है इससे सेलक करेंगे enterprise करते हुए आगे बढ़ेंगे debit में cash का ledger सेलक करेंगे यहाँ narration type करेंगे और अब इस voucher को save कर लेंगे तो इस तरह हमने देखा कि credit sales पर जो interest प्राप्थ होता है उसे calculate करने के लिए voucher class कैसे बनाते हैं और उसका उप्योग करके interest receivable की entry कैसे करते हैं चलिए अब हम देखते हैं कि हम जो credit purchase करते हैं उस पर जो interest बनता है उसे calculate करने के लिए voucher class कैसे बनाते हैं तो उसके लिए हम एक पर्चिस के एंट्री कर लेते हैं, हमने एक जुलाई को Supplier 4 के Invoice No. 78 से BPL TV 20 इंचिस के 10 नक 20,000 रुपए प्रती नक के भाव से उधार खरीदे। माल देते समय Supplier ने हमसे कहा कि यदि ये माल आप उधार खरीदते हैं, तो जब भी आप इसका पेमेंट करेंगे, आपको इस पर 2% मासिक ब्याज देना पड़ेगा। में Supplier 4 सेलेक कर रहे हैं, अब आगे बढ़ते हैं, यहां हम New Reference सेलेक करेंगे, यह देखिए, Reference में Supplier के बिलका नमबर आ रहा है, एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे, यह यहां पर Interest Parameters की विंडो आ रही है, और यह इसलिए आ रही है क्योंकि हमने Party के लेजर मे Interest Parameters सेट करते समय, Override Parameters for Each Transaction को Yes किया था, इस बारे में भी हम आपको अपनी पिछली वीडियो में बता चुके हैं, इस बिल का हमें 2% Interest देना है, इसलिए हम इसे Change करके 2 कर रहे हैं, और अब इसे Save कर लेते हैं, और इस Voucher को भी Save कर लेते हैं, हमने माल 1 जुलाई को Purchase किया था, और आज एक अगस हो गई है, आज हम Supplier 4 को Payment करने वाले हैं, और जैसा कि हम आपको इस वीडियो में पहले बता चुके हैं, कि हम Credit Purchase पर जो Interest देते हैं, उसकी Entry Credit Note Voucher में करते हैं, इसलिए हम Credit Note में Voucher क्लास बना लेते हैं, वाउचर क्लास बनाने के लिए पहले Alter पर जाएंगे, यहाँ से Voucher Type पर जाएंगे, अब Credit Note पर जाकर Enterprise करेंगे, यह देखें, Voucher Type Alteration स्क्रीन आ रही है, Enterprise करते हुए हम Name of Class पर जाएंगे, यहाँ Class का नाम टाइप करेंगे, Interest Payable और फिर Enterprise करेंगे, अब Use Class for Interest Accounting को Yes करके इसे सेव कर लेंगे, और इस स्क्रीन को भी सेव कर लेंगे, यह हमने Interest Payable नाम से Voucher Class बना ली है, चलिए अब Interest की एंट्री कर लेते हैं, Voucher के लिए V प्रेस करें, अब Credit Note के लिए Alter के साथ F6 की प्रेस करेंगे, यहाँ पर हमने Interest Payable की जो Voucher Class बनाई थी, वो दिखाई दे रही है, हम इस पर जाकर एंट्र प्रेस कर रहे हैं, Credit Note Voucher ओपन हो गया है, इसमें यहाँ पर Class का नाम भी दिखाई दे रहा है, अब सबसे पहले F2 प्रेस करके हम वो तारिख टाइप कर लेते हैं, जिस तारिख को हम ब्याज का Payment कर रहे हैं, ध्यान रखें, F2 की प्रेस करके ही तारिख टाइप करें, अब CR में उस Supplier का नाम सेलेक करेंगे, जिसे हम Interest Pay करना चाहते हैं, यह देखें, पाटी का नाम सेलेक करते ही, Interest Details की विंडो आ गई है, अभी हमने इस Supplier से एक ही Purchase की है, इसलिए यहाँ पर हमें बस एक ही बिल का Amount और उस पर बनने वाला Interest दिखाई पढ़ रहा है, यह Already Selected है, हम Enter Press करके आगे बढ़ रहे हैं, इसके बाद End of List सेलेक कर रहे हैं, और फिर Enter Press करके और आगे जाते हैं, अब यहाँ Original Invoice नमबर में Supplier के उस बिल का नमबर टाइप करेंगे, जिसके अगेंस्ट हम Interest पे कर रहे हैं, यहाँ पर उसकी Date टाइप करेंगे, और अब Enter Press करते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं, इसमें Type of Reference में Against Reference सेलेक करें, अब उस बिल को सेलेक करें, जिसके अगेंस्ट इंटुरेस पे कर रहे हैं, अब Enter Press करते हुए आगे बढ़ जाएं, अब DR में Interest Payable का Lager सेलेक करना है, जो कि अभी बना हुआ नहीं है, तो पहले इसे बना लेते हैं, Under में हम Indirect Expenses Group सेलेक करेंगे, Activate Interest Calculation को No ही रहने देंगे, और अब इस लेजर को सेव कर लेंगे, यहाँ पर Narration टाइप करेंगे, अब Enter Press करते हुए उस वावुचर को भी Accept कर लेंगे, अब हम Bill Amount और Interest Amount जोड़ कर उसके Payment के Entry पेमिंट वावुचर में कर सकते हैं,